नमस्कार साथियों, अगर आप लोग मुझसे पहले से जुड़े हुए होंगे तो आपको मालूम होगा कि सिविल सर्विस से जुड़ी हुई हम लोग कई क्लासें कर चुके हैं ख़त्म। और इतना कह सकता हूँ कि आपके दिमाग में अगर सिविल सर्विस से संबंधित कोई भी डाउट है, कोई भी सवाल है आपका, तो आप लोग इन क्लासों को अगर देख लेते हैं तो मुझे लगता है कि आपकी, आपके सभी सवालों के जवाब आराम से मिल जाएंगे। और फिर भी अगर आपके दिमाग में कोई सवाल रहता है तो आप लोग बताइएगा, उसका भी हम जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे अपनी तरफ से। तो अभी तक 2011 से लेकर 2017 तक के सभी आपके प्रीलिम्स के पहला पेपर, जिसे आप लोग सामान्य अध्ययन पेपर फर्स्ट कहते हैं, इन्हें भी हम लोग विस्तार से बात कर चुके हैं। ठीक है, आज ही हम लोग बात करेंगे सिविल सेवा परीक्षा 2018 का प्रीलिम्स का पहला पेपर, जिसे आप लोग सामान्य अध्ययन पेपर फर्स्ट कहते हैं। और इसमें आप देखते हैं कि आपकी परीक्षण पुस्तिका अनुक्रम 4 अंक में रहता है, ए बी सी डी के रूप में। तो ये है आपका एक, और आप सभी लोगों को मालूम है कि इसमें आपको 2 घंटे मिलता है, लेकिन आज की इस क्लास में हम लोग 2 से ज़्यादा ज़्यादा घंटा लगेंगे आपके, क्योंकि हम लोग केवल उसमें हमें पढ़ के टिक नहीं लगाना है, उसका केवल आंसर नहीं बताना है, हम लोग इस पर विस्तार से बात भी करेंगे। ठीक है, इसलिए थोड़ा टाइम ज़्यादा लग सकता है। इसमें आप सभी को मालूम है कि 100 क्वेश्चंस रहते हैं और 200 नंबर का रहता है। ठीक है, चलिए पहला क्वेश्चन है आपके सामने, क्या पूछ रहा है, निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। नीचे आपके 3 कथन दिए गए हैं, इन्हें पढ़ना है आपको और इनमें से आपको सही कथन का चुनाव करना है। पहली लोकसभा में विपक्ष में सबसे बड़ा राजनीतिक दल स्वतंत्र पार्टी था। दूसरा कथन कह रहा है कि लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष को सर्वप्रथम उन्नीस सौ उनहत्तर में मान्यता दी गई थी। और तीसरा कह रहा है लोकसभा में यदि किसी दल के न्यूनतम 75 सदस्य ना हो तो उसके नेता को नेता प्रतिपक्ष के रूप में मान्यता नहीं मिल सकती है। याद रखिए, इस लाइन को आप लोग बड़े ध्यान से पढ़ा करिएगा, क्योंकि मैंने कई बार देखा है कि आते हुए भी आंसर हम लोग कल गलत कर बैठते हैं। क्यों? क्योंकि इस लाइन की वजह से। और अब आप ही सोच लीजिए, अगर इसमें लिखा हो तो कि सही नहीं है तो आप लोग देखते हैं कि इसका आंसर तुरंत बदल जाता। तो इसमें आप देखेंगे पहला कथन आपको बिल्कुल गलत देखने को मिलेगा, इसमें दूसरा कथन बिल्कुल सही है और तीसरा कथन भी गलत है। अब आपके मन में आ रहा होगा कि पहला और तीसरा कथन गलत आखिर क्यों है। तो आपको बता दूं कि पहली जब लोकसभा का चुनाव हुआ था उन्नीस सौ इक्यावन बावन की बात कर रहा हूं, तो इसमें स्वतंत्र पार्टी सबसे बड़ी राजनीतिक पार्टी नहीं उभरी थी। उस समय सबसे बड़ी एक तरह से विपक्ष में राजनीतिक पार्टी थी भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी, जिसे आप लोग सीपीआई भी कहते हैं, और इसे 16 सीटें मिली थी। कितनी? 16 सीटें मिली थी। अगर हम लोग तीसरे कथन की बात करें तो आपको मालूम होना चाहिए कि नेता प्रतिपक्ष होने के लिए आपके पास 55 सदस्य होना चाहिए, यानी कि आप देखिए टोटल सीटों का 10% आपके पास सीटें होनी चाहिए। और आपको बता दूं कि 14वीं लोकसभा हो या फिर आपने 2014 में जो आपकी 16वीं लोकसभा के चुनाव हुए या फिर आपके 2019 में 17वीं लोकसभा के चुनाव हुए, इसमें किसी भी विपक्षी पार्टी को 10% सीटें नहीं मिल पाई है। और इसीलिए आप जानते हैं कि 16वीं और 17वीं लोकसभा में विपक्ष का नेता कोई भी नहीं है। ठीक है, अगर हम लोग लोकसभा के पहले चुनाव की बात करें, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि 1947 में हमें अंग्रेजों से आज़ादी मिलती है और उसके बाद आप देखते हैं कि पहली बार आपके लोकसभा के चुनाव होते हैं 25 अक्टूबर 1951 से शुरू होते हैं और 21 फरवरी 1952 तक चलते हैं। और उस समय बता दूं आपकी कि लोकसभा में चार सौ नवासी सीटें हुआ करती थी और अभी आप बात करें तो 543 सीटें देखने को मिलेगी, क्योंकि आपकी दो एंग्लो इंडियन का प्रावधान खत्म कर दिया गया है। और उस समय आप देखेंगे कांग्रेस सबसे बड़ी पार्टी थी जिसे तीन सौ चौंसठ सीटें जीती थी। कितनी? तीन सौ चौंसठ सीटें जीत हासिल की हुई थी उसने। और राज्यसभा की बात करें तो 3 अप्रैल उन्नीस सौ बावन को पहली बार आपके राज्यसभा का गठन हुआ था, तो ये भी याद रखिएगा। और हाँ, आपके मन में एक और सवाल आता रहता है कि अगर उन्नीस सौ इक्यावन बावन में लोकसभा के चुनाव होते हैं तो प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू उन्नीस सौ सैंतालीस में कैसे प्रधानमंत्री बन जाते हैं? तो आपको बता दूं कि पहली बार आपकी प्रधानमंत्री की बात हो या राष्ट्रपति की बात हो, सर्वसम्मति से यानी कि सबकी सहमति से बनाए गए थे। ठीक है, ये आप लोग याद रखिए। तो इसमें क्या विकल्प सही है? इसमें केवल दो कथन आपका बिल्कुल सही रहेगा। क्या रहेगा? केवल दो। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने दूसरा, क्या कह रहा है? ये कह रहा है कि मरुस्थल क्षेत्रों में जल ह्रास को रोकने के लिए निम्नलिखित में से कौन से पर्ण रूपांतरण होता है या होते हैं? बताइए इसमें क्या करोगे? कुछ है? पहला कथन इसमें कह रहा है आपसे कठोर और एवं मौमी पर्ण, दूसरा कह रहा है लघु पर्ण, और तीसरा कह रहा है पर्ण की जगह कांटे। तो याद रखिए इसमें तीनों आपके बिल्कुल सही होंगे। क्या होंगे? तीनों बिल्कुल सही होंगे। रेगिस्तान में पौधों, पौधे के अस्तित्व के लिए रचनात्मक अनुकूलन महत्वपूर्ण है। और इसमें आप देखेंगे तो इसमें आपका चाहे आपका कठोर एवं मौमी पर्ण हो, लघु पर्ण हो, पर्ण की जगह कांटे हो, ये सभी आप देखेंगे जल के ह्रास को रोकने के लिए एक तरह से लगाए जाते हैं। ठीक है, तो इसमें आपका डी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा।
अगला क्वेश्चन है हमारे सामने तीसरा, क्या कह रहा है तीसरा? एनएसएसओ को के सत्तरवें सत्तरवें चक्र द्वारा संचालित कृषक कुटुंबों की स्थिति आकलन सर्वेक्षण के अनुसार निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। पहला कथन इसमें कह रहा है राजस्थान में ग्रामीण कुटुंबों में कृषि कुटुंबों की का प्रतिशत सर्वाधिक है। दूसरा कह रहा है देश के कुल कृषि कुटुंबों में साठ परसेंट से कुछ अधिक ओबीसी के हैं। और तीसरा कह रहा है केरल में साठ परसेंट से कुछ अधिक कृषि कुटुंबों ने यह सूचना दी है कि उन्होंने अधिकतम आय गैर कृषि स्रोतों से प्राप्त की है। इन तीनों कथन में से आपको सही कथन चुनना है। क्या करना है? सही कथन देखना है। तो बताइए क्या लगाओगे सही कथन? तो इसमें आप देखेंगे पहला कथन बिल्कुल सही है और एक आप देखेंगे इसमें तीसरा कथन बिल्कुल सही है, दूसरा कथन आपका बिल्कुल गलत है। क्या है? दूसरा कथन बिल्कुल गलत है। देश में आप देखें तो कुल अनुमानित कृषि परिवारों में से लगभग पचहत्तर पैंतालीस परसेंट अन्य पिछड़े वर्ग यानी कि ओबीसी के होते हैं, ना कि साठ परसेंट इसमें। ठीक है, तो इसलिए ये गलत होगा। तो इसमें एक और तीन सही होगा आपका, बिल्कुल। क्या होगा? बिल्कुल सही होगा। तो इसमें आपका ऑप्शन क्या होगा? सी ऑप्शन होगा। ठीक है, एक और तीन। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने चार, क्या कह रहा है? ये कह रहा है राष्ट्रीय हरित अधिकरण यानी कि एनजीटी किस प्रकार केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड यानी कि सीपीसीबी से भिन्न है। पहला कथन कह रहा है कि एनजीटी का गठन एक अधिनियम द्वारा किया गया, जबकि सीपीसीबी का गठन सरकार के कार्यपालक आदेश में से किया गया था। दूसरा कह रहा है एनजीटी पर्यावरणीय न्याय उपलब्ध कराता है और उच्चतम न्यायालयों में मुकदमों के भार को कम करने में सहायता करता है, जबकि सीपीसीबी झरनों और कुओं की सफाई को प्रोत्साहित करता है तथा देश में वायु की गुणवत्ता में सुधार लाने के का लक्ष्य रखता है। इसमें दो में से कौन सा, और नीचे क्या कह रहा है आपसे, उपयुक्त कथनों में से आपको सही कथन चुनना है। क्या करना है? सही कथन का चुनाव करना है। तो क्या करोगे इसमें? इसमें केवल आपका बी ऑप्शन सही होगा, केवल दो। पहला कथन बिल्कुल गलत होगा।
एनजीटी के बारे में अगर हम बात करें, क्या करें, बात ही कर सकते हैं और क्या करोगे। तो एनजीटी के गठन की अगर बात करें तो आप देखेंगे इसका, इसका गठन 10 अक्टूबर 2010 को किया गया था। किसका? राष्ट्रीय हरित अधिकरण का। और आपने देखा होगा कि राष्ट्रीय हरित अधिकरण अधिनियम 2010 के अंतर्गत इसका गठन किया गया था। और याद रखिए क्या करता है, पर्यावरण संरक्षण और वनों और अन्य प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण से संबंधित मामलों के प्रभावी और त्वरित निपटान के लिए राष्ट्रीय हरित अधिकरण की स्थापना की गई थी। और जिसमें आप देखेंगे पर्यावरण से संबंधित किसी भी कानून, कानूनी अधिकार को लागू करना और देना इसमें शामिल है आपको। और दूसरी तरफ आप लोग केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड की बात करें तो ये आपको मालूम है कि सांविधिक संगठन है। इसका गठन 1974 में जल प्रदूषण की रोकथाम और नियंत्रण अधिनियम 1974 के तहत किया गया था। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। तो इसमें आप लोग क्या लगाओगे, इसमें केवल आपका बी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। क्या रहेगा? B option. अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 5, क्या कह रहा है, निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। भारत की संसद किसी कानून विशेष को भारत के संविधान की नौवीं अनुसूची में डाल सकती है। और दूसरा कह रहा है नौवीं अनुसूची में डाले गए किसी कानून की वैधता का परीक्षण किसी न्यायालय द्वारा नहीं किया जा सकता है एवं उसके ऊपर कोई निर्णय भी नहीं दिया जा सकता है या किया जा सकता है। उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है? नौवीं अनुसूची आप लोगों ने बहुत सुनी होगी और ये हमेशा चर्चा में बनी रहती है। तो इसमें आप देखेंगे पहला कथन इसमें आपका बिल्कुल सही है, लेकिन दूसरा कथन बिल्कुल गलत है। क्या है? दूसरा कथन बिल्कुल गलत है। आपको मालूम होना चाहिए कि जब एक बार कोई कानून बन जाए और नौवीं अनुसूची में शामिल कर दिया जाए तो अनुच्छेद इकतीस बी कुछ अधिनियमों और विनियमों का सत्यापन के तहत सुरक्षा मिल जाती है इन्हें और न्यायिक जांच से बाहर चले जाते हैं नौवीं अनुसूची में। और एक तरह से आप देखेंगे पूर्व प्रधानमंत्री जब आपके पंडित जवाहरलाल नेहरू हुआ करते थे तो उस, उनके द्वारा भूमि सुधारों पर न्यायिक समीक्षा के दायरे से दूर रखने के लिए एक तरह से इसमें डाले गए थे। लेकिन आपको ये भी मालूम होना चाहिए कि नौवीं अनुसूची का जनादेश न्यायिक जांच को रोकना है, लेकिन I R Coelho बनाम तमिलनाडु राज्य एक विवाद रहा है, एक वाद है। और इसमें आप देखेंगे 2007 में एक ऐतिहासिक फैसला सुनाया गया था और भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने फैसला सुनाया कि सभी कानून नौवीं अनुसूची में शामिल के लिए खुले हैं। न्यायिक समीक्षा पर अगर उन्होंने संविधान के मूल ढांचे का उल्लंघन किया है तो सुप्रीम कोर्ट 24 अप्रैल 1973 के बाद जो भी कानून नौवीं अनुसूची में, जो भी विषय नौवीं अनुसूची में डाल दिए गए तो उसमें आप देखेंगे अदालत में चुनौती भी दी जा सकती है उन्हें। अगर आप देखिए संविधान के अनुच्छेद 14, 19, 20, 21 का अगर उल्लंघन करता है और फिर भी कोई कानून नौवीं अनुसूची में डाल दिया जाता है तब इसे अदालत में चुनौती भी दी जा सकती है और अदालत इस पर सुनवाई भी कर सकती है। ये आप लोग याद रखिएगा। इसमें केवल आपका एक कथन बिल्कुल सही रहेगा। इसमें पहले ऐसा हुआ करता था कि इसमें अगर कोई कानून डाल दिया, आपने देखा होगा तमिलनाडु ने आरक्षण का मुद्दा इसमें डाल दिया था, तमिलनाडु के जो आरक्षण का मुद्दा था, तो इस पर जांच या इसकी न्यायिक जांच नहीं हो पाती थी, इस पर सुनवाई नहीं हो पाती थी। लेकिन आप सोचिए कि आपके मौलिक अधिकारों का हनन कर रहा है कोई कानून, अगर उसे भी नौवीं अनुसूची में डाल दिया जाए तो फिर आप देखिए आपके अधिकारों का क्या मतलब रह जाएगा। इसीलिए आप देखिए 24 अप्रैल 1973 के बाद अगर कोई कानून इसमें डाला गया तो आप देखिए उसकी अगर और आपके अधिकारों का हनन करता है, संविधान के जो भी मौलिक अधिकार हैं या आप देखिए इनका किसी भी तरह से हनन करेगा तो आप उस पर सुप्रीम कोर्ट भी जा सकते हैं और न्यायालय उसकी जांच भी कर सकता है। इसमें आपका क्या रहेगा, ए ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। क्वेश्चन है हमारे सामने छठवां, क्या कह रहा है, कभी-कभी समाचारों में आने वाले पद व्यापारी छूट दर, जैसे आप लोग मर्चेंट डिस्काउंट रेट को निम्नलिखित में से कौन सा सबसे सही स्पष्ट करता है, यानी कि व्यापारी छूट दर की सबसे अच्छी व्याख्या कौन करता है इनमें से। पहला ऑप्शन ए कह रहा है कि यह, यह किसी बैंक द्वारा किसी व्यापारी को उस बैंक के डेबिट कार्ड के माध्यम से भुगतान स्वीकार करने के लिए दिया जाने वाला प्रोत्साहन है। बी कह रहा है कि यह बैंकों द्वारा अपने ग्राहकों को वस्तुओं और सेवाओं के क्रय हेतु वित्तीय लेन देनों के लिए डेबिट कार्ड का प्रयोग करने पर वापसी दी जाने वाली राशि है। और तीसरा कथन इसमें कह रहा है कि यह बैंक, बैंक द्वारा किसी व्यापारी पर अपने ग्राहकों के डेबिट कार्ड से भुगतान लेने पर लगाया जाने वाला शुल्क है। और डी कह रहा है यह सरकार द्वारा व्यापारियों को अपने ग्राहकों से पॉइंट ऑफ सेल POS मशीनों और डेबिट कार्ड के माध्यम से डिजिटल भुगतान को बढ़ावा देने के लिए दिया जाने वाला प्रोत्साहन है। तो इसमें से क्या सही रहेगा, इसकी सही व्याख्या कौन कर रहा है? तो इसमें आप देखें, क्या देखें, सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। यह बैंकों द्वारा किसी व्यापारी पर अपने ग्राहकों के डेबिट कार्ड से भुगतान लेने पर लगाया जाने वाला शुल्क है। ठीक है, क्या है, शुल्क है। तो इसमें आपका सी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने सात, क्या कह रहा है? किसी देश के नाभिकीय पूर्तिकर्ता समूह के सदस्य बनने का कि क्या परिणाम है? किसी देश के नाभिकीय पूर्तिकर्ता समूह के सदस्य बनने का या के क्या परिणाम हो सकते हैं? इसकी पहुंच नवीनतम और सबसे कुशल परमाणु प्रौद्योगिकियों तक हो सकती है। और दूसरा कह रहा है यह स्वमेव नाभिकीय आयुध अप्रसार संधि का सदस्य बन जाता है। इन दोनों कथनों में से आपको सही कथन का चुनाव करना है। किसका? सही कथन का चुनाव करना है। पहला इसमें कथन सही है, बिल्कुल आपका क्या है, बिल्कुल सही है। इसकी पहुंच नवीनतम और सबसे कुशल परमाणु प्रौद्योगिकियों तक हो जाएगी, ये बिल्कुल आपका सही है। लेकिन आप देखेंगे दूसरा कथन इसमें आपका बिल्कुल गलत है। दूसरा क्या है, बिल्कुल गलत है। जिसे आप लोग परमाणु आपूर्तिकर्ता समूह यानी कि एन एस जी भी कहते हैं। ये क्या करता है कि परमाणु आपूर्तिकर्ता देशों का एक समूह है और जो परमाणु निर्यात और परमाणु संबंधित निर्यात के लिए दिशा निर्देशों को दो सेटों के कार्यान्वयन के माध्यम से परमाणु हथियारों के अप्रसार में योगदान करता है। लेकिन आपको देखेंगे कि परमाणु आपूर्तिकर्ता समूह का सदस्य बनने से कोई देश स्वतः ही परमाणु हथियारों के अप्रसार पर संधि का सदस्य नहीं बन जाएगा, इसलिए आप देखेंगे दूसरा आपका बिल्कुल गलत रहेगा। देखिए, और एन एस जी की अगर बात करें हम लोग, नाभिकीय आपूर्तिकर्ता देशों की, तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौहत्तर में की गई थी, उन्नीस सौ चौहत्तर में, और इसका हेडक्वार्टर आपको यूएसए में देखने को मिलेगा। कहाँ? यूएसए में देखने को मिलेगा। तो इसमें आपका केवल एक कथन, पहला ही केवल एक सही होगा, यानी कि विकल्प ए सही रहेगा इसमें। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है आपके सामने, क्या कह रहा है अगला क्वेश्चन है आठवां, और ये कह रहा है आप्रवासी सत्तों द्वारा दी जा रही है ऑनलाइन विज्ञापन सेवाओं पर भारत द्वारा छः परसेंट समकरण कर लगाने के लिए के निर्णय के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही है? पहला कथन कह रहा है, कह रहा है कि यह आयकर अधिनियम के भाग के रूप में लागू किया गया है, और दूसरा कह रहा है भारत में विज्ञापन सेवाएं देने वाली आप्रवासी सत्य अपने गृह देश में दोहरे कराधान से बचाव समझौते के अंतर्गत टैक्स से क्रेडिट का दावा कर सकते हैं। और नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके आपको सही उत्तर चुनना है। क्या करना है? सही उत्तर चुनना है। तो याद रखिए इसमें आपके दोनों कथन बिल्कुल गलत हैं। क्यों गलत हैं? क्योंकि आप देखेंगे कि जो इक्वलाइजेशन लेवी ऑनलाइन मार्केटिंग के लिए व्यापार लेन देन पर एक कर है, जिसमें कोई भी भारतीय गैर निवासी संस्थाओं से, जैसे गूगल हो गया, फेसबुक हो गया, इनसे आप देखेंगे अधिक की एक लाख रुपए से अधिक की राशि का भुगतान करता है, यह वित्त अधिनियम का हिस्सा होता है। और दूसरे में आप देखेंगे चूंकि इक्वलाइजेशन लेवी भारत द्वारा अन्य देशों के साथ की गई संधियों के दायरे से बाहर आता है, इसलिए विदेशी कंपनियां अपने देश में टैक्स क्रेडिट का दावा नहीं कर सकती हैं बिल्कुल। ठीक है, तो याद रखिए आप्रवासी सत्रों द्वारा। तो इसमें क्या लगाओगे? डी ऑप्शन, क्योंकि ना तो एक सही है आपका और ना ही दूसरा सही है। फेसबुक के बारे में तो जानते होंगे कि नहीं जानते? सबसे ज़्यादा यूजर आपके ही देश में देखने को मिलेंगे फेसबुक के। तो आप सभी जानते होंगे कि इसकी स्थापना कब हुई थी? 4 फरवरी 2004 को। ये आप लोग, और इसका मुख्यालय भी आपको कैलिफोर्निया यूएसए में ही देखने को मिलेगा। और गूगल की अगर बात करें तो 4 सितंबर उन्नीस सौ अंठानवे को इसकी स्थापना की गई थी और इसका हेडक्वार्टर भी आपको कैलिफोर्निया यूएसए में ही देखने को मिलेगा। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। इतने ज़्यादा यूजर होने के बाद भी आपको मालूम तो होना चाहिए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन नौवां, निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। राजकोषीय दायित्व और बजट प्रबंधन समीक्षा समिति के प्रतिवेदन में सिफारिश की गई कि वर्ष 2023 तक केंद्र एवं राज्य सरकारों को मिलकर ऋण जीडीपी अनुपात 60% रखा जाए, जिसमें केंद्र सरकार के लिए यह 40% और राज्य सरकारों के लिए 20% होना चाहिए। दूसरा कह रहा है राज्य सरकारों के जीडीपी के उनचास परसेंट की तुलना में केंद्र सरकार के लिए जीडीपी का 21% घरेलू देयताएं हैं। और तीसरा इसमें कथन कह रहा है आपसे कि भारत के संविधान के अनुसार यदि किसी राज्य के पास केंद्र सरकार की बकाया देयता है तो उसे कोई भी ऋण लेने से पहले केंद्र सरकार से सहमति लेना अनिवार्य है। और इन तीनों कथनों में से आपको सही कथन चुनना है। क्या करना है? सही कथन देखना है। तो इसमें आप देखेंगे एक तो आपका पहला कथन बिल्कुल सही कह रहा है, क्या है? बिल्कुल सही है। दूसरा आपका बिल्कुल गलत है और एक तीसरा आपका बिल्कुल सही है। क्या है? तीसरा बिल्कुल आपका सही है। एफ आर बी एम समीक्षा पैनल ने राजकोषीय जिम्मेदारी के लिए एक मापदंड तय किया हुआ है और जिसमें आप देखेंगे केंद्रीय हिस्सा 40% और राज्य का हिस्सा 20% रखा गया है। साथ ही घरेलू देनदारियों के मामले में आंकड़े वास्तव में उलट हैं, यानी कि केंद्र सरकार उनचास परसेंट और राज्य सरकार के पास 21% रखा गया है। और आपको बता दूं, कोई राज्य भारत सरकार की सहमति के बिना कोई ऋण नहीं ले सकता है यदि भारत सरकार या उसकी पूर्व पूर्ववर्ती सरकार द्वारा राज्य को दिए गए ऋण का कोई हिस्सा अभी भी बकाया है। अगर बकाया है तो आपको राज्य सरकार की एक तरह से राज्यों को केंद्र सरकार की यानी कि भारत सरकार की सहमति लेनी होगी।
तो इसमें एक तीन यानी कि क्या लगाओगे, सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। इसमें इकोनॉमी से जुड़ा हुआ है, अर्थव्यवस्था पढ़े हो कि नहीं पढ़े। अगला क्वेश्चन है दस, निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। क्या करना है? विचार करना है। क्या कह रहा है? कह रहा है आपसे कि पिछले पाँच वर्षों में आयातित खाद्य तेलों की मात्रा खाद्य तेलों के घरेलू उत्पादन से अधिक रही है। दूसरा कह रहा है सरकार विशेष स्थिति के तौर पर सभी आयातित खाद्य तेलों पर किसी प्रकार का सीमा शुल्क नहीं लगाती। उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है? यानी कि आपको सही कथन चुनना है इसमें से। तो याद रखिए पहला कथन बिल्कुल सही है, लेकिन दूसरा कथन बिल्कुल गलत है। पिछले पाँच वर्षों में आयातित खाद्य तेलों की मात्रा खाद्य तेलों के घरेलू उत्पादन से अधिक रही है, यानी कि हमने आयात सबसे ज़्यादा किया हुआ है। ठीक है, घरेलू मांग एक तरह से अधिक है और हमारे पास उतना तेल हम लोग उत्पादन नहीं कर पाते हैं कि एक तरह से आत्मनिर्भर हों। लेकिन आपको बता दूं कि इस पर दूसरा कथन इसलिए गलत है क्योंकि हमारी जो सरकार है इसके द्वारा सीमा शुल्क लगाया जाता है। क्या किया जाता है? लगाया जाता है। और वनस्पति वसा तेलों की बात करें अगर हम लोग वसा और तेलों की, तो इसमें बारह दशमलव पंद्रह, बारह दशमलव पाँच प्रतिशत से बढ़ाकर तीस परसेंट तक भी कर दिया गया था। ठीक है, तो ऐसा नहीं है, इसमें ये ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। और वैसे भी आप देखिए कच्चा तेल, जैसे आप देखिए पेट्रोल डीजल ये आप लोग बनाते हैं ना, तो इसके लिए कच्चा तेल हम लोग मंगाते हैं और आप देखेंगे सत्तर से पचहत्तर परसेंट, अस्सी परसेंट तक हम लोग कच्चा तेल आयात करते हैं, क्योंकि हमारे पास इतना कच्चा तेल नहीं है कि हम लोग अपनी पूर्ति कर सकें। और इसी तरह आप देख सकते हैं खाद्य तेलों की बात कर लीजिएगा, उसमें भी हम लोग आयात करते हैं। ठीक है, तो इसमें केवल आपका ये ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। क्वेश्चन है हमारे सामने ग्यारह, क्या कह रहा है? उन्होंने मैजनी, गैरीबॉल्डी, शिवाजी, श्री कृष्ण की जीवनी लिखी। वे अमेरिका में कुछ समय के लिए रहे तथा वे केंद्रीय सभा के सदस्य भी निर्वाचित हुए थे। वे कौन थे बताइए? इनमें से चार में से एक तो होगा कि नहीं होगा। पहला ऑप्शन ए कह रहा है कि अरविंद घो अरविंद घोष, और बी कह रहा है बिपिन चंद्र पाल, सी कह रहा है लाला लाजपत राय और डी कह रहा है मोतीलाल नेहरू। तो इसमें आप देखेंगे लाला लाजपत राय की बात हो रही है, लाला लाजपत राय की बात हो रही है।
और लाला लाजपत राय ने आप देखेंगे सुरेंद्र नाथ के भाषणों को पढ़ने के बाद मैजनी को अपना एक तरह से गुरु भी अपनाया था। और अठारह सौ छियानवे में उन्होंने उर्दू में पुस्तकों की एक श्रृंखला भी लिखी थी, जिसे दुनिया के महान पुरुषों का नाम दिया था। और उनके द्वारा कुछ पहले महान व्यक्ति इनके एक मैजनी और फिर एक गैरीबाल्डी, शिवाजी, दयानंद और श्री कृष्ण की के ऊपर भी इन्होंने काफ़ी लेख लिख चुके थे। ठीक है, तो ये आप लोग लाला लाजपत राय के बारे में याद रखिएगा। इनके बारे में अगर कुछ और पॉइंट आपको बता दूं, वैसे आपको इनके जन्म की आपसे बात करें तो 28 जनवरी 1865 को इनका जन्म हुआ था और 17 नवंबर 1928 को लाहौर पाकिस्तान में इनकी डेथ हो गई थी। इन्हें आप सभी जानते हैं कि पंजाब केसरी के नाम से भी जानते थे और पंजाब का टाइगर यानी कि पंजाब का शेर भी इन्हें कहा जाता था। और आप देखते हैं कि आज़ादी में इनका काफ़ी योगदान भी रहा है। तो इनके बारे में फ़िलहाल ये सभी याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारे सामने बारह, क्या कह रहा है, निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। क्या करना है, विचार करना है। पहला कथन इसमें कह रहा है आधार कार्ड का प्रयोग नागरिकता या फिर अधिवास के प्रमाण के रूप में किया जा सकता है। दूसरा कह रहा है एक बार जारी करने के पश्चात इसे निर्गत करने वाला प्राधिकरण आधार संख्या को निष्क्रिय या फिर लुप्त नहीं कर सकता है। उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है? क्या है, कौन सा कथन सही है? तो आपको बता दूं कि दोनों कथन आपके बिल्कुल गलत हैं। आधार कार्ड आप देखिए कि नई सरकार है, जो मोदी सरकार रही है, इसके आने के बाद आपने देखा है बड़ी संख्या में बनवाए गए हैं और हर किसी के पास अब तो आप देखते हैं आधार कार्ड देखने को मिलेगा। लेकिन आपको एक याद रखना होगा, कलकत्ता उच्च न्यायालय ने एक निर्णय दिया था, उसके अनुसार आधार कार्ड नागरिकता का प्रमाण नहीं हो सकता। ठीक है, और आप देखेंगे U I D A I की अद्यतन नीति संस्करण 2.3 में आधार को निष्क्रिय करने के प्रावधान हैं, ये आप लोग याद रखिएगा, इसे निष्क्रिय किया जा सकता है। तो इसलिए आपके दोनों कथन गलत होंगे, यानी कि डी ऑप्शन आपका लगाओगे इसमें आप लोग। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने तेरह, निम्नलिखित में से कौन से मानव क्रियाकलापों के कारण हाल ही में बहुत अधिक संकुचित हो गया है या सूख गया है? अराल सागर, काला सागर, बैकाल झील। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके आपको सही उत्तर चुनना है। आप लोगों को याद हो जब हम लोग विश्व का भूगोल पढ़ रहे थे, वर्ल्ड जियोग्राफी पढ़ रहे थे, तब उस समय आपने देखा होगा कि हम लोगों ने इन सब के बारे में map का सहारा लेकर पढ़ा था।
और आप लोगों को याद होना चाहिए कि अगर आप लोग map का सहारा लेकर पढ़ते हैं, मानचित्र को अपने सामने रख के पढ़ते हैं, तो मुझे लगता है कि एक लंबे समय तक आप लोगों के सामने ये याद भी बने रहते पॉइंट, और जब भी इस तरह के कोई क्वेश्चंस आते हैं तो मुझे लगता है कि आप आसानी से उनका जवाब भी दे पाते हैं। तो इसमें क्या रहेगा, तो याद रखिए अरल सागर होगा, इसमें केवल अरल सागर होगा, ना कि काला सागर और ना ही बैकाल सील, केवल एक। अरल सागर मध्य एशिया में स्थित एक खारा झील, खारे पानी की झील है और एक आपको मालूम है कि दुनिया की चौथी सबसे बड़ी नमक झील थी। और 1960 के दशक में अरल सागर, जो कि Kyrgyzstan, Turkmenistan, Tajikistan, Uzbekistan, Pakistan, Afghanistan, Kazakhstan के लिए जल निकासी बेसिन भी था, ये सिकुड़ने लगा क्योंकि सोवियत संघ में कृषि उद्देश्यों के लिए पानी को मोड़ना शुरू कर दिया गया और इसीलिए आप देखते हैं कि काफ़ी ये चर्चा में भी रहा है। तो इसमें पहला आपका ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने चौदह, विधि का नियम सूचकांक रूल ऑफ लॉ इंडेक्स को निम्नलिखित में से किसके द्वारा जारी किया जाता है? तो इनके बारे में पहले भी बता चुका हूँ कि देखिए इस तरह के जो भी संगठन रहते हैं, जो भी इंडेक्स जारी किए जाते हैं, जो रिपोर्टें इन संगठनों के द्वारा जारी की जाती हैं, उनके बारे में एक विस्तार रूप से एक आप लोग जानकारी अपने पास रखिए, क्योंकि आप देखेंगे पुराने क्वेश्चन पेपर उठा के देखेंगे तो आपको मालूम ही चलेगा कि इस इनसे, इन संगठनों से, इन रिपोर्टों से, इन इंडेक्सों से आपकी परीक्षाओं में बड़ी संख्या में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, तो इन्हें आप लोग बड़े विस्तार से एक, एक बार अच्छे से कवर कर लीजिएगा। क्या कर लीजिए, कवर कर लीजिएगा। तो इसमें पहला कथन कह रहा है कि एमनेस्टी इंटरनेशनल, और इसमें दूसरा कह रहा है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, और सी कह रहा है संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार आयुक्त कार्यालय, और डी कह रहा है विश्व न्याय परियोजना। तो इसमें आप देखेंगे विश्व न्याय परियोजना होगी। क्या होगा? विश्व न्याय परियोजना, यानी कि डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा इसमें आपका। अगर हम लोग एमनेस्टी इंटरनेशनल के बारे में बात करें तो इसकी स्थापना जुलाई 1961 में लंदन में हुई थी, यूके में, और इसका हेडक्वार्टर भी आपको लंदन में ही देखने को मिलेगा, यूके में। ठीक है, और एक संगठन है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस, अगर इसकी हम लोग बात करें तो इसकी स्थापना आप देखेंगे 26 जून 1945 को हुई थी। कहाँ? यूएसए में, कैलिफोर्निया यूएसए में, ये भी याद रखिएगा। और the office of UN commissioner for human rights, अगर इसकी बात करें हम लोग तो इसकी स्थापना बीस बीस दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे को हुई थी। यूएस का, यूएन का ही एक तरह से ये हिस्सा है संयुक्त राष्ट्र, यूनाइटेड नेशंस सुने हो कि नहीं सुने? यूएस के बारे में बता दें तो आपको इसकी स्थापना 24 अक्टूबर 1945 को हुई थी और इसका हेडक्वार्टर आपको न्यूयॉर्क में देखने को मिलेगा, यूएसए में। इसी की बात कर रहा हूँ। और एक संगठन और बचता है इसमें, वर्ल्ड जस्टिस प्रोजेक्ट, जिसे आप लोग विश्व न्याय परियोजना भी कहते हैं। तो इसकी स्थापना आप देखेंगे 2006 में की गई थी, ठीक है, याद रखिए। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन भारत के सभी एटीएम को जोड़ता है? पहला कह रहा है भारतीय बैंक एसोसिएशन, भारतीय बैंक एसोसिएशन। दूसरा कह रहा है इसमें आपका क्या कह रहा है, दूसरा कह रहा है कि राष्ट्रीय प्रतिभूति निक्षेप limited, national security depository limited. और सी कह रहा है भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम यानी कि national payment payments corporation of India. और डी कह रहा है भारतीय रिजर्व बैंक। तो आप सभी को मालूम होगा कि भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम, national payments corporation of India, इसे एक तरह से क्या करता है, जोड़ता है भारत के सभी एटीएम को। और इसे 2004 में आपने देखा होगा institute for development and research in banking technology द्वारा डिजाइन, विकसित और तैनात किया गया था, और जिसका लक्ष्य यही है कि देश भर के जो एटीएम है इन्हें आपस में जोड़ना और बैंकिंग की जो सेवाएं हैं उन्हें उपलब्ध कराना एक तरह से। यहाँ कुछ संगठनें भी दी गई हैं, इन्हें भी देख लीजिएगा, हो सकता है इनसे भी क्वेश्चंस पूछ ले। अगर आपसे भारतीय बैंक एसोसिएशन यानी कि इंडियन बैंक्स एसोसिएशन के बारे में बात करें तो इसकी स्थापना 26 सितंबर 1946 को की गई थी, ठीक है। और इसका हेडक्वार्टर आपको मुंबई में देखने को मिलेगा। मुख्यालय इसका कहाँ देखने को मिलेगा? मुंबई में। और अगर आपसे पूछे राष्ट्रीय प्रतिभूति निक्षेप लिमिटेड की, यानी कि इसे आप लोग नेशनल सिक्योरिटी डिपॉजिटरी लिमिटेड भी कहते हैं, तो इसकी स्थापना 1996 में की गई थी और इसका हेडक्वार्टर भी आपको मुंबई में, महाराष्ट्र में ही देखने को मिलेगा। कहाँ? मुंबई, महाराष्ट्र में ही देखने को मिलेगा। और एक संगठन है आपका RBI, reserve bank of India, और आप सभी जानते हैं कि आपकी केंद्रीय बैंक भी है। तो इसकी स्थापना 1 अप्रैल 1935 में की गई थी और इसका हेडक्वार्टर, इसका मुख्यालय आपको मुंबई में देखने को मिलेगा। और आपको बता दूं कि 1934 का जो एक्ट था, आरबीआई एक्ट, उसी के अंतर्गत इसकी स्थापना की गई थी। तो इस तरह के जो भी संगठन आते हैं, फिर चाहे वो राष्ट्रीय स्तर के हों, अंतर्राष्ट्रीय स्तर के हों, इन्हें आप लोग एक सामान्य जानकारी देख लिया करिएगा सर्च करके, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 16, क्या कह रहा है? निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। पूंजी पर्याप्तता अनुपात CAR वह राशि है जिससे बैंकों को अपनी निधियों के रूप में रखना होता है, जिससे भी यदि खाता धारकों द्वारा देयताओं का भुगतान नहीं करने से कोई हानि होती है तो उसका प्रतिकार कर सकें। C R R, C A R का निर्धारण प्रत्येक बैंक द्वारा अलग-अलग किया जाता है। और इन दोनों कथनों में से आपको सही कथन चुनना है। क्या करना है? सही कथन चुनना है। सी आर आर के बारे में आप लोगों ने पढ़ा होगा, एस एल आर, उन्हीं की बात कर रहा हूँ। बताइए इसके बारे में कुछ। तो इसमें आप देखेंगे पहला कथन आपका बिल्कुल सही होगा, लेकिन दूसरा आपका गलत होगा, क्योंकि आप देखें कि सी ए आर का जो निर्धारण होता है इसे आपका केंद्रीय बैंक और जो बैंक नियामक होते हैं उनके द्वारा तय किया जाता है, ठीक है। तो इसमें केवल आपका एक कथन सही रहेगा। क्या रहेगा? ए ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 17, ये क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर 17 कह रहा है कि पहचान प्लेटफॉर्म आधार खुला open application programming interface API उपलब्ध कराता है। इसका क्या मतलब है? इसे किसी इलेक्ट्रॉनिक उपकरण के साथ एकीकृत किया जा सकता है। और दूसरा कह रहा है परितारिका आइरिस का प्रयोग कर ऑनलाइन प्रमाणीकरण संभव है। इन दोनों कथनों में से आपको सही कथन चुनना है। क्या करना है? सही कथन चुनना है। तो आपको बता दूं कि दोनों बिल्कुल आपके कथन सही हैं। Aadhaar open application programming interface या फिर इसे आप लोग एपीआई भी कहते हैं, जिसे आसानी से किसी भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस में एकीकृत किया जा सकता है। और ये एपीआई फिंगरप्रिंट या फिर आइरिस का उपयोग करके ऑनलाइन प्रमाणीकरण में एक तरह से संभव भी बनाता है, ठीक है। तो इसमें आप लोग सी ऑप्शन लगाएंगे।
आजकल आप देखते हैं ना कि आपका फिंगर भी आप लोग बैंक खाते खुलवाने जाते हैं, आधार कार्ड में भी आपने देखा होगा ये सभी लगे हुए थे, ठीक है। तो अब आप लोग कहीं भी कुछ भी गलत काम करके भागते हैं तो आप पकड़े जाएंगे बहुत जल्दी। चलिए खैर छोड़िए, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने अठारह, क्या कह रहा है? बिल्कुल हाल में निम्नलिखित में से किन देशों में लाखों लोग या तो भयंकर अकाल या कुपोषण से प्रभावित हुए हैं या फिर उनकी युद्ध संजातीय संघर्ष के चलते उत्पन्न भुखमरी के कारण मृत्यु हुई है। तो इनमें से, और याद रखिए सभी देश आप देखेंगे बहुत ही गरीब देश हैं। क्या है? बहुत ही गरीब देश हैं। तो इसमें आप देखेंगे पहला ये ऑप्शन कह रहा है कि अंगोला, जाम्बिया, बी कह रहा है मोरक्को, ट्यूनीसिया, और सी कह रहा है वेनेजुएला, कोलंबिया, और डी कह रहा है यमन और दक्षिण सूडान। तो याद रखिए डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। और आपको बता दूं फिर से कि जब हम लोगों ने विश्व का भूगोल कवर किया हुआ था तो इन सब देशों के बारे में हम लोगों ने विस्तार से पढ़ा हुआ था। और आपको याद हो कि आप लोगों में से कई लोगों के सवाल भी थे कि इतने सारे देशों के बारे में जानकारी इकट्ठी रख पाना, याद रख पाना मुश्किल हो रही है, नहीं रख पा रहे हैं। तो मैंने उस समय भी आपसे कहा था कि देखिए यही स्मार्ट गिरी होती है कि जब भी आप लोग कोई पेपर देने जा रहे हैं उसके आप देखिए लास्ट एक साल में कोई देश अगर चर्चा में रहता है किसी भी कारण से, तो उसके बारे में एक सामान्य जानकारी याद रख लिया करिएगा, क्योंकि आपकी परीक्षाओं में वहीं से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जो करंट में किसी कारण से टॉपिक चर्चा में रहा हो, ठीक है। और एफ ओ ए के एफ ए ओ के अनुसार यमन, नाइजीरिया, दक्षिण सूडान, सोमालिया जैसे चार देशों में 20 मिलियन लोगों के साथ दुनिया के 70 वर्षों में सबसे बड़ा एक तरह से खाद्य संकट देखा जा रहा है। इन्हें खाद्य संकट का सामना करना पड़ रहा है। अब आपके मन में एक और सवाल आया होगा कि आखिर आखिर ये एफ ए ओ क्या है, और इस पर भी हम लोगों ने विस्तार से बात की हुई थी। इसे इसका पूरा नाम है फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन। इसकी अगर स्थापना की बात करें तो 16 अक्टूबर 1945 में इसकी स्थापना की गई थी और इसका हेडक्वार्टर आपको रोम इटली में देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। चलिए चलते हैं अब हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। क्या कह रहा है अगला क्वेश्चन आपसे? अगला क्वेश्चन कह रहा है कि वुड डिस्पैच के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? सहायता अनुदान व्यवस्था ग्रांट्स इन एड शुरू की गई है, और दूसरा कह रहा है विश्वविद्यालय की स्थापना की सिफारिश की गई, और तीसरा कह रहा है शिक्षा की सभी स्तरों पर शिक्षण माध्यम के रूप में अंग्रेजी की सिफारिश की गई। और इतिहास में आप लोग इसके बारे में मुझे लगता है कि पढ़े भी होंगे। तो इसमें आपका पहला ऑप्शन बिल्कुल सही है, दूसरा भी बिल्कुल सही है, लेकिन तीसरा आपका बिल्कुल गलत होगा।
वुड डिस्पैच, आप सभी जानते हैं कि भारत में अंग्रेजी शिक्षा का मैग्ना कार्टा भी कहा जाता है इसे। क्या कहा जाता है? अंग्रेजी शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। और इसमें आपने देखा होगा प्रत्येक प्रांत में एक शिक्षा विभाग की स्थापना किए जाने की बात की गई थी। और लंदन विश्वविद्यालय की तर्ज पर बम्बई, कलकत्ता, मद्रास जैसे बड़े शहरों में विश्वविद्यालय स्थापित भी किए जाएंगे। हर जिले में कम से कम एक सरकारी स्कूल खोला जाएगा और स्कूल, निजी स्कूलों को सहायता अनुदान भी दिया जाने की बात की गई थी। भारतीय मूल निवासियों को उनकी मातृभाषा में प्रशिक्षण दिए जाने की बात हुई थी। और वुड डिस्पैच के अनुसार आप देखेंगे प्रत्येक प्रांत में शिक्षा विभाग की स्थापना की गई, किए जाने की बात की गई थी। और अठारह सौ सत्तानवे में लंदन में विश्वविद्यालय के मॉडल पर कलकत्ता, बॉम्बे, बॉम्बे, मद्रास में विश्वविद्यालय खोले जाने की भी बात की गई थी। और इसमें आप देखेंगे उसके बाद अठारह सौ बयासी में पंजाब की बात हो या फिर आप देखिए अठारह सौ सतासी में इलाहाबाद की बात हो, यहाँ विश्वविद्यालय खोले भी गए थे। ठीक है, तो इसमें अंग्रेजी नहीं, देखिए भारतीयों को, जो भी भारतीय थे उन्हें एक तरह से आपकी अपनी मातृभाषा की बात की गई थी, प्रशिक्षण दिए जाने की बात की गई थी। ठीक है, तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। ए ऑप्शन इसमें बिल्कुल सही रहेगा क्योंकि पहला और दूसरा कथन बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने बीस, भारत की संसद के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सी संसदीय समिति इनकी समीक्षा करती है और सदन को सूचित करती है कि जो विनियम, विनियम, नियम, उपनियम, उपविधि आदि बनाने की शक्ति या संविधान द्वारा प्रदत्त हैं या सदन द्वारा प्रत्यायोजित हैं, उनका कार्यपालिका द्वारा इन प्रत्यायोजनों डेलीगेशन की परिधि के भीतर उचित प्रयोग हो रहा है। पहला ऑप्शन कह रहा है सरकारी आश्वासन संबंधी समिति, बी कह रहा है अधीनस्थ विधान संबंधी समिति, सी कह रहा है नियम समिति और डी कह रहा है कार्य सलाहकार यानी कि बिजनेस एडवाइजरी समिति। इन चार में से आपको सही चुनना है, क्या चुनोगे बताओ कुछ। तो इसमें आप देखेंगे बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। क्या रहेगा? बी ऑप्शन, अधीनस्थ विधान संबंधी समिति। और आपको बता दूं कि भारत की संसद में आप सभी जानते हैं इसके तीन भाग होते हैं, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। और आप देखते हैं कि कानून बनाने की भी एक प्रक्रिया होती है। सबसे पहले आप सभी जानते हैं कि कोई प्रस्ताव आता है, लोकसभा राज्यसभा में आता है, उसे आप लोग विधेयक कहते हैं। और जैसे ही लोकसभा राज्यसभा से पारित होता है, राष्ट्रपति की सहमति मिलती है, यानी कि राष्ट्रपति के हस्ताक्षर होते हैं, तो आप देखते हैं वो कानून बन जाता है। ठीक है, तो ये याद रखिएगा। अधीनस्थ विधान की समिति इस बात की जांच करती है कि सदन को रिपोर्ट करती है और कि क्या संसद द्वारा प्रत्यायोजित या कार्यपालिका को संविधान द्वारा प्रदत्त कानूनों, नियमों, उपनियमों, कानूनों को बनाने की शक्ति का इसके द्वारा उचित रूप से प्रयोग किया जा रहा है। और दोनों सदनों में आप देखेंगे समिति में पंद्रह सदस्य होते हैं दोनों सदनों से, और इसका गठन उन्नीस सौ तिरपन में किया गया था। कब? उन्नीस सौ तिरपन में किया गया था।
चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 21, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। पहला कथन कह रहा है शिक्षा का अधिकार। आरटीआई अधिनियम के अनुसार किसी राज्य में शिक्षक के रूप में नियुक्त होने हेतु अर्ह होने के लिए किसी व्यक्ति को संबंधित राज्य अध्यापक शिक्षा परिषद द्वारा निर्धारित न्यूनतम योग्यता का होना आवश्यक है। और दूसरा कह रहा है आरटीआई अधिनियम के अनुसार प्राथमिक कक्षाओं में शिक्षण हेतु किसी अभ्यर्थी के लिए राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद के दिशा निर्देशों के अनुसार किए गए अध्यापक अर्हता परीक्षण में उत्तीर्ण होना आवश्यक है। और तीसरा कह रहा है इसमें कि भारत में 90% से अधिक अध्यापक शिक्षा संस्थान प्रत्यक्ष रूप से राज्य सरकारों के अधीन है। उपयुक्त कथनों में से आपको सही कथन चुनना है। इन तीनों कथनों में से क्या करना है? सही कथन आपको चुनना है। कैसे चुनोगे बताइए कुछ। तो इसमें आप देखेंगे तो इसमें आपके दूसरा कथन केवल सही है, पहला भी आपका गलत है और तीसरा भी बिल्कुल गलत है। शिक्षा के अधिकार की अगर हम लोग बात करें तो आप सभी को मालूम होगा कि आर्टिकल 21 का के तहत आपका मौलिक अधिकार बना दिया गया शिक्षा को, और आप सभी जानते हैं इक्कीस ए के तहत, और छियासीवें संविधान संशोधन द्वारा शिक्षा के अधिकार को आप देखेंगे संविधान के भाग 3 में जोड़ा गया था एक मौलिक रूप के रूप में। और छियालीसवां संविधान संशोधन कब हुआ था? सन 2002 में हुआ था, तो याद रखिएगा इसे। तो इसमें आप लोग क्या लगाओगे? केवल दो। क्या है? केवल दो इसमें सही है। और जो बच्चों के मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा के अधिकार के अधिनियम की बात करें तो ये 2009 के तहत आप देखेंगे राष्ट्रीय शिक्षक राष्ट्रीय शिक्षक शिक्षा परिषद एनसीटीई ने एक व्यक्ति के लिए न्यूनतम शैक्षणिक और व्यावसायिक योग्यता निर्धारित की है। ठीक है, शिक्षक पात्रता परीक्षा टीईटी के बारे में भी आप लोग जानते होंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे सामने कौन सा? 22। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 22 हमसे पूछ रहा है कि ए निम्नलिखित कथनों पर आपको एक तरह से युग्मों पर विचार करना है। ए आपकी परंपरा हो गई और ये राज्य हो गई। चपचार कुट त्योहार ये किस राज्य से संबंधित है? यहाँ कह रहा है मिजोरम। खोंगजोम परबा गाथा गीत मणिपुर। थांगटा नृत्य ये सिक्किम। उपयुक्त युग्मों में से कौन सही सम्मिलित है? बताइए कौन सही सम्मिलित है?
तो इसमें आप लोग देखेंगे एक तो आपका बिल्कुल सही है, क्या है, और एक आपका तीसरा क्या है, खोंग जौ जौम परवा गाथा गीत, ये मणिपुर से, दूसरा भी बिल्कुल सही है, लेकिन तीसरा आपका बिल्कुल गलत होगा। तीसरा क्या होगा? बिल्कुल गलत होगा, क्योंकि आप देखेंगे थोंग टो टा नेत ये आपका मणिपुर से संबंधित है, ना कि सिक्किम से। कहाँ से? मणिपुर से संबंधित है। और बाकी एक दोनों आपकी बिल्कुल सही भी हैं। तो इसमें क्या लगाओगे? बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। और अगर हम लोग इनके बारे में भी बात कर रहे हैं, मिजोरम राज्यों के बारे में भी बता देते हैं कुछ पॉइंट यहीं, क्योंकि राज्यों से भी आपके क्वेश्चंस कई बार पूछे जाते रहते हैं। अगर हम मिजोरम की बात करें तो आप सभी को मालूम होगा कि इसकी स्थापना, इसे राज्य कब बनाया गया था? 20 फरवरी 1987 को। 20 फरवरी 1987 को। और ये आप देखेंगे पूर्वोत्तर भारत में आपको देखने को मिलेगा एक राज्य है। और यहाँ आप लोग देखें अगर तो विधानसभा सीटें 40 देखने को मिलेगी, राज्यसभा सीट एक देखने को मिलेगी, लोकसभा सीट आपको एक देखने को मिलेगी। वहीं अगर आपसे मणिपुर की बात करें तो आप देखेंगे मणिपुर में कि इसे राज्य बनाया गया था आपका 15 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास को। और आप देखेंगे तो यहाँ आपको विधानसभा सीटें 60 देखने को मिलेगी, राज्यसभा सीट एक देखने को मिलेगी, लोकसभा सीट आपको दो देखने को मिलेगी। वहीं अगर सिक्किम की बात करें, और सिक्किम से आप देखते हैं क्वेश्चंस कई बार पूछा जा चुके हैं। पैंतीसवां छत्तीसवां संविधान संशोधन सुने, पैंतीसवें संविधान संशोधन द्वारा आपने देखा होगा सिक्किम को केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया था। और आगे चल के आप देखते हैं छत्तीसवां जो संविधान संशोधन था उसके द्वारा इसे पूर्ण राज्य बनाया गया था। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। यहाँ आप देखें तो आपको बत्तीस सीटें विधानसभा में देखने को मिलेगी, राज्यसभा सीट एक है और लोकसभा सीट यहाँ एक है। ठीक है, और याद रखिएगा। और एक बार आप लोग भारत के map को बड़े ध्यान से पढ़ लीजिएगा और सभी राज्यों की सीमाओं को भी देख लीजिएगा, कितने राज्यों से लगती है इस राज्य की सीमा या कितने देशों से लगती है, किन किन देशों से लग रही है इसकी सीमा, क्योंकि इस तरह के क्वेश्चंस कई बार पूछ लेता है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमसे कह रहा है निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। क्या कर, करिए, विचार ही करिए, और क्या कर सकते हैं।
पहला कथन कह रहा है कि खाद्य सुरक्षा एवं मानक अधिनियम 2006 ने खाद्य अपमिश्रण की रोकथाम प्रिवेंशन ऑफ फूड एडल्ट्रेशन अधिनियम 1934 को प्रतिस्थापित किया है। और दूसरा कह रहा है भारतीय खाद्य सुरक्षा एवं मानव मानक प्राधिकरण food safety and standards authority of India केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय में स्वास्थ्य सेवा महानिदेशक के प्रभार में है। और नीचे आपसे पूछ रहा है कि उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है, यानी कि इन दोनों कथनों में से आपको देखना है कि कौन-कौन से कथन सही हैं आपके। तो आप देखेंगे इसमें आपका क्या रहेगा, पहला कथन बिल्कुल सही है लेकिन दूसरा आपका बिल्कुल गलत है। फसाई के बारे में सुने हैं ना, 1954 में पहली बार, फिर आप देखते हैं 2006 में इसका एक तरह से क्या किया गया था, संशोधन किया गया था। भारतीय खाद्य सुरक्षा मानक प्राधिकरण के अध्यक्ष मुख्य कार्यकारी अधिकारी की नियुक्ति भारत सरकार द्वारा की जाती है। ठीक है, ये आप लोग याद रखिएगा। और ये आपका स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय भारत सरकार फसाई के कार्यक्रम के लिए प्रशासनिक एक तरह से मंत्रालय है। किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है? स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के। तो इसमें आप लोग जरूर याद रखिएगा, पहला कथन बिल्कुल सही रहेगा। इसमें क्या रहेगा, पहला कथन आपका बिल्कुल सही रहेगा इसमें। और food safety and standard authority of India की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि इसकी स्थापना अगस्त 2011 में की गई थी और इसका हेडक्वार्टर आपको नई दिल्ली में देखने को मिलेगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है 24, कभी-कभी समाचारों में उल्लिखित पद टू स्टेट सॉल्यूशन किसकी गतिविधियों के संदर्भ में आता है? पहला ऑप्शन इसमें कह रहा है आपसे चाइना, दूसरा कह रहा है इजराइल, तीसरा कह रहा है इराक और डी कह रहा है यमन। बताइए इसमें किसमें आता है? तो आप सभी को मालूम होना चाहिए इजराइल की बात हो रही है। उस समय आप देखेंगे, उस समय जो राष्ट्रपति 2018 की बात हो रही है तो उस समय अमेरिका के राष्ट्रपति थे डोनाल्ड ट्रंप। इनके द्वारा क्या किया गया था कि यरूशलेम में अमेरिकी दूतावास खोलने की घोषणा की गई थी, इसलिए काफ़ी ये क्षेत्र चर्चा में था, इसलिए खबरों में भी बना रहा और इसीलिए आप देख रहे हैं क्वेश्चंस भी वहाँ से पूछ लिया है। तो इसमें आप लोग बी ऑप्शन लगाएंगे और इसलिए बोलते हैं कि कम से कम एक न्यूज़पेपर फॉलो करते रहा करिएगा। और इसके लिए आप लोग दैनिक जागरण, राष्ट्रीय संस्करण या फिर जनसत्ता पढ़ सकते हैं हिंदी मीडियम वाले।
चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 के अधीन बनाए गए उपबंधों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। पहला कथन कह रहा है केवल वे एक ही परिवार सहायता प्राप्त खाद्यान्न लेने की पात्रता रखते हैं जो गरीबी रेखा से नीचे यानी कि बीपीएल श्रेणी में आते हैं। दूसरा कह रहा है परिवार में 18 वर्ष या उससे अधिक उम्र के सभी सबसे अधिक उम्र वाली महिला ही इस राशन कार्ड निर्गत किए जाने के प्रयोजन से परिवार का मुखिया होगी। और तीसरा कह रहा है गर्भवती महिलाएं एवं दो दुग्ध यानी कि दूध पिलाने वाली माताओं माताएं गर्भावस्था के दौरान उन, उसके छः महीने के बाद तक प्रतिदिन 1600 कैलोरी वाला राशन घर ले जाने की हकदार हैं। उपयुक्त कथनों में से आपको सही कथन चुनना है। इन तीनों में से आपको सही कथन बताना है कि आखिर सही कथन कौन सा है। बताइए, कुछ आइडिया हो तो, और नहीं हो तो तो भी सही है, क्या कर सकते हैं। सार्वजनिक वितरण प्रणाली के बारे में भी आप लोगों ने सुना होगा, टीपीडीएस या पीडीएस। तो इसमें आप लोग याद रखिए केवल आपका दूसरा कथन बिल्कुल सही है, पहला आपका गलत है, वो दूसरा तीसरा भी आपका गलत है। ग्रामीण आबादी में आप देखेंगे पचहत्तर परसेंट कवर किया जाता है और शहरी आबादी में आप देखेंगे पचपन परसेंट एक तरह से आप देखें परिवारों को या जनसंख्या को यहाँ से इसमें शामिल किया जाता है। और हर महीने आप देखते होंगे कि पाँच किलो पर पर्सन यानी कि हर व्यक्ति को पाँच किलो खाद्यान्न दिया जाएगा। बीपीएल परिवारों तक ही सीमित नहीं है ये। और तीसरे कथन की बात करें तो आप देखेंगे गर्भवती महिलाओं, स्तनपान कराने वाली माताएं और छः महीने से चौदह वर्ष तक की आयु के बच्चों को एकीकृत बाल विकास सेवाओं और मध्याह्न भोजन योजनाओं के तहत निर्धारण पोषण मापदंड के अनुसार भोजन का अधिकार उपलब्ध कराया जाएगा। तो इसमें आप लोग क्या लगाएंगे, बी ऑप्शन, क्योंकि केवल आपका दूसरा कथन बिल्कुल सही है। यानी आप लोग गांव में देखते होंगे बीपीएल और ये सोसाइटी आप देखते हैं पीडीएस के तहत आपको इस तरह का खाद्यान्न मिलता भी होगा। अगला क्वेश्चन है भारत की माल भारत में माल के भौगोलिक संकेतक रजिस्ट्रेशन ऑफ संरक्षण अधिनियम 1999 को निम्नलिखित में से किस किससे संबंधित दायित्वों के अनुपालन के लिए लागू किया गया है? लागू किया गया है, बताइए। तो इसमें क्या करोगे, क्या करोगे?
पहला ऑप्शन कह रहा है आईएलओ, दूसरा कह रहा है आईएमएफ, तीसरा कह रहा है यूएनसीटीएडी और डी कह रहा है आपका डब्ल्यूटीओ। तो याद रखिए डब्ल्यूटीओ होगा इसमें। क्या होगा? डब्ल्यूटीओ होगा। डब्ल्यूटीओ समझौते या इन्हें इन्हें आप लोग ट्रिप्स भी कह देते हैं, ट्रिप्स एग्रीमेंट। इसका अनुच्छेद है 22, आर्टिकल बाईस। भौगोलिक संकेतक को उन संकेतकों के रूप में परिभाषित करता है जो किसी सदस्य के किसी क्षेत्र या उस क्षेत्र में एक क्षेत्र या फिर इसके इलाके में उत्पन्न होने वाले अच्छे की पहचान एक तरह से करता है। जीआई टैग भी आप लोग सुनते रहते होंगे, ठीक है। यहाँ आपके चार संगठन भी आए हुए हैं, इनके बारे में भी कुछ जानकारी दे देता हूँ क्योंकि इनसे भी क्वेश्चंस पूछे जाने की संभावना बनी रहती है और आप देखेंगे पूछे जाते भी रहे हैं। यही क्वेश्चंस भी आपका संगठन से संबंधित है। अगर हम लोग आईएलओ की बात करें तो इसे आप लोग इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन कहते हैं। इसकी स्थापना 1919 में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर आपको कहाँ देखने को मिलेगा? जेनेवा, स्विट्जरलैंड में, ठीक है। वहीं अगर हम लोग आईएमएफ की बात करें, किसकी? आईएमएफ, तो इसमें आप देखेंगे आईएमएफ की स्थापना की अगर बात करें, इसे आप लोग इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड भी कहते हैं। और इसमें आप देखें तो इसकी स्थापना 27 दिसंबर 1945 में की गई थी। और इसके हेडक्वार्टर की अगर हम लोग बात करें तो इसका हेडक्वार्टर वॉशिंगटन डीसी में आपको देखने को मिलेगा, यानी कि यूएसए की बात हो रही है। वहीं अगर यूएनसीटीएडी की बात करें तो इसे आप लोग United Nations Conference on Trade and Development के नाम से आप लोग जानते हैं। और इसकी स्थापना तीस तेईस दिसंबर उन्नीस सौ चौंसठ को की गई थी। तो इसका हेडक्वार्टर आपको जेनेवा स्विट्जरलैंड में देखने को मिलेगा, मुख्यालय की बात कर रहा हूँ। और एक बचता है आपका डब्ल्यूटीओ, इसे आप लोग वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन कहते हैं। और इसकी स्थापना 1 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे में की गई थी और इसका हेडक्वार्टर आपको जेनेवा स्विट्जरलैंड में देखने को मिलेगा। किसका? डब्ल्यूटीओ का, ठीक है। ये छोटे छोटे संगठन हैं, बस थोड़ी बहुत मेहनत करके अगर देखते रहें तो मुझे नहीं लगता है कि कोई क्वेश्चन आपसे छूट सकता है इसका। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। निम्नलिखित कथनों पर आप विचार करना है। भारत में राज्य सरकारों को गैर कोयला खदानों की नीलामी का अधिकार नहीं है। दूसरा कह रहा आंध्र प्रदेश और झारखंड में सोने की खदानें नहीं है। और तीसरा कह रहा राज्य राजस्थान में लोहे की, की खदानें हैं। उपयुक्त में से सही कथन आपको चुनना है इन तीनों में से। तो याद रखिए इसमें केवल तीसरा ऑप्शन बिल्कुल सही है, पहला और दूसरा गलत है। नए खनन कानून के अनुसार खान और खनिज विकास विनियमन संशोधन अधिनियम 2015 जो जनवरी 2015 से लागू हुआ था, एक गैर कोयला खदानों की नीलामी संबंधित राज्य सरकार को दी जाने की बात की गई थी। किन्हें? राज्य सरकारों की बात हो रही है। और झारखंड में आप सभी जानते हैं कि जलोढ़ और देसी दोनों तरह की आप तरह एक तरह से आपको खाने देखने को मिलेगी। एक आप लोगों ने नदी भी सुनी होगी, स्वर्ण रेखा नदी। यहाँ से कहते हैं कि सोना मिलता है इस नदी की रेत से, तो वहाँ जाकर आप लोग ढूंढ भी सकते हैं। और आंध्र प्रदेश में आप देखेंगे तो अनंतपुर ज़िले में आपको रामगिरी में सोने के भंडार देखने को मिलेंगे। तो ये आप सभी जानते हैं कि आंध्र प्रदेश हो या झारखंड हो, यहाँ सोने की खदानें आपको देखने को मिल जाएंगी। और राजस्थान में आप सभी जानते हैं कि लोहे अयस्क के भंडार जयपुर हो, उदयपुर हो, झुंझुनू हो, सीकर हो, भीलवाड़ा हो, अलवर हो, भरतपुर हो, दौसा हो, बांसवाड़ा हो, इन सभी जगह देखने को मिलेगी। तो इसमें केवल आपका तीसरा कथन बिल्कुल सही रहेगा। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 28। क्या कह रहा है 28 क्वेश्चन? क्वेश्चन नंबर 28 कह रहा है डिजिटल भुगतान के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। भीम ऐप के बारे में आप लोग सुने हैं? आपने देखा होगा हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी साहब के द्वारा इसे लॉन्च किया गया था और उस समय काफ़ी चर्चा में भी रहा था। और मुझे लगता है कि आप लोगों में से कई लोग इसे ऐप को उपयोग भी करते हैं, यूज भी करते होंगे। पहला कह रहा है भीम ऐप उपयोग करने वाले के लिए यह ऐप यूपीआई सक्षम बैंक खाते से किसी को धन का हस्तांतरण करना संभव बनाता है, यानी कि ट्रांसफ़र करना संभव बनाता है। और दूसरा कह रहा है जब जहां एक चिप पिन डेबिट कार्ड में प्रमाणीकरण के चार घटक होते हैं, भीम ऐप में प्रमाणीकरण के सिर्फ दो घटक होते हैं। इन दोनों कथनों में से आपको सही कथन चुनना है। तो याद रखिए पहला कथन इसमें बिल्कुल सही है, लेकिन दूसरा आपका बिल्कुल गलत गलत है। डेबिट कार्ड में आप देखेंगे फोर फैक्टर ऑथराइजेशन नहीं होता है, लेकिन भीम ऐप में आप देखेंगे तो इसमें थ्री फैक्टर ऑथराइजेशन आपको देखने को मिलेगा। किसमें? भीम ऐप में। लेकिन वहीं आप डेबिट कार्ड में देखेंगे तो इस तरह का कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा। और आपको मालूम होगा कि ये 30 दिसंबर 2016 को लॉन्च किया गया था और 20 भाषाओं में आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, एंड्रॉयड हो फिर या आईएसओ हो, इन सब में आप लोग इसका उपयोग भी कर सकते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इसमें केवल आपका एक ऑप्शन सही रहेगा। ठीक है, सही कथन पूछा था, दूसरा आपका बिल्कुल गलत है। 29 क्वेश्चन पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा शहर दिल्ली के सबसे समीप के देशांतर पर स्थित है?
बेंगलुरु, हैदराबाद, नागपुर, पुणे। तो आप सभी को मालूम होगा कि ये बेंगलुरु है। क्या है? बेंगलुरु आपको देखने को मिलेगा। और आपको बता दूं कि जब आप लोग map देखेंगे तो मुझे लगता है कि आप लोग बेहतर इसे देख पाएंगे। अगर भोपाल भी होता तो देखिए भोपाल भी इसके पास में ही आपको देखने को मिलेगा देशांतर पर। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, राष्ट्रीय श्रम संगठन के 138 और 182 अभिसमय किससे संबंधित है? बताइए, कुछ मालूम है? ए ऑप्शन कह रहा है बाल श्रम, बी कह रहा है कृषि के तरीकों का वैश्विक जलवायु परिवर्तन से अनुकूलन, और सी कह रहा है खाद्य कीमतों एवं खाद्य सुरक्षा का विनियमन, और डी कह रहा है कार्यस्थल पर लिंग समानता। तो याद रखिए इसमें ये ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। और बता दूं आपको, देखिए अगर इसके बारे में पीछे हम लोग बात भी कर चुके हैं इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के, तो इसकी स्थापना आप देखेंगे कि 1919 में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर आपको जेनेवा स्विट्जरलैंड में देखने को मिल जाएगा। कहाँ? जेनेवा स्विट्जरलैंड में देखने को मिल जाएगा। और ये आपके बाल श्रम के बारे में बात करता है। एक तरह से इनका कहना है कि जो न्यूनतम आयु के या फिर जो बालक होते हैं इनके, इनका ध्यान रखा जाए। इन्हें आप देखिए कि फैक्ट्रियों में इनमें कोई, आप देखिए इन्हें एक तरह से बुरे रूपों से एक तरह से समाप्त किया जाए। और आप देखते हैं कि आपका मौलिक अधिकार भी तेईस, आर्टिकल तेईस चौबीस में आप देखते होंगे बाल मजदूरी ना करवाई जाए, तो उन्हीं से जुड़ा हुआ एक तरह से है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 31, क्या कह रहा है? ये कह रहा है धन विधेयक के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? निम्नलिखित में से कौन से कथ-, धन विधेयक के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ए ऑप्शन कह रहा है किसी बिल या विधेयक को धन विधेयक तब माना जाएगा जब इसमें केवल किसी कर के अधिरोपण, उन्मूलन, माफी या परिवर्तन या फिर विनियम से संबंधित प्रावधान हो। और बी कह रहा है इसमें धन विधेयक में भारत की संचित निधि एवं भारत की आकस्मिक निधि की अभिरक्षा से संबंधित उपबंध होते हैं। और धन विधेयक भारत की आकस्मिकता निधि से धन के विनियोजन से संबंधित होता है। धन विधेयक भारत सरकार द्वारा धन के उधार लेने या कोई प्रत्याभूति देने के विनियम से संबंधित होता है। और आप सभी जानते हैं कि धन विधेयक की को एक तरह से कौन निर्धारण करता है कि ये धन विधेयक है या नहीं है? हमारे लोकसभा के अध्यक्ष, लोकसभा स्पीकर।
ये निर्धारित करते हैं कि आपका धन विधेयक है या नहीं है। तो याद रखिए इसमें आपका बी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा, माफ करिए बी नहीं सी ऑप्शन। धन विधेयक भारत की आकस्मिकता निधि से धन के विनियोजन से संबंधित होता है। अगर आप लोग संविधान का आर्टिकल 110 देखेंगे तो आपको धन विधेयक की एक तरह से परिभाषा भी मालूम चल जाएगा। और एक विधेयक को धन विधेयक माना जाएगा यदि इसमें केवल निम्नलिखित सभी किन्हीं मामलों से संबंध जुड़े हों, यानी कि किसी भी कर का अधिरोपण हो, उन्मूलन हो, छूट हो, छूट हो, परिवर्तन हो या फिर विनियमन हो, या भारत सरकार द्वारा पैसे उधार लेने या कोई गारंटी देने का विनियम हो, या भारत सरकार द्वारा किए गए या किए जाने वाले किसी भी वित्तीय दायित्व के संबंध में कानून में संशोधन हो, या भारत की समेकित निधि या आकस्मिक निधि की अभिरक्षा, ऐसी किसी निधि में धन का भुगतान या धन की निकासी हो, या फिर भारत की समेकित निधि से धन का विनियोग हो। ठीक है, ये सभी आप लोग धन विधेयक में देखने को मिलेंगे। धन विधेयक, मनी बिल भी आप लोग कह देते हैं इसे, क्या कह देते हैं, मनी बिल भी कह देते हैं। आर्टिकल 110 में, अनुच्छेद 110 में धन विधेयक की परिभाषा भी आपको देखने को मिल जाएगी, ये भी आप लोग याद रखिएगा। और याद रखिए धन विधेयक के मामले में आप देखेंगे तो राज्यसभा के पास कुछ ज़्यादा शक्ति नहीं होती है। बहुत से बहुत राज्यसभा अपने पास चौदह दिन के लिए रख सकती है। अगर चौदह अंदर, चौदह दिन के अंदर अगर उस पर सहमति अपनी नहीं देती है, उसमें कुछ बात उस पर कुछ निर्णय नहीं लेती है, तो एक तरह से मान लिया जाता है कि वो, वो प्रस्ताव पास हो चुका है राज्यसभा से। ठीक है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने बत्तीस, क्या कह रहा है, भारत के राष्ट्रपति के निर्वाचन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। लेकिन आपको यहाँ फिर से बता देता हूँ कि जब पहली बार राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को बनाया गया था, तब आप देखेंगे सर्वसम्मति से उन्हें राष्ट्रपति चुना गया था। लेकिन अब आप जानते हैं कि हमारे देश में राष्ट्रपति का चुनाव होता है और इसकी एक प्रक्रिया भी है। और आप सभी जानते हैं कि जो राज्यसभा, लोकसभा और विधानसभा के जो निर्वाचित सदस्य होते हैं, यही लोग आप देखते हैं राष्ट्रपति के निर्वाचन में भाग ले लेते हैं। निर्वाचित सदस्य, मनोनीत सदस्य भाग नहीं लेते हैं। ये बड़े ध्यान से आप लोग याद रखिएगा।
क्योंकि इसमें कई बार आपसे दे देता है ऑप्शन में कि सभी सदस्य राष्ट्रपति के चुनाव में एक तरह से शामिल होते हैं, तो आप लोगों को याद रखना होगा। ठीक है, इसमें पहला कथन आपसे कह रहा है कि प्रत्येक एमएलए के वोट का मूल्य अलग-अलग राज्य में अलग-अलग होता है, और दूसरा क्या है, लोकसभा के सदस्यों के वोट का मूल्य राज्यसभा के सदस्यों के वोट के मूल्य से अधिक होता है। उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है? तो इसमें आप देखेंगे पहला कथन आपका बिल्कुल सही है, लेकिन दूसरा आपका बिल्कुल गलत है, मतलब ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। विधायक के वोट का मूल्य जनसंख्या मापदंड पर आधारित होता है, और आप देखेंगे प्रत्येक राज्य की जनसंख्या अलग-अलग है, इसलिए आप देखेंगे हर राज्य में विधायक के वोट का मूल्य अलग-अलग देखने को मिलेगा। लेकिन प्रत्येक सांसद के वोट का मूल्य समान होता है, चाहे वह लोकसभा का हो या फिर राज्यसभा का हो। ठीक है, ये आप लोग जरूर याद रखिएगा, इसलिए दूसरा आपका गलत है, पहला इसमें बिल्कुल सही है आपका। राष्ट्रपति के चुनाव, इलेक्शन की बात हो रही है। अगर आपसे बात करें हम लोग राष्ट्रपति, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, वर्तमान राष्ट्रपति कौन है, बताइए कुछ इसके बारे में। हम्म, बताइए कुछ। आप सभी को मालूम होगा कि 26 जनवरी 1950 को किन्हें बनाया गया था राष्ट्रपति? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को पहली बार। पता है आपको? यहाँ तीन डेटें अभी आपको बता देता हूँ। एक तो आप 15 अगस्त सुनते हैं, एक आप पंद्रह पच्चीस क्या छब्बीस नवंबर सुनते हैं, और एक आप 26 जनवरी भी सुनते होंगे। तो आप सभी को मालूम है कि 15 अगस्त को आपको आज़ादी मिलती है। 15 अगस्त 1947 की बात कर रहा हूँ, और इसीलिए आप देखते होंगे कि 15 अगस्त को स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाते हैं। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास की बात करें तो कुछ प्रावधानों के साथ संविधान इस दिन लागू हो गया था, और इसीलिए आप देखते हैं कि संविधान दिवस के रूप में मनाते हैं, विधि दिवस के रूप में मनाते हैं 26 नवंबर को। और 26 जनवरी को आप देखेंगे पूरी तरह से एक तरह से संविधान लागू हुआ था और गणतंत्र यानी कि स्वतंत्र देश के रूप में एक तरह से आप कह सकते हैं भारत आया था। इसलिए आप देखते हैं कि 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस के रूप में भी मनाते हैं। और इसमें आप देखें, अगर आपको मालूम होना चाहिए राष्ट्रपति के निर्वाचन में अगर कोई विवाद होता है तो उस पर निर्णय लेने का अधिकार किसे है? सुप्रीम कोर्ट को, उच्चतम न्यायालय को। और राष्ट्रपति को हटाने की बात हो, अगर राष्ट्रपति के चुनाव की बात हो, तो आप सभी जानते हैं कि आर्टिकल 55 अनुपातिक प्रतिनिधि प्रणाली की एकल संक्रमणीय मत पद्धति के द्वारा राज्य राष्ट्रपति का चुनाव होता है। इसमें आपके लोकसभा और राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य और विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य ही भाग लेते हैं। और अगर आपको राष्ट्रपति बनना है तो आपकी, आप भारतीय नागरिक होना चाहिए, 35 साल आपकी एज होना चाहिए, आप लोकसभा के सदस्य बनने की योग्यता रखते हो।
और आप सरकार के अधीन कोई लाभ पद पर ना हो तो आप भी राष्ट्रपति बन सकते हैं, आप भी चुनाव लड़ सकते हैं, ठीक है। और राष्ट्रपति को हटाने की बात हो तो आप सभी जानते हैं कि अनुच्छेद इकसठ के अंतर्गत महाभियोग की प्रक्रिया की बात की गई है। और आपको मालूम होगा क्षमादान की शक्ति की बात होती है तो न्यायिक शक्तियाँ जिसे आप लोग कहते हैं, तो आर्टिकल बहत्तर के अंतर्गत आपको ये भी देखने को मिल जाएंगी, जिसमें क्षमादान या लघुकरण, परिहार, विराम, पीवी, प्रविलंबन। और इसमें आप देखेंगे क्षमादान में तो यहाँ तक आप देखेंगे कि किसी को अगर फांसी की सज़ा दी गई है तो उसे भी राष्ट्रपति मन माफ़ कर सकता है मंत्रिपरिषद की सलाह पर, एक तरह से उसकी सिफारिश, ठीक है। हमारे यहाँ के राष्ट्रपति को आप सभी जानते हैं कि वीटो की शक्तियाँ हैं, पूर्ण वीटो, निलंबनकारी निलंबनकारी वीटो, और आप देखते होंगे पॉकेट वीटो यानी कि जेब में रख लेना, उस पर कोई निर्णय ना देना। एक आप लोगों ने भारतीय डाक बिल भी सुना होगा, उन्नीस सौ चौरासी में आया था। उस समय के आप देखेंगे राष्ट्रपति हुआ करते थे ज्ञानी जैल सिंह, इन्होंने वीटो का प्रयोग भी किया हुआ था। तो ये भी याद रखिएगा। जब भी इस तरह के देखिए संविधान में आप पढ़ते हैं तो इस तरह के जो भी पद हुआ करें, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, राज्यपाल, तो इन सब अध्यक्ष, लोकसभा अध्यक्ष, लोकसभा उपाध्यक्ष, उपराष्ट्रपति, राज्यसभा का सभापति होता है, उपसभापति, इन सब के बारे में एक सामान्य जानकारी याद रखा करिएगा, क्योंकि कई बार इनसे डायरेक्ट क्वेश्चंस आ जाते हैं। क्या आ जाते हैं? क्वेश्चंस पूछ लेता है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर हमारे सामने है तैंतीस। भारत के संदर्भ में अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी आई ए ई ए के अतिरिक्त नयाचार यानी कि एडिशनल प्रोटोकॉल का अनुसमर्थन करने का निहितार्थ क्या है, बताइए कुछ इसके बारे में। ए ऑप्शन इसमें आपका कह रहा है, क्या कह रहा है ये ऑप्शन? आसनिक परमाणु रिएक्टर आई ए ई ए के रक्षोपाय के अधीन आ जाते हैं। बी कह रहा है सैनिक परमाणु अधिष्ठान आई ए ई ए के निरीक्षण के अधीन आ जाते हैं। और सी कह रहा है देश के पास नाभिकीय पूर्तिकर्ता समूह यानी कि एन एस जी से यूरेनियम के क्रय का विशेष अधिकार हो जा जाएगा। और डी कह रहा है देश की स्वतः N G A N S G का सदस्य बन जाता है। तो इसमें आप देखेंगे कि ए ऑप्शन इसमें आपका बिल्कुल सही रहेगा। असैनिक परमाणु रिएक्टर आई ए ई ए के रक्षोपाय के अधीन आ जाता है। अगर हम लोग इसके इस संगठन के बारे में बात करें आपसे, इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी के बारे में, जिसे आप लोग शॉर्ट में आई ए ई ए कहते हैं, तो इसकी स्थापना उनतीस जुलाई उन्नीस सौ सत्तावन में हुई थी, ठीक है। और वियना ऑस्ट्रिया ऑस्ट्रिया में इसका मुख्यालय देखने को मिलेगा, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया नहीं, ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रेलिया, ठीक है, जरूर याद रखिएगा।
क्योंकि आप देखेंगे भारत सरकार और आई ए ई ए के बीच आसनिक परमाणु सुविधाओं के लिए सुरक्षा उपायों के आवेदन के लिए इस प्रोटोकॉल को 25 जुलाई 2014 को लागू किया गया था, ठीक है। और आपको बता दूं कि आई ए ई ए प्रोटोकॉल अनुसमर्थन परमाणु आपूर्तिकर्ता समूह से यूरेनियम खरीदने का विशेष अधिकार भी नहीं देता है, इसलिए आपका तीसरा कथन भी बिल्कुल गलत है। और दूसरा इसलिए गलत है क्योंकि सैनिक परमाणु अधिष्ठान आई ए ई ए के निरीक्षण के अधीन नहीं आते हैं, ठीक है। और चौथा इसलिए डी इसलिए गलत है कि देश स्वतः एन एस जी के सदस्य नहीं बनते हैं, ठीक है। तो इसमें पहला ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा, यानी कि ए ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। चलिए अगला क्वेश्चन है आपके सामने 34, क्या कह रहा है? निम्नलिखित देशों पर आपको विचार करना है। ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, चीन, भारत, जापान, यूएसए। उपयुक्त में से कौन-कौन आसियान यानी कि ए एस ई ए एन के मुक्त व्यापार भागीदारों में शामिल हैं? बताइए कुछ, कौन-कौन शामिल हैं इसमें? तो इसमें आप देखेंगे एक तो ऑस्ट्रेलिया बिल्कुल क्या है, ऑस्ट्रेलिया आपका शामिल है, चीन भी शामिल है, भारत भी शामिल है इसमें, और आप देखेंगे इसमें आपका जापान भी शामिल है। यूएसए और कनाडा इसमें शामिल नहीं है, ठीक है, ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। आसियान के बारे में बात करें तो association of South East ASEAN Asian Nations कहते हैं इसे, और इसकी स्थापना 8 अगस्त 1967 में बैंकॉक थाईलैंड में हुई थी, और इसका हेडक्वार्टर आपको जकार्ता इंडोनेशिया में देखने को मिलेगा, मुख्यालय जकार्ता इंडोनेशिया में देखने को मिलेगा आपको, ये आप लोग याद रखिएगा। और आसियान सदस्य देशों के बीच आसियान मुक्त व्यापार क्षेत्र, जिसे आप लोग ए एफ टी ए भी कहते हैं, और इसके अलावा क्षेत्रीय व्यापार ब्लॉक ने एशिया प्रशांत क्षेत्र की कुछ प्रमुख अर्थव्यवस्थाओं को शामिल किया है। इसमें ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, समझ रहे हैं, चीन, भारत, एफ टी ए भारत में।
इसमें अगर आप सदस्यों की बात करें आसियान की, किसकी? आसियान की, तो इसमें आपका ब्रुनेई शामिल है, कंबोडिया भी शामिल है, इंडोनेशिया भी शामिल है, Laos, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thailand और वियतनाम भी इसमें शामिल है। ठीक है, इसमें 10 मेंबर हैं आपके। तो इसमें आप लोग क्या लगाएंगे? 1 3 4 5, यानी कि सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 35, जलवायु अनुकूली कृषि के लिए वैश्विक सहबंध global alliance for climate smart agriculture के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सी कथन सही है? Global alliance for climate smart agriculture 2015 में पेरिस में हुए जलवायु शिखर सम्मेलन का एक परिणाम है। और दूसरा कह रहा है कि global alliance for climate smart agriculture में सदस्यता से कोई बंधनकारी दायित्व उत्पन्न नहीं होता है। और तीसरा कह रहा है कि global alliance for climate smart agriculture के निर्माण में भारत की साधक भूमिका थी। नीचे दिए गए कोड का प्रयोग करके आपको सही उत्तर चुन लेना है। क्या करना है? सही उत्तर चुनना है। तो इसमें याद रखिए आप लोग क्या याद रख सकते हो। इसमें आपका दूसरा कथन बिल्कुल सही होगा। क्या होगा? दूसरा कथन बिल्कुल सही होगा, पहला और तीसरा बिल्कुल गलत होगा। क्यों गलत होगा? क्योंकि जलवायु स्मार्ट कृषि की अवधारणा मूल रूप से एफ ए ओ, एक संगठन आप लोग देखते हैं ना, एफ ए ओ, जिसे आप लोग क्या कहते हैं, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन। और आप सभी को मालूम होगा कि इसकी स्थापना 16 अक्टूबर 1945 में हुई थी। इसका हेडक्वार्टर, इसका मुख्यालय रोम इटली में देखने को मिलेगा, इसी की बात कर रहा हूँ। तो एफ ए ओ द्वारा विकसित की गई थी और आधिकारिक तौर पर 2010 में कृषि खाद्य सुरक्षा जलवायु परिवर्तन पर हैग सम्मेलन में स्मार्ट कृषि पेपर के माध्यम से प्रस्तुत किया गया था। ये आप लोग जरूर याद रखिए। और 2014 में इस मुद्दे के साथ एक गठबंधन स्थापित किया गया था और जलवायु स्मार्ट कृषि के लिए वैश्विक गठबंधन इसे आप लोग कहते हैं। ठीक है, इसलिए आपका पहला गलत है। क्या है? पहला गलत है। और इसमें आपका भारत सिर्फ एक हस्ताक्षर करता है, इसलिए आपका तीसरा भी गलत है। साधक की भूमिका में बिल्कुल नहीं रहा है भारत। तो इसमें आप लोग क्या लगाओगे? केवल दूसरा कथन सही था, केवल दो।
अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 36, निम्नलिखित में से कौन से भारत सरकार का के डिजिटल इंडिया योजना का के उद्देश्य हैं? का के उद्देश्य हैं, बताइए का के उद्देश्य हैं। पहला ऑप्शन इसमें आपसे क्या पूछ रहा है, भारत की अपनी इंटरनेट कंपनियों का गठन जैसा कि चीन ने किया है। दूसरा कह रहा है यह एक, एक नीतिगत ढांचे की स्थापना जिसे, जिससे बड़े आंकड़े एकत्रित करने वाली सम, समुद्र पारीय बहुराष्ट्रीय कंपनियों को प्रोत्साहन किया जा सके कि वे हमारी राष्ट्रीय भौगोलिक सीमाओं के अंदर अपने बड़े डेटा केंद्रों की स्थापना करें। और तीसरा कह रहा है हमारे अनेक गांवों को इंटरनेट से जोड़ना और हमारे बहुत से विद्यालयों और सार्वजनिक स्थलों या प्रमुख पर्यटक केंद्रों में वाईफाई लाना। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके आपको सही उत्तर चुनना है। इसमें क्या करना है, सही उत्तर चुनना है। तो याद रखिए केवल इसमें तीसरा ही सही है, पहला और दूसरा बिल्कुल गलत है इसमें। और डिजिटल इंडिया कार्यक्रम आप देखेंगे कि ये कब आया था, ये आपका 2015 में लॉन्च किया गया था। 2015 में ministry of electronics and information technology द्वारा इसे जारी किया गया था। ठीक है, हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब से बने हुए हैं तो इस तरह के कई कार्यक्रम लाए हुए हैं। और डिजिटल इंडिया कार्यक्रम तीन प्रमुख दृष्टि से एक तरह पर तीन प्रमुख उद्देश्यों पर टिका हुआ है। एक तो प्रत्येक नागरिक के लिए एक प्रमुख उपयोगिता के रूप में डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर मांग पर शासन सेवाएं, नागरिक का डिजिटल सशक्तिकरण करना, यही इसका एक तरह से उद्देश्य है। इसमें केवल आपका तीसरा कथन सही है, यानी कि बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। ठीक है कि नहीं है ठीक। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने सैंतीस, निम्नलिखित युग्मों पर आपको विचार करना है। कभी-कभी समाचारों में उल्लिखित शहर हो गए और ये देश हो गए, ये शहर किस देश में है, इनका पूछने का मतलब यही है। Aleppo Syria, Kirkuk Yemen, Mosul फिलिस्तीन, मज़ार ए शरीफ अफगानिस्तान। उपयुक्त युग्मों में से सही सम्मिलित कौन सा है, बताइए कुछ अगर पता हो तो। तो इसमें आप देखेंगे कि एक तो आपका क्या है, एक तो आप देखेंगे इसमें आपका पहला कथन बिल्कुल सही है, अलेप्पो आपका सीरिया में है, और एक आप देखेंगे मज़ार ए शरीफ आपकी अफगानिस्तान में है, यानी कि इसमें बी ऑप्शन होगा। अब आपके दिमाग में होगा कि किरकुक कहाँ है और मौसूल कहाँ है, तो आपको बता दूं कि किरकुक आपका इराक में देखने को मिलेगा और मौसूल आपका ये भी इराक में ही देखने को मिलेगा। अलेप्पो आपका सीरिया, किरकुक आपका इराक, मौसूल भी आपका, मौसूल भी आपका इराक में, मज़ार ए शरीफ आपकी अफगानिस्तान में देखने को मिलेगी। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन हमारे सामने है अड़तीस, भारत शासन अधिनियम 1935 के द्वारा स्थापित संघ में अवशिष्ट शक्तियां किसी दी गई थी। और आप सभी जानते हैं कि हमारे संविधान पर सबसे ज़्यादा अगर छाप किसी की देखी गई है तो भारत शासन अधिनियम 1935 की देखी गई है। तो इसमें ये ऑप्शन कह रहा है संघीय विधानमंडल को, बी कह रहा है गवर्नर जनरल को, सी कह रहा है प्रांतीय विधानमंडल को और डी कह रहा है प्रांतीय राज्यपालों को। तो इसमें क्या करोगे, कुछ है आपके पास ऑप्शन? तो इसमें आप देखें कि गवर्नर जनरल को, किसे? गवर्नर जनरल को, जो भी अवशिष्ट विधायी शक्तियां थीं ये गवर्नर जनरल को दी गई थी भारत सरकार अधिनियम 1935 के अधीन के अधिनियम के तहत। ठीक है, चलिए अगला उनतालीस क्वेश्चन है आपके सामने। निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। क्या करोगे? विचार ही करोगे। क्या पूछ रहा है? पहला कथन इसमें कह रहा है आपसे, विधानसभा का की अध्यक्ष यदि विधानसभा की सदस्य नहीं रहता या रहती तो अपना पद रिक्त कर देगा या देगी। दूसरा कह रहा है जब भी कभी विधानसभा का विघटन किया जाता है तो अध्यक्ष अपने पद को तुरंत रिक्त कर देता है या देगी। उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है? कर देगा या देगी, क्योंकि आप देखते हैं कि यानी कि विधानसभा अध्यक्ष कोई महिला भी हो सकती है, कोई पुरुष भी हो सकता है, उसी हिसाब से काकी लगा हुआ है। तो इसमें आप देखेंगे पहला ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, लेकिन दूसरा आपका बिल्कुल गलत होगा। क्या होगा? बिल्कुल गलत होगा। आमतौर पर आप देखते हैं कि विधानसभा के जीवन के दौरान ही अध्यक्ष पद पर बना रहता है, हालांकि वह निम्नलिखित मामलों में अपना पद पहले भी खाली कर सकता है। यदि वह विधानसभा का सदस्य बनना बंद कर देता है तब भी उसे विधानसभा अध्यक्ष से एक तरह से हटना होगा। वह डिप्टी स्पीकर को लिखकर एक तरह से यानी कि उपाध्यक्ष को लिखकर अपना इस्तीफा भी दे सकता है। उसे विधानसभा के सभी तत्कालीन सदस्यों के बहुमत से उसे हटाया भी जा सकता है। लेकिन आपको याद होना चाहिए कि ऐसा संकल्प चौदह दिन की अग्रिम सूचना देकर ही पेश किया जा सकता है। और दूसरा इसलिए गलत है क्योंकि अपने जो अध्यक्ष होता है ये अपने चुनाव की तारीख से विधानसभा की पहली बैठक के विघटन के ठीक पहले तक पद धारण किए रहता है। जब दूसरी जो आपकी विधानसभा का गठन होगा उसकी जब तक बैठक नहीं होती है तब तक वो बना रहेगा। ठीक है, तो याद रखिए विधानसभा के भंग होने पर अध्यक्ष का सदस्य नहीं रहता है, लेकिन वो अपने पद खाली नहीं करता है। जिस तरह से आप लोग लोकसभा में देखते हैं, लोग लोकसभा अध्यक्ष उपाध्यक्ष, उसी तरह आप राज्यों में भी देखते हैं विधानसभा में विधान विधानसभा अध्यक्ष, विधानसभा उपाध्यक्ष, वही काम एक तरह से रहते हैं उसके। तो इसमें आपका ये ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा उनतालीस में। क्वेश्चन है हमारे सामने चालीस, विधि और स्वाधीनता के बीच सबसे उपयुक्त संबंध को निम्नलिखित में से कौन प्रतिबिंबित करता है?
विधि और स्वाधीनता के बीच सबसे उपयुक्त संबंध को निम्नलिखित में से कौन प्रतिबिंबित करता है? ए ऑप्शन कह रहा है यदि विधि विधियाँ अधिक होती हैं तो स्वाधीनता कम होती है। बी कह रहा है यदि विधि नहीं है तो स्वाधीनता भी नहीं है। और सी कह रहा है यदि स्वाधीनता है तो विधि निर्माण जनता को करना होगा। और डी कह रहा है यदि विधि परिवर्तन बार बार होता है तो वह स्वाधीनता के लिए खतरा है। तो बताइए इसमें क्या लगाओगे? इसमें आपका बी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। क्या रहेगा? बी ऑप्शन बिल्कुल सही लग रहेगा। यदि विधि नहीं है तो स्वाधीनता भी नहीं है। जॉन लॉक आप लोगों ने सुना है, इनका एक बयान है, ये सब ये लोकप्रिय है एक तरह से इनका बयान। सिविल गवर्नमेंट के दूसरे ग्रंथ में इन्होंने लिखा था कि जहां कोई कानून नहीं है वहां कोई स्वतंत्रता भी नहीं है, अठारह सौ उनहत्तर में, ठीक है, माफ करिए अठारह सौ नवासी में। तो इसमें आपका बी ऑप्शन लगाओगे आप लोग। क्वेश्चन हमारे सामने इकतालीस, निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। क्या करोगे? विचार ही करोगे। इसमें पहला कथन आपसे कह रहा है, क्या कह रहा है पहला कथन? किसी राज्य के राज्यपाल के विरुद्ध उसकी पदावधि के दौरान किसी न्यायालय में कोई दांडिक कार्रवाई संस्थित नहीं की जा जाएगी। और दूसरा कह रहे किसी राज्य के राज्यपाल की परिलब्धियों और भत्ते उनकी पदावधि के दौरान कम नहीं किए जाएंगे। उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है? याद रखिए इसमें दोनों कथन आपके बिल्कुल सही है। अगर आप लोगों ने पॉलिटी में थोड़ा भी बहुत ध्यान दिया होगा तो आप लोगों को एक तरह से मालूम ही होगा। और अनुच्छेद तीन सौ इकसठ में आप सभी जानते हैं, किसमें? आर्टिकल तीन सौ इकसठ में राष्ट्रपति हो या फिर राज्यपाल हो, इन्हें संरक्षण मिला हुआ है। राष्ट्रपति या किसी राज्य के राज्यपाल के खिलाफ उनके कार्यकाल के दौरान किसी भी अदालत में कोई भी आपराधिक कार्रवाई शुरू या फिर जारी नहीं रखी जाएगी। और अनुच्छेद एक सौ अंठावन में राज्यपाल कार्यालय की शर्तें भी है, राज्यपाल के परिलक्षित यानी और भत्तों को उनके कार्यकाल के दौरान कम नहीं किया जा सकता है। तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। आपने देखा होगा कि बजट दो हज़ार सत्रह अठारह में राज्यपाल के वेतन में कुछ वृद्धि की गई थी, इसलिए चर्चा में बना हुआ था, इसलिए आप देख रहे हैं कि इसलिए आपके क्वेश्चंस पेपर में भी पूछ लिया गया है। और आपसे पहले भी बोला है कि जब इस तरह का कोई टॉपिक चर्चा में रहता है तो उनसे क्वेश्चंस पूछे जाने की संभावना बढ़ जाती है।
चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने बयालीस, सुप्रसिद्ध चित्त बनी ठनी किस शैली का है? बूंदी शैली, जयपुर शैली, कांगड़ा शैली, किशनगढ़ शैली। तो मुझे लगता है कि आंख बंद करके ही भी अपन इसका आंसर लगा सकते हैं, बड़ा सरल है, किशनगढ़ शैली का। ठीक है, तो इसमें आपका डी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। आर्ट एंड कल्चर में आप लोग विस्तार से पढ़ते भी हैं इनके बारे में, और अपनी संस्कृति को पढ़ना भी चाहिए, मेरा तो मानना है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने तैंतालीस, कभी-कभी समाचारों में उल्लिखित terminal high altitude area defence, यानी कि जिसे आप लोग टी एच ए ए डी कहते हैं, ये क्या है आखिर? ए कह रहा है इजराइल की एक रडार प्रणाली, बी कह रहा है भारत का घरेलू मिसाइल प्रतिरोधी कार्यक्रम, सी कह रहा है अमेरिकी मिसाइल प्रतिरोधी प्रणाली, और डी कह रहा है जापान और दक्षिण कोरिया के बीच एक रक्षा सहयोग। तो याद रखिए अमेरिकी मिसाइल प्रौद्योगिकी प्रतिरोधी प्रणाली है, अमेरिका मिसाइल प्रतिरोधी प्रणाली है। सी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। क्या रहेगा? सी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। इसे आप लोग क्या कहते हैं? थाड़ भी कहते हैं। इसे उन्नीस सौ इक्यानवे की खाड़ी युद्ध के दौरान विकसित किया गया था। इसमें आपका सी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्या पूछ रहा है अगला क्वेश्चन? भारत के सांस्कृतिक इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। क्या करना है? विचार करना है। इसमें पहला ऑप्शन आपसे कह रहा है, क्या कह रहा है पहला ऑप्शन? त्यागराज की अधिकांश कृतियां भगवान कृष्ण की स्तुति के भक्ति गीत हैं। और दूसरा कह रहा है त्यागराज ने अनेक नए रागों का सृजन किया। और तीसरा कह रहा है अन्ना अन्नमचाई मचारे और प्रयागराज समकालीन थे। और अन्नमचार्य कीर्तन भगवान वेंकटेश्वर की स्तुति के भक्ति गीत हैं। और इन सभी चारों कथनों में से आपको सही कथन चुनना है। क्या करना है? सही कथन आपको चुनना है। तो एक आप देखेंगे दूसरा आपका इसमें बिल्कुल सही होगा और एक आपका चार सही होगा। पहला और तीसरा आपका गलत है, पहला और तीसरा इसमें गलत है। अब आपके दिमाग में भी क्वेश्चंस आने लगा हुआ कि आखिर गलत क्यों है, क्योंकि आप देखेंगे पंद्रहवीं शताब्दी के कि एक सिंधु, एक तरह से आप देखेंगे हिंदू संत थे। कौन? अन्नमाचार्य। और विष्णु के एक रूप भगवान वेंकटेश्वर की स्थिति में संगीत संगीतम नामक गीतों की रचना करने वाले सबसे बड़े पहले भा-, ज्ञात भारतीय संगीतकार भी रहे हैं। किनकी? वेंकटेश्वर भगवान की। और अगर हम लोग इन दोनों के समकालीन की बात करें, प्रयागराज और ए अन्नमाचार्य, तो आप देखेंगे कि इनका जन्म होता है प्रयागराज का चौदह मई, चौदह मई उन्नीस सौ सड़सठ को। कहाँ? तमिलनाडु के तंजावुर जिले की थिरुवयाऊ गांव में। जबकि अब अगर अन्नमाचार्य की बात करें तो इनका आप लोग जन्म देखेंगे 22 मई 1908 को होता है, माफ करिए 22 मई 1408 को। 1908 तो ज़्यादा नहीं हो जाता है कुछ, तो इसलिए आप देखेंगे ये दोनों समकालीन कहाँ हैं। अन्नमाचार्य आप देखेंगे पहले जन्म ले चुके थे और प्रयागराज बाद के आए, ठीक है। तो इसमें आप लोग देखेंगे एक और तीन गलत था और दो और चार बिल्कुल सही था, यानी कि बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। क्वेश्चन है हमारे सामने 45, निम्नलिखित में से किनको विधि के शासन के प्रमुख लक्षणों के रूप में माना जाएगा? शक्ति का परिसीमन, विधि के समक्ष समता, सरकार के प्रति जनदायित्व, उत्तरदायित्व और चार कह रहा है स्वतंत्रता और नागरिक अधिकार। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके आपको सही उत्तर चुनना है। क्या करना है? सही उत्तर आपको चुनना है। कैसे चुनोगे सही? तो इसमें आप देखेंगे एक तो आपका पहला बिल्कुल सही कह रहा है, दूसरा भी बिल्कुल सही है और एक चार भी बिल्कुल सही है, लेकिन तीसरा आपका गलत है। कानून कानून के शासन में अगर बात करें तो इसमें आप देखेंगे मनमानी शक्ति का अभाव देखने को मिलेगा, कानून के समक्ष समानता की बात की गई है, व्यक्तिगत अधिकारों की प्रधानता की बात की गई है, लेकिन तीसरा गलत है क्योंकि ऐसा होना सरकार और लोगों के प्रति उत्तरदायी होना चाहिए ना कि लोगों के लिए सोचे, लोगों के लिए काम करे सरकार। इसीलिए तो आप लोग चुनते हैं। ये अलग बात है कि आपके लिए कितना करते हैं और आप अपने लिए कि-, कितना करते हैं, ये ज़मीन आसमान का फ़र्क आपको दिखाई देगा। तो इसमें आप सी ऑप्शन लगाएंगे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 46, निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन वैध मुद्रा लीगल टेंडर मनी के अर्थ को सही वर्णित करता है? सही एक तरह से इसकी परिभाषा बताता है।
इसमें पहला ऑप्शन क्या कह रहा है, न्यायालय में विधि के मामलों के लिए फीस के चुकाने में जो मुद्रा दी जाती है। बी कह रहा है वह मुद्रा जो कोई अन्य दाता अपने दावों के निपटान में स्वीकार करने के लिए बाध्य होता है। और सी कह रहा है चेक ड्राफ्ट विनिमय विनियम या बिलों आदि के रूप में बैंक मुद्रा। और डी कह रहा है किसी देश में चलन में धातु मुद्रा। तो इसमें आप देखेंगे क्या होगा, बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा, वह मुद्रा जो ऋणदाता अपने दावों के निपटान में निपटाने में स्वीकार करने के लिए बाध्य होता है। कानूनी निविदा कानून द्वारा मान्यता प्राप्त भुगतान का कोई भी आधिकारिक माध्यम जिसका उपयोग सार्वजनिक या निजी ऋण को समाप्त करने या वित्तीय दायित्व को पूरा करने के लिए किया जा सकता है, इसे आप लोग राष्ट्रीय मुद्रा कानूनी निविदा भी कहते हैं। तो इसमें आपका बी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। क्या लगाओगे? बी ऑप्शन, यानी कि गोला में क्या भरोगे, क्योंकि आपका पेपर ऑफलाइन होता है ना, तो आजकल गोले भी बड़े ध्यान, जब भी आंसर शीट को भरते हैं तो बड़ा ध्यान दिया करिएगा, क्योंकि एक बार अगर गलती हो जाती है तो उसे सुधारने का कोई विकल्प आपके पास बचता नहीं है। तो मैं तो कहता हूँ बड़े सावधान होकर देख देख कर भरा करिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने सैंतालीस, क्या कह रहा है, यदि सरकार द्वारा कोई वस्तु जनता को निःशुल्क उपलब्ध कराई जाती है तो विकल्प लागत शून्य होती है, विकल्प लागत की उपेक्षा की जाती है, विकल्प लागत को उत्पाद के उपभोक्ता से कर देने वाली जनता को अंगीकृत अंतरित कर दिया जाता है, विकल्प लागत को उत्पाद के उपभोक्ता से शासन को अंतरिम किया कर दिया जाता है। इन चार में से आपको एक ऑप्शन चुनना है। क्या करना है? चार ऑप्शन में से एक ऑप्शन चुनना है। कैसे चुनोगे? तो याद रखिए सी बिल्कुल सही रहेगा, विकल्प लागत को उत्पाद के उपभोक्ता से कर देने वाली जनता को अंतरित कर दिया जाता है। देखिए एक बात हमेशा याद रखिए, आपको कोई भी सरकार अगर फ्री का उपलब्ध कराती है तो कोई आप पर एहसान नहीं कर रही है, आपसे टैक्स ले रही है। और कई लोगों के आपके सवाल आते रहते हैं कि क्या सब कोई भारत में जो भी रह रहा है, गरीब से गरीब और अमीर से अमीर, क्या वो टैक्स देता है? तो आपको बता दूं कि इनडायरेक्ट टैक्स हर कोई देता है। मेरा कहने का मतलब ये है कि आप लोग साबुन तो खरीदते होंगे, आप लोग आटा तो खरीदते होंगे, चलिए आटा भी नहीं खरीदते हैं, आप लोग चीनी खरीदते हैं, गुड़ खरीदते हैं, तेल खरीदते हैं, मिर्च पाउडर खरीदते हैं, चलिए ये भी नहीं खरीदते हैं। मुझे लगता है कि मोबाइल तो सबके पास होगा आजकल, टेक्नोलॉजी की दुनिया चल रही है तो मोबाइल का जो आप लोग बोल आते हैं ना, ऊपर डिब्बा रहता है जिसमें पैक रहता है, उसमें एक पर्ची निकलती है, उस पर आप लोग देखिएगा उसमें क्या लिखा हुआ है, इंक्लूसिव ऑल टैक्सेस, यानी कि सभी टैक्सों को शामिल किया गया है, तब आपके पास आपका इसमें भुगतान भी आप लोगों ने किया हुआ है। और आप लोग साबुन लेते हैं तो मुझे लगता है उस पर भी आप देखते हैं कि टैक्स लिखा रहता है, उसमें आप लोग देते भी हैं। तो भारत का कोई भी अमीर से अमीर हो चाहे गरीब से गरीब हो, सब देते हैं टैक्स। और आपकी ही टैक्स से आप देखते हैं सरकारें चलती हैं, कोई वो कोई भी नेता कोई मेहनत करके कहीं आप देखते हैं ना हल नहीं चला रहा होता, ना ही आप देखते हैं तसला डाल रहा होता है, तो आपके ही टैक्स से मज़े कर रहे होते हैं। सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। एक समय आप सभी देखते थे कि एक पाँच रुपये का साबुन बहुत बड़ा आता था, अब आप देखते हैं कि घड़ी साबुन वही छोटा आने लगा। या फिर आप लोगों ने पार्ले जी देखा होगा, आज जो पाँच रुपये का आ रहा है वो एक समय आप देखते थे रोज दो रुपये का आता था, और आज वही देख रहे हैं कि टैक्स बढ़ता जा रहा है, उसका वजन थोड़ी बढ़ा है कुछ, तो यही देख रहे हैं। चलिए खैर छोड़िए, इसमें आप लोग काफ़ी समझदार हैं। क्वेश्चन है हमारे सामने अड़तालीस, निरपेक्ष तथा प्रति व्यक्ति वास्तविक जीएनपी की वृद्धि आर्थिक विकास की ऊंची दर का संकेत नहीं करती है। यदि ए कह रहा है औद्योगिक उत्पादन कृषि उत्पादन के साथ साथ बढ़ने में विफल रहा है, रह जाता है। बी कह रहा है कृषि उत्पादन औद्योगिक उत्पादन के साथ साथ बढ़ने में विफल रह जाता है। और सी कह रहा है निर्धनता और बेरोजगारी में वृद्धि होती है। और डी कह रहा है निर्यातों की अपेक्षा आयात, आयात तेजी से होता है, तेजी से बढ़ते हैं। बताइए इसमें क्या लगाओगे तुम? तो इसमें आप देखेंगे सी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। क्या रहेगा? सी ऑप्शन, निर्धनता और बेरोजगारी में वृद्धि आपको देखने को मिलेगी। आर्थिक विकास अनिवार्य रूप से आर्थिक विकास को नहीं दर्शाता है, जो केवल बढ़ी हुई आय के बजाय जनसंख्या की भलाई का प्रतिनिधित्व करने का एक समग्र अवधारणा है। ये आप सभी को मालूम होना चाहिए। बेरोजगारी, ये तो मुझे लगता है कि इस समय आप लोग काफ़ी देख रहे होंगे कि नहीं देखते हो, कि आंखें बंद कर लेते हो, क्या कहते हो? जीएनपी इसे क्या कहते हैं आप लोग? सकल राष्ट्रीय उत्पाद, जीएनपी। इनका भी एक सामान्य जानकारी दे देते हैं क्योंकि कई बार आपसे क्वेश्चन से पूछ लेता है। तीन शब्द आप लोग सुनते होंगे, एक तो आप लोग जीडीपी सुनते हैं, एक आप जीएनपी सुनते हैं, एक आप लोगों ने एनएनपी सुना होगा। और मुझे लगता है कि इतिहास आप लोग माफ़ करिए अगर आप लोगों ने इकोनॉमी पढ़ी होगी, अर्थव्यवस्था पढ़ी होगी, तो आप लोगों ने जरूर इसे देखा भी होगा। जीडीपी की अगर बात करें हम लोग तो देश की आर्थिक स्थिति को समझने के लिए आप सभी जानते हैं कि जीडीपी का इस्तेमाल बहुत अच्छे से किया जाता है। और जीडीपी का इस्तेमाल सबसे पहले अमेरिका के एक अर्थशास्त्री थे साइमन, इन्होंने 1935 से 44 के बीच किया था। और जीडीपी भाषा में की बात करें अगर हम लोग जीडीपी की, जिसे आप लोग सकल घरेलू उत्पाद करते हैं, इसे इस तरह से आप लोग समझ सकते हैं, किसी भी देश में उत्पादित वस्तु और सेवा का बाजार में कितना मूल्य है, उस वस्तु का मूल्य अधिक होने पर देश के अंदर विदेशी मुद्रा अधिक आएगी और जिससे देश का विकास होगा। यदि देश में उत्पादित होने वाली वस्तु और सेवा के मूल्य कम है तो उस देश में आप देखेंगे आर्थिक स्थिति सही नहीं होगी। और भारत में इसके इस्तेमाल उत्पादन बढ़ाने घटाने के औसत के आधार पर किया जाता है। तो किसी भी देश में उत्पादित वस्तु और सेवाओं के बाजार मूल्य को एक तरह से आप लोग जीडीपी कह देते हैं, जिसे आप लोग ग्रोस डोमेस्टिक प्रोडक्ट भी कहते हैं, सकल सकल घरेलू उत्पाद। और वहीं अगर हम लोग जीएनपी की बात करें तो इसे आप लोग सकल राष्ट्रीय उत्पाद भी कहते हैं। और इसमें देखेंगे किसी भी देश में एक निश्चित समय में एक वित्त वर्ष में देश के नागरिकों द्वारा उत्पादित वस्तुओं और सेवाओं के अंतिम मौद्रिक मूल्य को आप लोग सकल राष्ट्रीय उत्पाद यानी कि जीएनपी कहते हैं। और जीएनपी के अंतर्गत आप देखेंगे यदि कोई भारतीय व्यक्ति किसी अन्य देश में रहकर व्यापार कर रहा है या जॉब कर रहा है, जिसके बाद वह अपने लाभ को भारत में भेजता है, तो उसे इस लाभ को जीएनपी में जोड़ा जाता है। और इसके विपरीत आप देखेंगे तो जो विदेशी कंपनियाँ हैं या विदेशी कोई व्यक्ति है जो भारत में व्यापार कर रहा है या नौकरी कर रहा है, वो अपने लाभ लाभ को क्या करेगा, भारत से अपने देश भेजेगा, तो उसे इसमें से जीएनपी में से घटा देते हैं। हमारे देश के जो बाहर व्यापार या नौकरी कर रहे हैं उनकी जो भी आय होती है वो जो भेजते हैं उसे जोड़ देते हैं, और हमारे देश में जो आय मतलब एक तरह से नौकरी कर रहे हैं, व्यापार कर रहे हैं, तो एक तरह से उनके लाभ को हम लोग इसमें से घटा देते हैं। ये आप लोग याद रखिए। इसे आप लोग ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट भी कहते हैं, राष्ट्रीय सकल राष्ट्रीय उत्पाद। एक आपका आता है एनएनपी, एनएनपी, और इसे आप लोग जीएनपी से लागत के मूल्य में होने वाले मूल्य ह्रास को हटाने के बाद जो शेष बचता है उसे आप लोग शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद कह देते हैं, यानी इसी इसे आप लोग एनएनपी भी कह देते हैं। देखिए आप लोग देखिए कि जो मशीनें लगी हुई हैं और आप सोचिए उनमें कुछ ह्रास तो होगा, कुछ गड़बड़ होगी, तो उसमें देखिए जो भी उसका मूल्य रहता है उस ह्रास का, उसे आप लोग अगर जे जी एन पी में से घटा देंगे तो जो शुद्ध बचता है उसे आप लोग शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद कह देते हैं, एन एन पी कह देते हैं। ठीक है, जरूर इसे याद रखिए।
आप सभी जानते हैं कि कोई उत्पादन करते हैं तो मशीन या यंत्र खरीदते भी तो हैं, उनमें भी तो नुकसान होता है, तो उन्हीं की बात कर रहे हैं। इसे एक उदाहरण के रूप में भी आप लोग समझ लीजिए। यदि किसी यंत्र मशीन की कीमत पाँच हज़ार रुपये है और एक वर्ष के बाद उसकी कीमत चार हज़ार रुपये रह जाती है, तो आप देखिए किसका कितना नुकसान हुआ है, एक हज़ार रुपये का। और इस एक हज़ार को आप लोग उसमें से घटा देंगे और जो आपका बचेगा उसे आप लोग एन एन पी कह देते हैं, यानी कि जिसे क्या कह देते हैं, शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद भी कह देते हैं। तो इसमें आपका सी ऑप्शन आप लोगों ने लगाया भी होगा मुझे लगता है। नेट नेशनल प्रोडक्ट भी कहते हैं आप लोग एन एन पी को। चलिए खैर छोड़िए, चलिए अगले क्वेश्चन हमारे सामने उनचास क्या कह रहा है, निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। एक संकल्पना के रूप में मानव पूंजी निर्माण की बेहतर व्याख्या उस प्रक्रिया के रूप में की जाती है जिसके द्वारा किसी देश के व्यक्ति अधिक पूंजी का संचयन कर पाते हैं। और दूसरा कह रहा है देश के लोगों के ज्ञान, कौशल स्तर और स्तरों और क्षमताओं में वृद्धि हो पाती है। और तीसरा कह रहा है गोचर धन का संचय हो पाता है। और चार कह रहा है अगोचर धन का संचय हो पाता है। इन चारों कथनों में से आपको सही कथन चुनना है। क्या करना है, सही कथन चुनना है। कैसे चुनोगे सही कथन? तो इसमें आप लोग पढ़ेंगे तो आप लोग समझेंगे कि इसमें एक तो आपका दूसरा कथन बिल्कुल सही है और एक आप देखेंगे चार कथन बिल्कुल सही है। पहला और तीसरा बिल्कुल आपका गलत देखने को मिलेगा। क्या देखने को मिलेगा? गलत देखने को मिलेगा। अब आप लोग कहेंगे कि गलत क्यों है, तो आपको बता दूं कि यदि भौतिक पूंजी का प्रतिनिधित्व करने वाला सकल पूंजी निर्माण है जीसीएफ, पढ़े हो कि नहीं पढ़े जीसीएफ? जीसीएफ इसमें दूसरा और चार कथन आपका बिल्कुल सही है। और तीसरा इसलिए आप देखेंगे क्योंकि मूर्त पूंजी भी जीसीएफ है, इसमें बड़े पैमाने पर आप देखेंगे अवसंरचना घटक शामिल होते हैं आपके, समझ रहे हैं। तो इसमें आप देखेंगे। और किसी राष्ट्र की अमूर्त संपत्ति में अगर बात करें तो कुशल जनसंख्या, मानव संसाधन आधार, संस्कृति, कला, इन सबको शामिल किया जाता है। तो ये भी याद रखिएगा, इसमें पहला और तीसरा और पहला गलत है बिल्कुल, यानी कि सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा, दो और चार।
मानव पूंजी आप देखिए कि हमारे देश में अभी आप सभी जानते हैं कार्यशील जनसंख्या कुछ ज़्यादा ही देखने को मिलेगी, काम करने वाली युवा जनसंख्या सबसे ज़्यादा। लेकिन याद रखिए इसे मानव पूंजी में अगर जो देश बदल देता है वही इसका लाभ उठा सकता है। आप सोचिए कि आप देखिए कि किसी घर में अगर चार से पाँच बेटे हैं और आप सोचिए कि अगर उन्हें शिक्षा नहीं दी जाती, उन्हें स्वास्थ्य व्यवस्था नहीं उपलब्ध कराई जा सकती है, तो आप सभी जानते हैं कि वही सौ से दो सौ चार सौ रुपये में दिन का काम करते रहेंगे, एक मजदूरी करते रहेंगे। और आप सभी जानते हैं कि अगर उन चार पाँच बेटों को अगर बेहतर शिक्षा उपलब्ध कराई जाए, स्वास्थ्य व्यवस्था उपलब्ध कराई जाए, रोजगार के अवसर दिए जाए, तो आप देखते हैं कोई डॉक्टर बन जाए या कोई इंजीनियर, कोई और किसी फील्ड में जाएगा, तो आप देखेंगे कि उनकी आय भी बढ़ेगा, देश की तरक्की में भी अपना योगदान देंगे और अपने परिवार की आर्थिक स्थिति भी सुधारेंगे। लेकिन आप देखते हैं कि हमारे देश में इस तरह की कोई सुविधा ज़्यादा देखने को नहीं मिलती, इसीलिए हम लोगों ने इस जनसंख्या का फ़ायदा भी नहीं उठा पा रहे हैं, क्योंकि आप देख रहे हैं कि कार्यशील जनसंख्या हमारे पास बहुत सारी है, लेकिन फिर भी हम उनका फ़ायदा नहीं उठा पाए। इसमें आप लोग सी ऑप्शन लगा देना, ठीक। क्वेश्चन है हमारे सामने पचास, उच्च बचत वाली अर्थव्यवस्था होते हुए भी किस कारण पूंजी निर्माण महत्वपूर्ण उत्पादन वृद्धि में परिमाणित नहीं हो पाता? कमजोर प्रशासन तंत्र, बी कह रहा है निरक्षरता, सी कह रहा है उच्च जनसंख्या घनत्व और डी कह रहा है उच्च पूंजी उत्पाद अनुपात। तो बताइए इसमें क्या लगाओगे, कुछ लगाओगे भी कि छोड़ दोगे? तो इसमें आप याद रखना उच्च पूंजी उत्पाद अनुपात, यानी कि डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। क्या लगाओगे? डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा, सी ओ आर, डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही। चलिए अगला क्वेश्चन है आपका इक्यावन, और आप सभी को मालूम होगा कि इतिहास से जुड़ा हुआ है। संथाल विद्रोह के बारे में तो पढ़े होगे कि नहीं पढ़े? और नहीं पढ़े हो तो पढ़ लेना थोड़ा बहुत। इसमें पहला क्या कह रहा है, संताल संथाल विद्रोह के शांत हो जाने के बाद औपनिवेशिक शासन द्वारा कौन से उपाय किए या किया गया है किए गए? संथाल परगना नामक राज्य क्षेत्रों का सृजन किया गया। और दूसरा कह रहा है किसी संथाल का गैर संथाल को भूमि अंतरण करना गैर कानूनी हो गया। नीचे दी गए कूट का प्रयोग करके सही आंसर चुनना है। तो इसमें याद रखिए आपके दोनों कथन बिल्कुल सही है, पहला भी सही है और दूसरा भी सही है, यानी कि सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। आप देखेंगे विद्रोह काफ़ी बड़ी एक तरह से आप बड़े स्तर पर हुआ था, और विद्रोह की शक्ति को देखकर ब्रिटिश सरकार ने आदिवासियों की ज़रूरतों के बारे में अधिक एक तरह से आप सोचिए उन्होंने इसमें काम किया।
और इस क्षेत्र में आप देखिए इनके बारे में अधिक सतर्क भी हो गए थे। संथाल बसे हुए क्षेत्रों को एक अलग प्रशासनिक इकाई में गठित भी किया गया था, जिसे आप लोग संथाल परगना कहते थे उस समय, जो उनकी आदिवासी संस्कृति की विशेषता की पहचान बताती थी। और इसके अलावा आप देखेंगे कि ब्रिटिश सरकार को कानून बनाने के लिए प्रेरित किया ताकि आदिवासियों की भूमि बाहरी लोगों द्वारा ना ली जा सके, बाहरी लोग आदिवासियों की भूमि में ना आ सकें, वहाँ कब्जा ना कर सकें। ठीक है, अभी आप देखिए अगर किसी ने अपनी संस्कृति बचा के रखी हुई है भारत में तो वो है आदिवासी जनजाति। और आप देखिए इनकी संस्कृति से अगर आप छेड़छाड़ करते हैं तो ये आप देखिए कि जान लेने पर भी उतारू हो जाते हैं। अंडमान निकोबार में आप लोगों ने देखा भी होगा इसके कई उदाहरण। तो इनके क्षेत्र में अगर जाते हैं तो इनके बारे में जानकारी इकट्ठी कर लिया करिए। मालूम चला कि आप गए और आप लोगों ने कुछ इस तरह का हस्तक्षेप किया और उनकी तरफ से जानलेवा हमला हुआ तो आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है। तो इसमें आप लोग क्या लगाओगे, सी ऑप्शन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपके सामने बावन, आर्थिक तौर पर 19वीं शताब्दी में भारत पर अंग्रेजी शासन का एक परिणाम था। भारतीय हस्तशिल्पों के निर्यात में वृद्धि, बी कह रहा है भारतीयों के स्वामित्व वाले कारखानों की संख्या में वृद्धि, और सी कह रहा है भारतीय कृषि का वाणिज्यिक वाणिज्यिक वाणिज्यीकरण, और डी कह रहा है नगरीय जनसंख्या में तीव्र वृद्धि। तो बताइए कुछ क्या करोगे इसमें, इसमें भी कुछ करोगे या नहीं कि छोड़ दोगे? तो इसमें याद रखिए सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा। भारतीय कृषि का वाणिज्यीकरण आपको देखने को मिलेगा। आप कहते हैं ना कि अंग्रेज लेकर नहीं गए, कुछ हमें देकर भी गए। रेलवे देखिए, तार, डाक तार देखिए आप लोग, डाक व्यवस्था देखिए आप लोग, आधुनिक आधुनिक प्रौद्योगिकी से हमें जोड़ा है उनने। ब्रिटिश शासन का एक प्रमुख प्रभाव यूरोपीय बाजारों की जरूरतों को पूरा करने के लिए चाय और नील जैसी वाणिज्यिक फसलों की एक तरह से वृद्धि आपको देखने को मिलेगी। ठीक है, तो इसमें आपको विकल्प क्या लगाओगे, डी ऑप्शन। और बाकी में आप देखें तो औपनिवेशिक शासन में भारतीय उद्योगों और हस्तशिल्पों के नकारा इन पर आप नकारात्मक रूप से प्रभावित हुए, यानी कि गिरावट आपको देखने को मिलेगी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, इसमें सी करोगे। ठीक है, क्वेश्चन है हमारे सामने तिरपन, यदि भारत का राष्ट्रपति संविधान के अनुच्छेद 356 के अधीन यथा उपबंधित अपनी शक्तियों का किसी विशेष राज्य के संबंध में प्रयोग करता है तो उस राज्य की विधानसभा स्वतः भंग हो जाती है। बी कह रहा है उस राज्य के विधानमंडल की शक्तियां संसद द्वारा या उसके प्राधिकार के अधीन प्रयोज्य होंगी। सी कह रहा है उस राज्य में अनुच्छेद 19 निलंबित हो जाएगा। और डी कह रहा है राष्ट्रपति उस राज्य से संबंधित विधियां बना सकता है। तो इसमें बताइए क्या कर सकता है।
तो याद रखिए इसमें बी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। उस राज्य विधानमंडल की शक्तियां संसद द्वारा या उसके प्राधिकार के अधीन प्रयोग हो जाएंगे। और इसे आप लोग क्या कहते हैं, राष्ट्रपति शासन भी तो कहते हैं। अनुच्छेद 356, इसका उपयोग आपने देखा होगा, जम्मू जम्मू कश्मीर हो, पंजाब हो, यहाँ काफ़ी आप लोगों को देखने को मिलेगा। यदि राष्ट्रपति राज्य राज्य के राज्यपाल की रिपोर्ट प्राप्त होने पर अन्यथा आप देखें संतुष्ट हो जाता है कि ऐसी उस राज्य में ऐसी परिस्थिति उत्पन्न हो चुकी है कि संविधान के अनुसार उस राज्य का एक तरह से राज्य नहीं चल रहा है, तो आप लोग राष्ट्र देखेंगे राष्ट्रपति राज्य राष्ट्रपति शासन लगा सकता है वहाँ, ठीक है। राज्य की सरकार के सभी या किसी भी कार्य या राज्य के विधानमंडल अलावा अलावा राज्य में राज्यपाल किसी व्यक्ति या प्राधिकरण द्वारा निहित प्रयोग में अपने आने वाली सभी या कोई भी शक्तियां स्वयं ले सकता है, यानी कि राज्यपाल के पास आ जाएंगे। और इन पर आप देखेंगे वह उसमें जो भी अगर कोई कानून बनाना है तो उसमें संसद बनाएगा वहाँ, ठीक है। राज्यपाल, राष्ट्रपति शासन, राष्ट्रीय आपातकाल, आप लोग बताइए वित्तीय आपातकाल किस आर्टिकल के तहत लगाया जाता है, और आप लोग बताइए भारत में क्या अभी तक लगाया गया है कभी, और राष्ट्रीय आपातकाल कितने बार लगाया जा चुका है ये भी बता दीजिए तो और अच्छा होगा। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, क्या कह रहा है, निम्नलिखित युगों पर आपको विचार करना है। ये शिल्प हो गए और किस राज्य की परंपरा है, पुथुक्कुल्ली, पुथुक्कुल्ली सॉल ये तमिलनाडु, सुजनी कढ़ाई महाराष्ट्र, उप्पाड़ा जामदानी साड़ी कर्नाटक। उपयुक्त में से सही सम्मिलित कौन किससे है युग्म, यानी कि सही जोड़ी एक तरह से आप कह सकते हैं। तो इसमें आप देखेंगे कि ए ऑप्शन केवल एक कथन आपका सही जोड़ी मिला रहा है, एक तरह से सही युग्म बना हुआ है। वहीं आपके मन में आएगा कि सुजनी कढ़ाई ये तो याद रखिए बिहार की है ये, ठीक है। और उप्पाड़ा जामदानी साड़ी ये आप देखेंगे आंध्र प्रदेश की आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। एक बार फिर से सुन लीजिए, पुथुक्कुली सॉल ये तमिलनाडु, सुजनी कढ़ाई ये आप देखेंगे बिहार, और उपदा यानी कि उप्पाड़ा भी कहते हैं जामदानी साड़ी ये आंध्र प्रदेश की है, ठीक है। तो इसमें आपका ये ऑप्शन बिल्कुल सही था। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 54, क्या कह रहा है, जीपीएस तकनीक का उपयोग निम्नलिखित में से किन क्षेत्रों में हो सकता है। जीपीएस आप लोगों ने सुने हैं या नहीं सुने, जीपीएस तकनीक टेक्नोलॉजी। तो इसमें पहला कथन आपसे क्या, क्या कह रहा है, जीपीएस ग्लोबल इसमें कह रहा है मोबाइल फ़ोन प्रचालन में, बैंकिंग प्रचालन, पावर ग्रेडों का नियंत्रण में नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके उत्तर चुनना है। तो आप देखेंगे तीनों में इसका उपयोग होता है, इसमें कोई दोहराई नहीं होनी चाहिए, तीनों में इसका उपयोग होता है। ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम, जिसे आप लोग जीपीसी भी, जीपीएस भी कहते हैं, फोन कॉल को आपने देखा होगा रूट करने के लिए इसका उपयोग होता है। एटीएम कैश रजिस्टर में इसका इस्तेमाल होता है। इलेक्ट्रॉनिक ग्रिड में भी इसका उपयोग होता है। स्टॉक एक्सचेंज में भी आप देखते हैं, ठीक है। तो इन सबको आप लोग याद रख सकते हैं। डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। साइंस टेक पढ़े हो कि नहीं पढ़े? निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारतीय रिजर्व बैंक भारत सरकार की प्रतिभूतियों का प्रबंधन और प्रयोजन करता है, किंतु किसी राज्य सरकार की प्रतिभूतियों का नहीं। दूसरा कह रहा है भारत सरकार कोष पत्र यानी ट्रेजरी बिल जारी करती है और राज्य सरकार कोई भी कोष पत्र जारी नहीं करती। तीसरा कह रहा है कोष पत्र ऑफर अपने सब मूल्य के बट्टे से बट्टे पर जारी किए जाते हैं। इन तीनों कथनों में से आपको सही कथन चुनना है। क्या करना है? सही कथन आपको चुनना होगा। कैसे चुनोगे बताइए कुछ। तो इसमें आप देखेंगे आपका एक तो आप पहला कथन बिल्कुल गलत है, दूसरा बिल्कुल सही है और तीसरा बिल्कुल सही है। क्या है? पहला गलत है लेकिन तीसरा और आपको बता दूं सरकारी पितु प्रतिभूतियां भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा आयोजित नीलामियों के माध्यम से की जाती हैं, पता है आपको। और राज्य सरकार के ऋणों का प्रवाह भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम 1934 के अनुसार भारतीय रिजर्व बैंक किसी भी राज्य सरकार के साथ समझौते से एक तरह से सार्वजनिक ऋण का प्रबंधन कर सकता है। अब आपके मन में ये भी आता रहता है कि आखिर आरबीआई के बारे में कुछ बता दीजिएगा, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के, तो पीछे भी बता चुका हूँ, फिर से एक बार सुन लीजिएगा। आप सभी जानते हैं कि आरबीआई की स्थापना 1 अप्रैल 1935 को हुई थी कोलकाता में, और आप समझिए ब्रिटिश राज में हुई थी एक तरह से इसकी स्थापना, अंग्रेजों का शासन था। और इसका हेडक्वार्टर आपको मुंबई में देखने को मिल जाएगा। और आप देखेंगे कि आरबीआई एक्ट 1934 के तहत इसकी स्थापना की गई थी, ये आप लोग याद रखिएगा। इसमें आप क्या लगाएंगे? सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। क्या रहेगा? सी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है 57। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पृथ्वी का चुंबकीय क्षेत्र हर कुछ सौ हजार सालों में उत्क्रमित हुआ है। दूसरा कह रहा है पृथ्वी जब 4000 मिलियन वर्षों से भी अधिक पहले बनी तो ऑक्सीजन 54% थी और कार्बन डाइऑक्साइड नहीं थी। और तीसरा कह रहा है जब जीवित जीव पैदा हुए तो उन्होंने पृथ्वी के आरंभिक वायुमंडल को बदल दिया। इन सभी कथनों में से आपको सही कथन चुनना है तीनों में से, कि आखिर सही कथन क्या है, बताइए कुछ बता सकते हो कि नहीं बता पाओगे?
तो इसमें पहला कथन आपका क्या है, सही है या गलत है? संतावन में आप देखें, क्या देखें, संतावन में आपका क्या होगा, सी ऑप्शन होगा, यानी कि पहला कथन भी सही होगा और तीसरा भी बिल्कुल सही होगा, लेकिन दूसरा आपका बिल्कुल गलत होगा। दूसरा क्या होगा, बिल्कुल गलत होगा आपका, क्योंकि आप देखें तो उस समय जब एक तरह से आप देखें 4.5 या फिर 2.5 बिलियन ईयर यानी कि अरबों वर्ष पहले आर्कियन और प्रोटो प्रोट्रोजोइक समय के बीच सबसे शुरुआती वातावरण में आप देखें तो कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन, जलवाष्प, कार्बन मोनोऑक्साइड, थोड़ा नाइट्रोजन ऑक्साइड और हाइड्रोजन ऑक्साइड, ये सभी गैसें हुआ करती थी उस समय। ठीक है, तो इसमें आपका तीसरा बिल्कुल, दूसरा बिल्कुल गलत है, एक और तीन बिल्कुल सही है। चलिए अगला क्वेश्चन, इसमें क्या सी ऑप्शन लगाओगे, ठीक है, एक तीन। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने अंठावन, वन्ना क्राई पेट्या और एटर्न लबुलू पद जो हाल ही में समाचारों में उल्लिखित थे, निम्नलिखित में से किसके साथ संबंधित हैं बताइए। तो इसमें या पहला कह रहा है एक्सोप्लेनेट्स, दूसरा कह रहा है पिच्छन मुद्रा यानी कि क्रिप्टो करेंसी, और सी कह रहा है साइबर आक्रमण, और डी कह रहा है लघु उपग्रह। तो याद रखिए साइबर आक्रमण से संबंधित था। और आजकल आप देख रहे हैं कि डायरेक्ट युद्ध नहीं हो रहे हैं देशों के बीच, आप देख रहे हैं सूचना की चोरी हो रही है, साइबर अटैक हो रहे हैं। तो अब आप सोचिए कि इस तरह से ही युद्ध होंगे आगे चल के। और आप में से कई लोग पूछते भी रहते हैं कि डाटा चोरी क्या होता है, तो एक सामान्य सी जानकारी बता देता हूँ। मान लीजिए आपके एटीएम कार्ड का नंबर किसी के पास पहुँच जाए और उसका पिन नंबर किसी के पास पहुँच जाए, तो आदमी चोरी भी कर सकता है आपके अकाउंट से, समझ रहे हैं। या मान लीजिए कि आपने किसी से चैटिंग की हुई है, किसी को कोई फोटोग्राफ या कुछ इस तरह का कोई सामग्री भेजी हुई है और आप चाहते हैं कि किसी तीसरे के पास वो ना पहुँचे, और अगर वो पहुँचता है तो आपको किसी भी तरह का नुकसान हो सकता है। और मान लीजिए तीसरा व्यक्ति किसी भी तरह से उसे चोरी कर लेता है, तो इसे ही तो आप लोग डाटा चोरी कह देते हैं। ठीक है, एक सामान्य परिभाषा बता दी आप लोगों को बहुत सरल शब्दों में। तो इसमें सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने उनसठ, भारत में कृषि में परिस्थितियों के संदर्भ में संरक्षण कृषि की संकल्पना का महत्व बढ़ जाता है। निम्नलिखित में से कौन कौन से संरक्षण कृषि के अंतर्गत आते हैं? एक कह रहा है एक धान्य कृषि पद्धतियों का परिहार, दूसरा कह रहा है न्यूनतम जोत को अपनाना, तीसरा कह रहा है बागानी फसलों की खेती का परिहार, और चार कह रहा है मृदा धरातल को ढकने के लिए फसल अवशिष्ट का उपयोग, और पांच कह रहा है स्थानिक एवं कालिक फसल अनुक्रमण, फसल आवर आवर्तनों को अपनाना और नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके आपको सही उत्तर चुनना है। कैसे चुनोगे बताइए कुछ। तो इन्हें सभी को पढ़ने के बाद एक बात तो आपको समझ में आ गई होगी, और वो बात क्या है, क्या है बताइए, कुछ बताओगे कि मुझे ही बताने के लिए छोड़ दिया है। तो इसमें आप देखेंगे पहला कथन बिल्कुल गलत होगा, दूसरा आपका न्यूनतम जोत को अपनाना बिल्कुल सही होगा, और फिर आप देखेंगे तीसरा बिल्कुल गलत होगा। फिर आप देखेंगे मृदा धरातल को ढकने के लिए फसल अवशिष्ट का उपयोग करना, ये बिल्कुल सही होगा। और उसके बाद आप देखेंगे स्थानिक एवं काल्पिक कालिक फसल अनुक्रमण, फसल आवर्तनों को अपनाना, पांच भी बिल्कुल सही होगा। उनसठ में क्या लगाओगे, उनसठ, इसमें आपका सी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। दो दो चार पाँच कथन आपका कैसा था, बिल्कुल सही था। न्यूनतम जुताई, मिट्टी की गड़बड़ी, फसल अवशेषों और जीवित जो मल, उनका मल रहता है उसका स्थायी मिट्टी के आवरण, फसल चक्र, अंतर फसल, ये सभी आप लोग देख भी सकते हैं। संरक्षण कृषि सी ए, संयुक्त राष्ट्र का जो खाद्य एवं कृषि संगठन है ना, उसी के द्वारा एक तरह से इन्हें बताया गया। संयुक्त राष्ट्र को आप कहें तो फिर से बता देता हूँ कुछ इसके बारे में जानकारी, खाद्य एवं कृषि संगठन के बारे में भी बता देता हूँ। तो आप सभी जानते हैं कि यूएन की स्थापना 24 अक्टूबर 1945 को हुई और इसका मुख्यालय न्यूयॉर्क यूएसए में है। मुझे लगता है कि रिवीजन होते होते आप लोगों को समझ में भी आ गया होगा। और खाद्य एवं कृषि संगठन की बात करें, संयुक्त राष्ट्र खाद्य एवं कृषि संगठन, तो इसका स्थापना 16 अक्टूबर 1945 हेडक्वार्टर रोम इटली में हुआ था। ठीक है, तो इन संगठनों को याद रखा करिएगा। इनका रिवीजन जब भी आप लोग न्यूज़पेपर पढ़ते हैं और इनका आप लोगों को वहाँ वर्णन देखने को मिलता है, वहाँ उल्लेख देखने को मिलता है, तो वही सर्च करके आप लोग पढ़ने लग जाया करिएगा। इससे क्या होता है कि रिवीजन होता रहता है और आप सभी जानते हैं कि रिवीजन का ही खेल है सब कुछ। अगले चलते हैं आगे, क्या बोल रहा है अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 60, छठा व्यापक विलोप। छठा विलोप यह शब्द किसकी विवेचना के संदर्भ में समाचारों में प्रायः उल्लेखित होता है? एक है विश्व के बहुत से भागों में कृषि में व्यापक रूप से रोम में एक धान्य कृषि प्रथा और बड़े पैमाने पर वाणिज्यिक कृषि के साथ रसायनों की अविवेकी प्रयोग के परिणाम स्वरूप अच्छे देसी पारितंत्र की हानि। बी कह रहा है आसन्न भविष्य में पृथ्वी के साथ उल्कापिंड की संभावित टक्कर का भय, जैसा कि पैंसठ मिलियन वर्ष पहले हुआ था और जिसके कारण डायनासोर की जातियां, जातियों समेत अनेक जातियों का व्यापक रूप से विलोप, विलोप हो गया था। और सी कह रहा है कि विश्व के अनेक भागों में अनुवांशिकता रूपांतरित फसलों की व्यापक रूप में खेती और विश्व के दूसरे भागों में उनकी खेती को बढ़ावा देना, जिसके कारण अच्छे देसी फसली पादपों का विलोप हो जा सकता है और खाद्य जैव, जैव विविधता की हानि हो सकती है। और डी कह रहा है कि मानव द्वारा प्राकृतिक संसाधनों का अतिशोषण, दुरुपयोग, दुरुपयोग, प्राकृतिक आवासों का संविभाजन, नाश, पारितंत्र का विनाश, प्रदूषण और वैश्विक जलवायु परिवर्तन। तो इसमें आप लोग क्या लगाओगे? तो इसमें मुझे लगता है कि आप लोगों ने अगर चारों ऑप्शन बड़े ध्यान से पढ़े हैं तो इसमें आप लोग डी ऑप्शन ही लगाओगे। क्या लगाओगे? डी ऑप्शन ही लगाओगे, डी ऑप्शन ही लगाओगे। क्या लगाओगे? होलोसीन विलुप्ति आप लोगों ने सुना है, जिन्हें, जिसे आप लोग अन्यथा छठी विलुप्ति या फिर एंथ्रोपोसीन विलुप्ति भी कहते हैं आप लोग। वर्तमान में होलोसीन युग के दौरान प्रजातियों की चल रही विलुप्त होने की घटना मुख्य रूप से मानव गतिविधि के परिणाम स्वरूप ही हुई है एक तरह से, ठीक है। तो इसमें आप लोग डी लगाओगे। क्या लगाओगे? और याद रखिए इसकी पीडीएफ आपकी टेलीग्राम पर डाल दी थी, वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा और अच्छे से पढ़ते रहिए। इसमें डी ऑप्शन लगाओगे। क्वेश्चन है हमारे सामने क्या, इकसठ I R N S के बारे में पढ़े हो कि नहीं पढ़े? भारतीय क्षेत्रीय संचालन उपग्रह प्रणाली, Indian regional navigation satellite system यानी कि I R N S S के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। पहला कथन कह रहा है कि I R N S S के तुल्यकारी जियो स्टेशनरी कक्षाओं में तीन उपग्रह हैं और भूतुल्यकारी काली यानी कि जियो सिंक्रोनस कक्षाओं में चार उपग्रह हैं। दूसरा कह रहा है I R N S, I R N S S की व्याप्ति संपूर्ण भारत पर और इसकी सीमाओं के लगभग पचपन सौ यानी कि पाँच हज़ार पाँच सौ वर्ग किलोमीटर बाहर तक है। और तीसरा कह रहा है दो हज़ार उन्नीस के मध्य तक भारत की पूर्ण वैश्विक व्याप्ति के साथ अपनी उपग्रह संचालन प्रणाली होगी। उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है बताइए। तो इसमें आप देखेंगे पहला कथन ही सही है, दूसरा और तीसरा बिल्कुल गलत है। क्या है? दूसरा और तीसरा आपका बिल्कुल गलत है।
अब आप ये सवाल भी करना लग जाओगे कि दूसरा और तीसरा गलत क्यों है, तो आपको बता दूं कि I R N S S इसे भारत में उपयोगकर्ता के साथ साथ इसकी सीमा से 1500 किलोमीटर तक के क्षेत्र में सटीक एक तरह से सूचना प्रदान करने के लिए ये डिजाइन किया गया है। और इसकी प्राथमिक सेवा, प्राथमिक क्षेत्र क्या है, सेवा ही है, ठीक है। और ये आप देख रहे हैं 5500 वर्ग किलोमीटर के बाहर तक है, ये बिल्कुल गलत है आपका। और इसे सार्क क्षेत्र में विस्तारित करने की दीर्घकालिक योजना भी है, लेकिन 2019 तक नहीं, ठीक है, तो ये इसलिए गलत था। तो इसमें आप देखेंगे क्या सही है, केवल एक, पहला कथन है सही है इसमें। चलिए अगले आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है बासठ, निम्नलिखित परिघटनाओं पर विचार कीजिए आप लोग। प्रकाश गुरुत्व द्वारा प्रभावित होता है, दूसरा कह रहा है ब्रह्मांड ब्रह्मांड लगातार फैल रहा है, और तीन कह रहा है पदार्थ अपने चारों ओर के दिक्काल दिक्काल को विकुंचित यानी कि वार्प वार्प करता है। उपयुक्त में से एल्बर्ट आइंस्टाइन की अपेक्षा अपेक्षिकता के सामान्य सिद्धांत का के अभी भविष्य कथन कौन से हैं जिसकी या जिनकी प्राय समाचार माध्यम में विवेचना होती है? बताइए, कुछ आप ही बता दीजिएगा। तो इसमें आप लोग देखें ध्यान से, तो पहला कथन इसमें बिल्कुल सही होगा, इसमें कोई शक नहीं होनी चाहिए। और इसमें आप लोग देखें दूसरा भी बिल्कुल सही है, तीसरा भी बिल्कुल सही है, यानी कि इसमें तीनों कथन आप देखेंगे बिल्कुल सही है। क्या है इसमें आप लोग तीनों लगाएंगे, यानी कि डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने तिरसठ, भारत में विकसित अनुवांश वांशिकता रूपांतरित सरसों यानी कि जीएम सरसों, जेनेटिकली मॉडिफाइड सरसों के संदर्भ में निम्नलिखित में कथनों पर आपको विचार करना है। तीन कथन आपके सामने दिए गए हैं, क्या दिए गए हैं? तीन कथन आपके सामने दिए गए हैं। पहला कथन इसमें आपसे पूछ रहा, क्या कह रहा है? पहला कथन कह रहा है आपसे कि जीएम सरसों में मृदा जीवाणु के जीन होते हैं जो पादपों को अनेक किस्मों के पीड़कों के विरुद्ध पीड़क प्रतिरोध का गुण देते हैं। और दूसरा कह रहा है जीएम सरसों में वे जीन होते हैं जो पादपों में पर परागण और संस्करण को सुनकर बनाते हैं। और तीसरा कह रहा है जीएम सरसों का विकास आई ए आर आई और पंजाब कृषि विश्वविद्यालय द्वारा संयुक्त रूप से किया गया है। इन तीनों कथनों में से आपको सही कथन चुनना है। तो आपको बता दूं, एक तो आप देखेंगे इसमें जी इसमें आपका पहला कथन बिल्कुल गलत है, दूसरा बिल्कुल सही है और तीसरा भी गलत है, यानी कि केवल दो कथन इसमें सही होगा। क्या होगा? दूसरा कथन बिल्कुल सही होगा, क्योंकि आप देखेंगे इसमें हाइब्रिड बीज उत्पादन के लिए तीन जीनों, जैसे हुआ इसमें आप देखें वार्नेज, वारस्टार, बेसिलस, इन्हें एक तरह से इनका उपयोग करके इसे विकसित किया गया है। ठीक है, और जीएम सरसों को दिल्ली विश्वविद्यालय के वैज्ञानिकों द्वारा विकसित किया गया है, ना कि आप देखें पंजाब और आई ए आर द्वारा। ठीक है, किसके द्वारा? दिल्ली विश्वविद्यालय के वैज्ञानिकों द्वारा विकसित किया गया है। और इस परियोजना को विज्ञान मंत्रालय के एक विभाग जैव प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा आंशिक रूप से, यानी कि पैसा जो लगा है उसे वित्त पोषित किया गया है। ठीक है, तो इसमें आपका केवल दो, यानी कि बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। जीएम सरसों, आप देखिए नई नई फसलों का भी एक तरह से बनाई जाने लगी हैं। आपको बताया भी होगा कि अब आप सोचिए कि इस तरह की फसल का बनाई जाएगी उनके डीएनए में एक तरह से संशोधन करके, उनके जीन में संशोधन करके, कि जहाँ हमारे यहाँ बरसात नहीं होती वहाँ भी वो देखेंगे आप लोग वर्षा में, बिना वर्षा के भी आप देखेंगे या कम वर्षा होगी वहाँ भी उसका उत्पादन हो सकता है। या फिर आप देखिए कि आप देखें कि इस तरह की फसल बनाई जाएगी कि जो जो कीट ज़्यादा लगते हैं जिसमें, तो उसे कीटों के विपरीत आप देखिए प्रतिरोधक क्षमता वाली बना दी जाएगी। तो हम लोग बहुत आगे निकल रही है दुनिया, समझ रहे हैं। निम्नलिखित युग्मों पर आप विचार कीजिए। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने चौंसठ, क्या कह रहा है? पहला कथन आपसे इसमें बेल बेल सेकंड प्रयोग, कृत्रिम बुद्धिमत्ता, ब्लॉकचेन प्रौद्योगिकी, डिजिटल या क्रिप्टो मुद्रा, क्रिस्पर कैस नाइन, कण भौतिकी। उपयुक्त युग्मों में से कौन सही सम्मिलित है? बताइए इन तीन में से। क्या करोगे? कुछ करोगे भी? वेल सेकंड प्रयोग, कृत्रिम बुद्धिमत्ता बिल्कुल गलत है। ब्लॉकचेन प्रौद्योगिकी, डिजिटल क्रिप्टो मुद्रा बिल्कुल सही है। क्रिस्पर कैस नाइन एक कण प्रौद्योगिकी, ये भी आपका बिल्कुल गलत है। क्या है? बिल्कुल गलत है। अब आप कहेंगे क्यों गलत है, तो इसे भी सुन लीजिएगा। बेल सेकंड का प्रयोग आप सभी जानते हैं कि सुपर के के ई के वी का पर डेटा रिकॉर्ड करने के लिए डिजाइन किया गया। और एक आप देखेंगे तीन किलोमीटर परिधि में इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन को कोलाइडर जो कि वेले या फिर बा, बाबर बी फैक्ट्री डिटेक्टरों के समान या बेहतर प्रदर्शन के साथ अधिक गंभीर बीम पृष्ठभूमि वातावरण में इसका उपयोग तरह से कर सकते हैं।
बेल या बेली सेकंड, इसका प्रयोग आप देखते होंगे कि भौतिकी के मानक मॉडल के उल्लंघन का अध्ययन करने के लिए डिजाइन किया गया था। क्रिस्पर अगर हम लोग नाइन की बात करें तो इसमें आप देखेंगे क्रिस्पर तकनीक में जीनोम के संपादन के लिए एक सरल लेकिन शक्तिशाली उपकरण है। यह शोधकर्ताओं को डीएनए अनुक्रम अनुक्रमों को आसानी से बदलने के बदलने और जीन फंक्शन को संशोधित करने की अनुमति देता है। और इसमें आप देख सकते हैं कई संभावित अनुप्रयोग भी इसके हो सकते हैं। अनुवांशिक दोषों को ठीक करना, रोगों के प्रसार को रोकना या फसलों में सुधार करना, ये सभी इसका हो सकता है। इसका इसमें क्या लगाओ कि केवल दूसरा ऑप्शन सही था, यानी कि बी ऑप्शन केवल सही है। बी ऑप्शन क्या रहेगा इसमें लगाओगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने पैंसठ। निम्नलिखित कथनों में से कौन कार्बन निषेचन, कार्बन फर्टिलाइजेशन को सर्वोत्तम वर्णित करता है, सबसे अच्छी व्याख्या करता है एक तरह से आप यही कह दीजिए। तो इसमें ए ऑप्शन क्या कह रहा है, वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की बढ़ती हुई सांद्रता के कारण बढ़ी हुई पादप वृद्धि। बी कह रहा है वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की बढ़ी हुई सांद्रता के कारण पृथ्वी का बढ़ा हुआ तापमान। सी कह रहा है कि वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की बढ़ी हुई सांद्रता के परिणाम स्वरूप महासागरों की बढ़ी हुई अम्लता। और डी कह रहा है वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की बढ़ी हुई सांद्रता के द्वारा हुए जलवायु परिवर्तन के अनुरूप पृथ्वी पर सभी जीवधारियों का अनुकूलन। तो इसमें आप देखेंगे ये ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा। क्या होगा? बिल्कुल सही होगा। वायुमंडलीय कार्बन डाइऑक्साइड के बढ़ते स्तर के कारण पिछले पैंतीस वर्षों में, पैंतीस सैंतीस वर्षों में पृथ्वी के एक चौथाई से अधिक वनस्पति भूमि से में आप देखेंगे महत्वपूर्ण हरियाली दिखाई दी है। सम-, समझ रहे हैं? ये ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, बड़ा क्वेश्चन है ये तो। चलिए ऐसे एक से दो बार पढ़ते हैं फिर इसका आंसर देखते हैं। जब सुबह आपके स्मार्टफोन का अलार्म बजता है तो आठ आप उठ जाते हैं और अलार्म को बंद करने के लिए उसे थपकी देते हैं और जिससे आपकी, आपका गीजर स्वतः ही चल पड़ता है। और आपके स्नानागार में लगा स्मार्ट दर्पण दिन के मौसम को दर्शाता है और आपकी ऊपर, आपकी ऊपर टंकी में पानी के स्तर का भी संकेत देता है।
जब आप नाश्ता बनाने के लिए अपने रेफ्रिजरेटर से कुछ किराना सामान निकाल लेते हैं, यह इसमें भंडारित सामान में आई कमी को जान लेता है और ताज़े किराना सामानों की पूर्ति के लिए क्रयादेश दे देता है। जब आप घर से बाहर कदम रखते हैं और दरवाजे पर ताला लगाते हैं, तब सभी बत्तियां, पंखे, गीजर और एसी मशीन स्वतः ही बंद हो जाते हैं और आपके कार्यालय के रास्ते पर आपकी कार आगे आने वाले यातायात की भीड़ के बारे में आपको चेतावनी देती है और वैकल्पिक रास्ते का सुझाव देती है। और यदि आपकी वैकल्पिक रास्ते का सुझाव देती है और यदि आपको किसी बैठक के लिए देर हो रही है तो यह उसके अनुसार आपके कार्यालय में संदेश भेज देती है। और इनकी अभी आविर्भूत होती हुई संचार प्रौद्योगिकी के संदर्भ में उपयुक्त परिदृश्य के लिए निम्नलिखित में से कौन सा पद सबसे उपयुक्त रूप से लागू होता है? एक बार आप लोग फिर पढ़ लीजिए। अब आप इस तरह की भी तकनीक आने वाले समय में देखेंगे या कई जगह आ चुकी है। इनका सीधा सा कहने का मतलब ये है कि जब आप सुबह उठते हैं, यानी कि जब आप सुबह देखेंगे कि आपके फ़ोन पर, स्मार्टफोन पर अलार्म बजे बजता है तो आप उठ जाते हैं और अलार्म को बंद करने के लिए उसे थपकी देते हैं, जिसके बाद आपका क्या होगा कि जिससे आपका गीजर स्वतः ही चल पड़ता है और आपके स्नानागार में लगा स्मार्ट दर्पण दिन के मौसम को दर्शाता है। और उसके बाद आप देखेंगे आपकी ऊपर टंकी में, ऊपरी टंकी में पानी के स्तर का भी संकेत दे देता है। जब आप नाश्ता बनाने के लिए अपने रेफ्रिजरेटर से कुछ किराना सामान निकाल लेते हैं तो उसे ये भी मालूम चल जाता है कि भंडारित सामान में आई कमी कितनी हो चुकी है। और वो क्या करता है कि ताज़ी किराना सामानों की पूर्ति के लिए क्रय आदेश दे देता है खरीदने के लिए। और फिर आप क्या करेंगे कि जब आप घर से बाहर कदम रखते हैं और दरवाजे पर ताला लगाते हैं, तब सभी बत्तियां, पंखे, गीजर, एसी एसी जो भी इस तरह की मशीनें हैं, स्वतः बंद हो जाएंगी। आपको बंद करने की आवश्यकता ही नहीं है। आपके कार्यालय के रास्ते पर आपकी कार आने वाले यातायात की भीड़ के बारे में आपको चेतावनी देगी और वैकल्पिक रास्ते का सुझाव भी देती है। और यदि आपके और और यदि आपको किसी बैठक के लिए देर हो रही है तो उसके अनुसार आपके कार्यालय में, ऑफिस में आपके संदेश भी भेज देती है। इस आविर्भूत होती हुई संचार प्रौद्योगिकी के संदर्भ में उपयुक्त परिदृश्य के लिए निम्नलिखित में से कौन सा पद सबसे उपयुक्त रूप से लागू होता है? आप समझिए कि ऑटोमेटिक एक तरह से, आप समझिए कि एक तरह से ला मशीन इस तरह का तकनीक आ रही है कि आपको कुछ करने की भी ज़रूरत नहीं रहेगी। तो इसमें ए ऑप्शन आपसे क्या कह रहा है? ए ऑप्शन कह रहा है कि border border gateway protocol, B कह रहा है इंटरनेट ऑफ थिंग्स, सी कह रहा है इंटरनेट प्रोटोकॉल और डी कह रहा है वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क। तो आप सभी लोगों ने कुछ समय पहले पढ़ा भी होगा इंटरनेट ऑफ थिंग्स, ठीक है, बी ऑप्शन, आईओटी भी कह देते हैं इसे।
और ये क्या रखेगा कि इसमें भौतिक वस्तुएं भी शामिल रहेंगी जो इलेक्ट्रॉनिक जानकारी एकत्रित करना और साझी करने में सक्षम भी बनाएगी आपको, और इस तरह की सभी सुविधाएं उपलब्ध भी कराएगा। स्मार्ट, स्मार्ट डिग्री कुछ भी कह लीजिए, जो भी करना हो। चलिए, हम आप तक कब तक पहुंचेगी ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने सड़सठ, भारत में सौर ऊर्जा उत्पादन के संदर्भ में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। क्या करिए, विचार ही करिए। इसमें आपका ए ऑप्शन क्या कह रहा है, पहला कथन क्या कह रहा है आपसे, भारत प्रकाश वोल्टीय इकाइयों में प्रयोग आने वाले सिलिकॉन वे, वेफ, वेफर्स का दुनिया में तीसरा सबसे बड़ा उत्पादक देश है। और दूसरा कह रहा है सौर ऊर्जा शुल्क का निर्धारण भारतीय सौर ऊर्जा निगम के द्वारा किया जाता है। इन दोनों कथनों में से कौन सा कथन सही है बताइए कुछ। तो आपको बता दूं कि इसमें दोनों कथन आपके बिल्कुल गलत हैं। क्या है, दोनों बिल्कुल कथन गलत हैं, यानी कि डी ऑप्शन लगाओगे। सौर ऊर्जा के लिए एक भी सिलिकॉन चिप भारत में निर्मित नहीं होती है, 2018 की बात कर रहा हूँ। और भारत में बनने वाले हर सोलर पैनल को असेंबल किया जाता है, जबकि सारी सामग्री चीन, यूरोप, कुछ अन्य देशों से हम लोग मंगवाते हैं। भारत को अभी सेमीकंडक्टर क्लस्टर विकसित करना है, ठीक है। और इसमें आप देखेंगे सी ई आर सी और सौर ऊर्जा शुल्क निर्धारित करता है और केंद्र सरकार की स्वामित्व या नियंत्रण वाली उत्पादन कंपनियों के टैरिफ को भी नियंत्रित करता है। तो ये भी है, दोनों इसमें कल कथन गलत होंगे। बहुत जल्दी हम लोग इस तकनीक में भी आगे आएंगे। इसीलिए तो कहते हैं कि चुनावी मुद्दा जिस दिन आपका शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार बन जाएगा, उस दिन आपके देश की तस्वीर ही बदल जाएगी। आप देखते हैं कि हम लोग जब राफेल फ्रांस से खरीदते हैं तो खुशियाँ मनाई जाती हैं, लेकिन मेरा मानना है कि इस तरह की जब हम लोग राफेल बना रहे होंगे, इससे तगड़े बना रहे होंगे, तब हम खुश हों तो मुझे लगता है कि बेहतर हम लोग खुशी मना पाएंगे और सच हकीकत में खुशी बना पाएंगे। और आप सोचिए कि अगर अगर राफेल खरीदने से कोई देश शक्तिशाली होता होता तो आज तो दुनिया में आप देखिए फ्रांस का ही दबदबा होता, समझ रहे हैं। तो ऐसा खुद कौन सी तकनीक बना रहे हैं ये मायने ज़्यादा रखता है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, क्या है अड़सठ, क्या कह रहा है अड़सठ, क्वेश्चन नंबर अड़सठ कह रहा है आपसे, अठारहवीं शताब्दी के मध्य, अठारहवीं शताब्दी के मध्य इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा बंगाल से निर्यातित प्रमुख पण्य पदार्थ स्टेबल कमोडिटीज क्या थे? अपरिष्कृत कपास, तिलहन, अफीम। बी कह रहा है चीन, नमक, जस्ता, सीसा। और सी कह रहा है तांबा, चांदी, सोना, मसाले और चाय। और डी कह रहा है कपास, रेशम, सोरा, अफीम। तो याद रखिए इसमें डी ऑप्शन होगा, क्या होगा?
बताइए कुछ होगा कि नहीं होगा? कपास, रेशम, सोरा और अफीम होगा। ईस्ट इंडिया कंपनी ने को जानते हो, इसी ने हम पर राज किया हुआ है। और आप सभी जानते हैं कि ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी? 31 दिसंबर 1600 में, 1600 में। और इसका मुख्यालय लंदन यूनाइटेड स्टेट किंग में था, यूके में। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है आपसे, उनहत्तर क्वेश्चंस। निम्नलिखित में से कौन एक चंपारण सत्याग्रह का अति महत्वपूर्ण पहलू है? और आप सभी जानते हैं कि 1917 की ये घटना है। और महात्मा गांधी जानते हो कि नहीं जानते हो कुछ? महात्मा गांधी ने इसमें भाग लिया था और ये सफल भी रहा था, आपने देखा होगा। और ऐसा माना जाता है कि देखिए चंपारण आंदोलन को या सत्याग्रह को गांधी जी की ज़रूरत थी और गांधी जी को चंपा सत-, चंपारण सत्याग्रह जैसे किसी आंदोलन के लिए ज़रूरत थी, दोनों को एक दूसरे की ज़रूरत थी। राष्ट्रीय आंदोलन में अखिल भारतीय स्तर पर अधिवक्ताओं और विद्यार्थियों महिलाओं की सक्रिय भाग सहभागिता। भी कह रहा है राष्ट्रीय आंदोलन में भारत के दलित और आदिवासी समुदायों की सक्रिय भागीदारी। सी कह रहा है भारत के राष्ट्रीय आंदोलन में किसान असंतोष का सम्मिलित होना। और डी कह रहा है रोपण फसलों तथा वाणिज्यिक फसलों की खेती में भारी गिरावट। तो इसमें याद रखिए आपका बी ऑप्शन, सी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। क्या रहेगा? सी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। ये बिहार के चंपारण जिले में आपने देखा होगा किसान काश्तकारों के साथ हुए अन्याय में एक तरह से विरोध में शामिल शुरू किया गया था चंपारण सत्याग्रह। चंपारण पता है 1917 में गांधी जी। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ देखते हैं। इतिहास में जब भी इस तरह के आंदोलनों में पढ़ते हैं तो बड़े ध्यान से पढ़ा करिए, इनकी डेटें भी याद रखा करिए, क्योंकि कई बार क्रम से लगाने के लिए आ जाते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 70, क्या कह रहा है? निम्नलिखित में से कौन 1938 में स्थापित हिंदू मजदूर सभा के संस्थापक थे? हिंदू मजदूर सभा के संस्थापक थे कौन थे? ए कह रहा है B Krishna Pillai, E E M S Namboodiripad और के सी जॉर्ज। बी कह रहा है जयप्रकाश नारायण, दीनदयाल उपाध्याय और एम एन रॉय। सी कह रहा है सी पी रामा स्वामी अय्यर और के कामराज और वीरेंस वीरेशलिंगम पंतुलु। और डी कह रहा है अशोक मेहता, टी एस रामानुजम और जी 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 मेहता। तो इसमें याद रखिए आपका डी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा।
हिंदू मजदूर सभा, जिसे आप लोग एच एम एस भी कहते हैं, इसकी स्थापना उन्नीस सौ अड़तालीस में हुई थी हावड़ा में। और इसमें आप देखेंगे कौन कौन शामिल थे, अशोक मेहता, टी एस रामानुजम और जी जी मेहता। ठीक है, तो इन्हें याद रखिएगा, इन्हें भी। चलिए अगला क्वेश्चन है इकहत्तर, भारत की धार्मिक प्रथाओं के संदर्भ में स्थानकवासी संप्रदाय का संबंध किससे है? क्या पूछ रहा है ये, कह रहा है आपसे, क्या कह रहा है कि भारत की धार्मिक प्रथाओं के संदर्भ में स्थानकवासी संप्रदाय का संबंध किससे है? बौद्ध मत, जैन मत, वैष्णव मत, शैव मत। तो याद रखिए जैन मत होगा इसमें। ठीक है, श्वेतांबर जैन के बारे में आप लोग सुने हैं, तो एक तरह से जैन धर्म का एक तरह से संप्रदाय थी, वही जुड़ा हुआ था इससे। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन हमारे, और याद रखिए एक और बात बता देता हूँ कि जब आप लोग इतिहास में पढ़ेंगे तो जैन धर्म हो, बौद्ध धर्म हो, इस्लाम धर्म हो, इनके बारे में एक विस्तार से जानकारी अपने पास रख लीजिएगा, क्योंकि आप देखेंगे हर साल आपकी परीक्षाओं में इनसे भी क्वेश्चंस आते रहते हैं। ठीक है, क्वेश्चन हमारे सामने बहत्तर, भारत के सांस्कृतिक इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। क्या कीजिए? विचार कीजिएगा। ये कह रहा है कि फतेहपुर सीकरी स्थित बुलंद दरवाजा तथा खान काहे के निर्माण में सफ़ेद संगमरमर का प्रयोग हुआ था। दूसरा कह रहा है लखनऊ स्थित बड़ा इमामबाड़ा और रू, रूमी दरवाजा के निर्माण में लाल बलुआ पत्थर और संगमरमर का प्रयोग हुआ था। उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है? तो इसमें आप देखेंगे पहला कथन बिल्कुल सही है, लेकिन दूसरा आपका बिल्कुल गलत है। क्या है? बिल्कुल गलत है। क्यों गलत है दूसरा? आप देखेंगे कि तो इसमें क्या देखेंगे, दूसरा इसलिए गलत है क्योंकि रूमी दरवाजे की स्थापत्य शैली पूरी तरह से लखनऊ की नवाबी वास्तुकला के साथ मेल खाती थी और यह मुगलों से आप देखेंगे काफ़ी अलग भी थी, समझ रहे हैं। और इसमें आप देखें तो इसमें ईंट हो, चूने का लेप हो, इनका भी उपयोग होता था। और आप सभी जानते हैं कि मुगलों की बात करें तो लाल बलुआ पत्थर का इस्तेमाल करते थे, समझ रहे हैं। बुलंद दरवाजा कहाँ? फतेहपुर सीकरी में।
अकबर द्वारा आपने देखा सुना भी होगा कि बनवाया गया था ये। तो उसकी इसमें के, केवल ए ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, पहला कथन बिल्कुल सही होगा, ठीक है, केवल एक। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने तिहत्तर, निम्नलिखित विदेशी यात्रियों में से किसने भारत के हीरों और हीरे की खदानों की विस्तृत रूप से चर्चा की हुई है? पन्ना के हीरे भी आप लोगों ने सुने होंगे, कहाँ है? मध्य प्रदेश में। पन्ना जिला है एक मध्य प्रदेश में, यहाँ हीरे की खाने भी हैं, आप सुनो, सुने कि नहीं सुने हो? इसमें कह रहा है फ्रांसवा वर्नियर, बी कह रहा है जियो बिप्टिस्ट टेवर्नियर, दूसरा कह रहा है जियोन दा थेवेनो, और डी कह रहा है एवे बार्थिलेमी कारे। तो याद रखिए इसमें क्या होगा, इसमें बी ऑप्शन जॉन बैप्टिस्ट टेवर्नियर, ठीक है, बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। ये सोलह सौ पाँच से सोलह सौ नवासी का काम इसका समय रहा है, ठीक है। और ये फ्रांसीसी रतन व्यापारी यात्री था टेवर्नियर, ठीक है, ये अपने खर्चे पर भारत आया था बता। और आंध्र प्रदेश की जो गुंटूर जिले में आप कोल्लूर खाने देखते हैं ना, ये टेवर्नियर द्वारा ही एक तरह से प्राप्त की गई थी, खोजी गई थी। चलिए तो खैर इसे भी याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने चौहत्तर, क्या कह रहा है? भारतीय इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन भावी बुद्ध जो संसार की रक्षा हेतु अवतरित होते हैं? अवलोकितेश्वर, लोकेश्वर, मैत्रेय, पद्मपाणि। तो आप सभी जानते हैं कि इसमें मैत्रेय, ठीक है, और इन्हें भी याद रखिएगा, बुद्ध इतिहास में पढ़ते रहते होंगे। अगला क्वेश्चन है पचहत्तर, लॉर्ड वेलेजली द्वारा लागू की गई सहायक संधि व्यवस्था के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन लागू नहीं होता है? इसमें पहला कह रहा है दूसरों के खर्च पर एक बड़ी सेना बनाए रखना, बी कह रहा है भारत को नेपोलियन के खतरे से सुरक्षित रखना, सी कह रहा है कंपनी के लिए एक नियत आय का प्रबंधन करना, डी कह रहा है भारतीय रियासतों के ऊपर ब्रिटिश सर्वोच्चता स्थापित करना। बताइए लॉर्ड वेलेजली, तो इसमें आप देखेंगे कि सी नहीं होगा, इसमें कंपनी के लिए एक नियत आय का प्रबंधन करना लागू नहीं है, इसलिए क्या होगा सी। चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने क्या है, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने छिहत्तर, निम्नलिखित में से किसने भारत में अंग्रेजी शिक्षा की नींव पड़ी? किस, किनसे? 1813 का चार्टर एक्ट, जनरल, दूसरा है general committee of public instruction 1823, प्राच्यविद और एवं आंग्लविद विवाद। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके आपको सही उत्तर भी चुनना है। तो इसमें आप लोग क्या करोगे, कुछ करोगे? तो इसमें आप देखेंगे केवल दूसरा ही सही होगा, general committee of public instruction 1823। क्या सॉरी, छिहत्तर क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से किसने किनसे भारत में अंग्रेजी शिक्षा की नींव पड़ी? 1813 का charter act, general committee of public instruction 1823 और प्राच्यविद और आंग्लविद विवाद। तो याद रखिए इसमें डी होगा ना कि बी, ठीक है, तीनों ये शामिल हैं आपके, क्या है, तीनों आपके शामिल हैं। और आप सभी जानते हैं कि 1813 के चार्टर अधिनियम को भारत में अंग्रेजी शिक्षा प्रणाली की आधारशिला भी माना जाता है, समझ रहे हैं। और 1813 के चार्टर अधिनियम ने ही आपने देखा होगा ईसाई मिशनरी को अंग्रेजी का प्रचार प्रसार करने और धर्म, अपने धर्म का प्रचार कर, प्रचार प्रसार करने की भी अनुमति दी गई थी, ये भी याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 77, निम्नलिखित में से कौन एक कृत्रिम झील है? कृत्रिम झील है। पहला इसमें ए क्या कह रहा है, कोड़ाई, कोड़ाई कनाल तमिलनाडु, कोलेरू आंध्र प्रदेश, नैनीताल उत्तराखंड, रेणुका हिमाचल प्रदेश। तो याद रखिए इसमें कोड़ाई, कोड़ाई का कनाल होगा, ठीक है, तमिलनाडु में है जो। इसमें क्या लगाओगे, ए ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। कोड़ाई झील भी के नाम से भी आप लोग जानते हैं, ये आपके तमिलनाडु का डिंडीगुल जिला है ना, उसी शहर में आपको देखने को मिलेगा, मानव निर्मित एक झील है। ये झील आप तारा मछली के एक तरह से आकार की देखने को मिलेगा। चलिए खैर, इसमें आप लोग ए ऑप्शन होगा। 78, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। पहला कथन कह रहा है कि यह श्रम एवं रोजगार मंत्रालय की फ्लैगशिप स्कीम है, योजना है। दूसरा कह रहा है यह अन्य चीज़ों के साथ साथ soft silk skill, soft skill और उद्यम वित्तीय और वित्तीय और डिजिटल साक्षरता में भी प्रशिक्षण उपलब्ध कराएगी। तीसरा कह रहा है यह देश की अ-, अविनियमित कार्यबल की कार्यकुशलताओं को राष्ट्रीय कौशल योग्यता ढांचा नेशनल स्किल क्वालिफिकेशन फ्रेमवर्क के साथ जोड़ेगी। और नीचे दिए गए कोड का प्रयोग करके आपको सही उत्तर चुनना है। बताइए कैसे चुनोगे? तो इसमें आप देखेंगे तो दूसरा कथन बिल्कुल सही है और पहला कथन गलत है, इसमें तीसरा भी बिल्कुल सही होगा। क्या होगा?
तीसरा भी बिल्कुल सही होगा। अब आप कहेंगे कि पहला कथन गलत क्यों है? क्योंकि याद रखिए प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय के अंतर्गत आती है, ना कि श्रम रोजगार मंत्रालय के अंतर्गत। ये जरूर याद रखिएगा, इनसे इस तरह की योजनाओं से भी क्वेश्चन पूछ लेता है कई बार। क्या कर लेता है? क्वेश्चन पूछ लेता है। प्रधानमंत्री कौशल योजना ये 2015 में जारी की गई थी, चालू की गई थी एक तरह से, पता है। और आपको मान इस योजना के उद्देश्य की अगर हम बात करें तो भारत के युवाओं को मुफ्त कौशल प्रशिक्षण मार्ग प्रदान करना एक तरह से उद्देश्य है। और प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना 3.0 आपने देखा होगा कि 2021 में लॉन्च की गई है, ठीक है। और इसमें आप देखेंगे 300 से अधिक कौशल पाठ्यक्रम भी उपलब्ध करवाए गए हैं। तो हम लोग 2021 में देख रहे हैं ना ये, तभी ये बता दिया 21 का। और आप सोचें कि 2018 में बैठ के 21 की भविष्यवाणी कैसे कर सकते हैं। तो इतना महानुभाव, इतना ज्योतिषी मत समझिए। इसमें आपका सी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा, 2 और 3। अगला क्वेश्चन है आपके सामने उन्यासी, क्या कह रहा है? 1920 में निम्नलिखित में से किसने अपना नाम परिवर्तित कर स्वराज सभा रख लिया? बताइए। इसमें पहला ए ऑप्शन कह रहा है All India Home Rule League, दूसरा कह रहा है हिंदू महासभा, तीसरा कह रहा है साउथ इंडियन लिबरल फेडरेशन और डी कह रहा है the Servant of India Society. तो इसमें आप सभी जानते होंगे कि All India Home Rule League ने, ठीक है, ए ऑप्शन इसका आपका बिल्कुल सही रहेगा। क्या रहेगा? बिल्कुल सही रहेगा इसमें। किसमें? उन्यासी में। उन्यासी में क्या लगाओगे आप लोग? A option. चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ये आपका एक तरह से देखिए स्वराज सभा, आप सभी जानते हैं कि स्वराज एक पार्टी भी थी, उसके बारे में भी बता देता हूँ। स्वराज पार्टी की स्थापना 1 जनवरी 1923 में हुई थी। आपने देखा होगा देशबंधु चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू ने की थी। तो उसमें इसमें फ़र्क आप लोग थोड़ा समझिएगा, ठीक है। ऑल इंडिया होम रूल ने अपना नाम बदल के दो हज़ार उन्नीस सौ बीस में, माफ़ करिए 2020 कहाँ आ रहे हैं, 1920 में आप क्या कर दिया गया था? स्वराज सभा। अगला क्वेश्चन है 80, निम्नलिखित में से कौन सी घटना सबसे पहली हुई? निम्नलिखित में से कौन सी घटना सबसे पहले हुई? इसमें पहला ऑप्शन आपसे क्या कह रहा है? पहला ऑप्शन क्या रहा है कि स्वामी स्वामी दयानंद ने आर्य समाज की स्थापना की। बी कह रहा है देश दीन बंधु ने नील दर्पण का लेखन किया। सी कह रहा है बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने आनंद मठ का लेखन किया। और डी कह रहा है Satyendra Nath Tagore Indian civil service परीक्षा में सफलता पाने वाले प्रथम भारतीय बने थे। तो इसमें आप याद रखिए कि बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। एक तरह से आप देखिए कि अगर आपको सभी की इनकी डेट मालूम होगी तो आप बेहतर इसका एक तरह से बता पाएंगे कि सबसे पहले की घटना कौन सी है। आप देखेंगे तो स्वामी दयानंद आर्य दयानंद ने आर्य समाज की स्थापना कब की थी? 1875 की घटना है। कब की? 1875 की। वहीं अगर हम लोग दीनबंधु मित्र की बात करें तो नील दर्पण इन्होंने उन्नीस सौ अंठावन, माफ करिए अठारह सौ अंठावन से लेकर उनसठ के बीच लाए थे। फिर अगर आप देखें कि बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने आनंद मठ कब लिखा था, ये अठारह सौ बयासी की घटना है। और Satyendranath Tagore Indian civil service परीक्षा में सफलता पाने वाले वाले प्रथम भारतीय कब बने थे? ये अठारह सौ तिरसठ की घटना है। तो इसमें से आप देखेंगे तो इसमें आपका दीनबंधु मित्र ने नील दर्पण का लेखन सबसे पहले किया था इन घटनाओं में से। कब? अठारह सौ अंठावन से लेकर उनसठ के बीच, एक तरह से अठारह सौ अंठावन उनसठ की घटना है। ठीक है, तो ये याद रखिएगा। और इसीलिए कहता हूँ कि जब भी इतिहास पढ़ा करिए तो आप लोग बड़ी बारीकी से पढ़ा करिएगा। अब आप देखिए कि अगर आप लोगों ने बारीकी से पढ़ा होगा, आप लोगों को डेट याद होगी, तो आप लोगों ने इसका आंसर दे लिया होगा। ठीक है, बड़े सरल क्वेश्चंस होते हैं, बस आपको बड़े ध्यान से पढ़ना होता है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, निम्नलिखित में से कौन सी नदी तल में बहुत अधिक बालू खनन का के संभावित परिणाम हो सकते हैं? एक ऑप्शन कह रहा है नदी की लव, एक पहला कथन कह रहा है कि नदी की लवणता में कमी, दूसरा कह रहा है भौम जल का प्रदूषण, और तीसरा कह रहा है भौम जल स्तर का नीचे चले जाना। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके आपको सही उत्तर चुनना है। इसमें क्या करना होगा? सही उत्तर आपको चुनना होगा। तो आपको बता दूं इसमें दूसरा बिल्कुल सही है और तीसरा बिल्कुल सही है, लेकिन पहला बिल्कुल गलत होगा। पहला क्या होगा? बिल्कुल गलत होगा। ठीक है, यानी कि आप लोग बी ऑप्शन लगाएंगे। आप लोग क्या लगाएंगे? बी ऑप्शन लगाएंगे। देखिए एक तरह से आपको मालूम होना चाहिए कि नदी तल में बहुत अधिक बालू के खनन से नदी की लवणता पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। ठीक है, ये जरूर याद रखिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं हम लोग। इसमें आप लोग बी ऑप्शन लगाएंगे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर है हमारे सामने बयासी, कृषि मृदाओं के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर आप विचार कीजिए। तीन कथन आपको दिए गए हैं और इसमें से आपको सही कथन का चुनाव करना है। पहला कथन कह रहा है कि मृदा में कार्बन पदार्थ का उच्च अंश इसकी जल धारण क्षमता को प्रबल रूप से कम करता है। दूसरा कह रहा है गंधक चक्र में मृदा की कोई भूमिका नहीं होती है। और तीसरा कह रहा है कुछ समयावधि तक सिंचाई कुछ कृषि भूमियों के लवणीकरण, लवणीभवन में योगदान कर सकती है। इनमें से सही कथन आपको चुनना था। तो क्या करोगे? तो याद रखिए इसमें क्या, बयासी में क्या लगाओगे? बयासी में आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा, यानी कि केवल दो सही है और पहला और तीसरा गलत है। मृदा जल धारण क्षमता पानी की वह मात्रा है जो मिट्टी में आप देखते हैं फसल उपयोग के लिए रखी जाती है एक तरह से, ठीक है। और मिट्टी की बनावट कार्बनिक पदार्थों के प्रमुख घटक होते हैं इसमें, और ये भी याद रखिए। और लवणीकरण अगर बात करें या लवणीभवन सिंचाई से जुड़ी एक बड़ी समस्या है, क्योंकि लवणों का लव, इसमें एक तरह से लवणों का जमाव मिट्टी में जमा जमा हो जाता है और फसलों के लिए हानिकारक भी होता है। तो इसमें आप लोगों को केवल दूसरा कथन ही सही रहेगा, बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। क्वेश्चन है हमारे सामने तिरासी, हरित अर्थव्यवस्था पर का, कार्रवाई के लिए भागीदार भागीदारी पीएजी जो अपेक्षाकृत हरित और अधिक समावेशी अर्थव्यवस्था अर्थव्यवस्था की ओर देशों के संक्रमण में सहायता देने के लिए संयुक्त राष्ट्र की एक क्रियाविधि है, ये अभी आविर्भूत हुई है। ए ऑप्शन कह रहा है जोहान्सबर्ग में 2002 के संधारणीय विकास के पृथ्वी शिखर सम्मेलन में, बी कह रहा है रियो डी जेनेरो में 2012 में संधारणीय विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन में, सी कह रहा है पेरिस में 2015 में जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र फ्रेमवर्क कन्वेंशन में, और डी कह रहा है इसमें नई दिल्ली में 2016 के विश्व संधारणीय विकास शिखर सम्मेलन में। तो इसमें क्या लगाओगे बताइए चार ऑप्शन में से। तो आपको बता दूं इसमें बी ऑप्शन होगा आपका, क्या रहेगा? B option. Rio de Janeiro में 2012 की संधारणीय विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन में, किसमें? सम्मेलन में। यहाँ संयुक्त राष्ट्र भी आया हुआ है, इसे भी देख लीजिए क्योंकि इनसे भी क्वेश्चंस आजकल कई बार बता भी चुका हूँ, पूछ ले भी लेता है। यूनाइटेड नेशंस की बात करें तो आप जानते हैं संयुक्त राष्ट्र भी कहते हैं। इसकी स्थापना 24 अक्टूबर 1945 में हुई थी। इसका हेडक्वार्टर आपको न्यूयॉर्क में देखने को मिलेगा, यूएसए में। और ये आपका 2012 में डी रियो डी जेनेरो में जब संधारणीय विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन हुआ था ना, उसी की बात हो रही है।
चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, इसमें बी ऑप्शन होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने चौरासी, थ्री डी मुद्रण का निम्नलिखित में से किसमें प्रयोग होता है? बताइए किसमें प्रयोग होता है? थ्री डी पेंटिंग की बात हो रही है। इसमें पहला ऑप्शन कह रहा है कि आपका मिष्ठान्न की चीज़ें बनाने में, मिष्ठान्न की चीज़ें बनाने में, दूसरा कह रहा है जैव इलेक्ट्रॉनिक कर इलेक्ट्रॉनिक करण के निर्माण में, तीसरा कह रहा है ऑटोमोटिव उद्योग में, और चार कह रहा है पुनर्निर्माणकारी शल्यक्रम में, और पांच कह रहा है दत्त डेटा संसाधन प्रौद्योगिकी में। तो इसमें चौरासी में क्या लगाओगे, कुछ बताओ आओगे? तो याद रखिए इसमें आपके पांचों हैं, पांचों में इसका उपयोग होता है। थ्री डी पेंटिंग के बारे में आप जानते हैं, ये विनिर्माण की एक तकनीक है जिसका इस्तेमाल कर त्रिविमीय ऑब्जेक्ट का निर्माण किया जाता है, थ्री डी पेंटिंग। तो इसमें आप लोग डी ऑप्शन लगाएंगे, ठीक है। क्वेश्चन है हमारे सामने पचासी, निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। पहला कह रहा है बैरेन द्वीप ज्वालामुखी एक सक्रिय ज्वालामुखी है जो भारतीय राज्य क्षेत्र में है। दूसरा कह रहा है बैरेन द्वीप ग्रेट निकोबार के लगभग 140 किलोमीटर पूर्व में स्थित है। तीसरा कह रहा है पिछली बार बैरेन द्वीप ज्वालामुखी में उन्नीस सौ इक्यानवे में उद्गार हुआ था, तब से यह निष्क्रिय बना हुआ है। इनमें से सही कथन आपको चुनना है। क्या करना है? सही कथन को चुनाव करना है एक तरह से। तो क्या करोगे इसमें? इसमें याद रखिए आपका पहला कथन बिल्कुल सही है और दूसरा गलत है और एक तीसरा आपका गलत है। अंडमान द्वीप समूह में आप देखेंगे पोर्ट ब्लेयर के लगभग 140 किलोमीटर आगे आप देखेंगे अंडमान निकोबार के, ठीक है। और इसमें आप देखेंगे एक सौ, माफ करिए, तीन सौ चौवन मीटर ऊंचा है ये द्वीप, ठीक है। इसमें आप देखें तो उन्नीस सौ इक्यानवे में बड़ा विस्फोट नहीं हुआ था, ठीक है। और इस तब इसमें आप देखेंगे रुक रुक कर गतिविधि दिखाई दी हुई थी, और जिसमें उन्नीस सौ पंचानवे और पंचानवे और उन्नीस दो हज़ार पाँच में भी इसमें विस्फोट देखा गया था, ठीक है। और ये आप देखेंगे 150 सालों से एक तरह से निष्क्रिय पड़ा हुआ है। चलिए, तो इसमें आप लोग केवल एक ऑप्शन सही था, ए ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर हमारे सामने छियासी, प्रोसोपिस प्रोसोपिस जूलीफ्लोरा नामक पादप प्रयास क्यों समाचारों में उल्लेखित होता है? बताइए। इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, एक तो सही होगा और उसी सही का आप लोगों को चुनाव करना है।
पहला ऑप्शन कह रहा है कि इसके सार का व्यापक रूप से प्रसाधन सामग्रियों में उपयोग होता है। बी कह रहा है जिस क्षेत्र में यह उगता है वहाँ की जैव विविधता को कम करने लगता है। चार कह रहा है इसके सार का उपयोग कीटनाशकों के संश्लेषण में किया जाता है और उपयुक्त में से कोई नहीं। तो ये याद रखिए इसमें बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। इसे आप लोग कीकर भी कहते हैं और प्रोसोपिस जूली फ्लोरा भी कहते हैं। और आपको बता दूं कि ये बहुत समय पहले अंग्रेजों द्वारा मैक्सिको से दिल्ली लाया गया था, विदेशी पौधा है और ये आक्रामक भी माना जाता है। ये क्या कहता है कि अधिकांश जो देसी पौधे होते हैं ना, इसके साथ साथ ये जानवरों को भी एक तरह से नुकसान पहुंचाता है, तो इसलिए काफ़ी चर्चा में रहता है। तो इसमें बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। ठीक है, क्वेश्चन है हमारे सामने सतासी, निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। विश्व की सर्वाधिक प्रवाल भित्तियां उष्णकटिबंधीय साग, सागर जलों में मिलती हैं। दूसरा कह रहा है विश्व की एक तिहाई से अधिक प्रवाल भित्तियां ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया, फिलीपींस के राज्य क्षेत्रों में स्थित हैं। और तीसरा कह रहा है उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों की अपेक्षा प्रवाल भित्तियां कहीं अधिक संख्या में जंतु संघों का परपोषण करती हैं। इनमें से आपको सही आंसर चुनना है। इन तीन कथनों में से सही कथन आप लोगों को चुनना है। तो याद रखिए इसमें आपके क्या रहेगा, इसमें आप लोगों का क्या रहेगा, तीनों कथन बिल्कुल सही है आपके। क्या है, तीनों कथन बिल्कुल सही हैं आपके। पहला भी सही है और दूसरा भी सही है और तीसरा भी बिल्कुल सही है, यानी कि डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। इसमें डी ऑप्शन कैसा रहेगा, बिल्कुल सही रहेगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, momentum for change climate neutral now, यह पहल किसके द्वारा प्रवर्तित की गई है? ए ऑप्शन कह रहा है जलवायु परिवर्तन पर अंतर सरकारी पैनल, और बी कह रहा है यूएनईपी सचिवालय, और सी कह रहा है यूएनएफसीसीसी सचिवालय, और डी कह रहा है विश्व मौसम विज्ञान संगठन के द्वारा। तो याद रखिए इस ये आपकी यूएनएफसीसीसी सचिवालय द्वारा पहल की गई है। और इस इन सभी संगठनों के बारे में अगर हम लोग विस्तार से बात करें, क्योंकि आप देखते हैं कि संगठन आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है और मैं बार-बार इनकी एक तरह से आप देखिए कि बात कर रहा हूँ, लगातार बात कर रहा हूँ, तो आप लोगों को सब वही संगठनों के बारे में मुझे लगता है कि थोड़ा बहुत तो पढ़ लेना चाहिए। क्या कर लेना चाहिए, थोड़ा बहुत तो पढ़ लेना चाहिए, क्या फ़र्क पड़ता है।
समझ रहे हैं? पहले इसके बारे में जान लीजिए, climate neutral now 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 ये 2015 में संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन द्वारा शुरू की गई एक पहल थी, जिसका उद्देश्य एक तरह से आप देखिए कि इनका पर्यावरण का देखभाल करना हुआ है, ठीक है, क्योंकि आपने देखा है कि इन्हें पर्यावरण को बहुत नुकसान पहुंचा रहे हैं हम लोग, और इसमें आप लोग मान भी सकते हैं। इसमें आपने संगठन देखे हुए हैं, तो अगर हम इन संगठनों के बारे में बात करें, international panel on climate change या जलवायु जलवायु परिवर्तन पर अंतर सरकारी पैनल, तो इसकी स्थापना 1988 में हुई थी, 1988। इसका मुख्यालय आपको जेनेवा स्विट्जरलैंड में देखने को मिलेगा। वहीं अगर आपसे यूएनईपी की बात करें तो यूएनईपी, इसे आप लोग यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम कहते हैं। इसकी स्थापना 5 जून 1972 को हुई थी। इसका हेडक्वार्टर आपको नैरोबी केन्या में देखने को मिलेगा। वहीं अगर आपसे यूएनएफसीसीसी के बारे में बात करें, जिसे आप लोग United Nation Framework Convention on Climate Change कहते हैं, इसकी स्थापना ये इफेक्ट में कब आया था? 21 मार्च उन्नीस सौ चौरानवे में। और इसमें आप देखिए कितने देशों ने सिग्नेचर किए हुए हैं, 165। ये भी आप लोग याद रखिएगा। एक है आपका वर्ल्ड, एक तरह से विश्व मौसम विज्ञान संगठन, तो इसके बारे में याद रखिए कि इसकी स्थापना 23 मार्च 1950 में हुई थी। इसका हेडक्वार्टर आपको जेनेवा स्विट्जरलैंड में देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इसमें आपका सी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। क्या रहेगा? सी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। चलते हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है 89, भारत में औपनिवेशिक शासन के दौरान शैक्षणिक संस्थाओं के संदर्भ में निम्नलिखित युग्मों पर आपको विचार करना है। क्या करना है? विचार करना है। और इसमें ये संस्थान हो गए आपके और इसके संस्थापक हो गए। बनारस का Sanskrit college William Jones, Calcutta Madrasa Warren Hastings, Fort William college Arthur Wellesley. उपयुक्त युग्मों में से कौन सही सम्मिलित है? सही सम्मिलित पूछ रहा है। तो मुझे लगता है कि आप लोगों ने इतिहास में पढ़ा होगा, तो आप लोग क्या लगाएंगे इसमें? केवल दूसरा ही इसमें सही है, बाकी एक और तीन सम्मिलित नहीं है, यानी कि बी ऑप्शन होगा। अब आपके दिमाग में ये भी आ रहा होगा कि आखिर सम्मिलित क्या है इसमें, ये बाकी के सही क्या होगा। तो आपको बता दूं कि जो बनारस का संस्कृत विश्वविद्यालय था, क्या बनारस का संस्कृत विश्वविद्यालय, ये आप देखेंगे तो एक ब्रिटिश निवासी थे जोनाथन डंकन, इन्हीं के इन्होंने एक तरह से इन्हें इन्हें इन्हीं के प्रयासों का फल था। और ये बात है 1791 की, ठीक है। और वहीं अगर आपसे बात करें फोर्ट विलियम कॉलेज की, फोर्ट विलियम कॉलेज की, तो इसमें आप देखेंगे फोर्ट विलियम कॉलेज, तो इसकी स्थापना किसने की थी? अठारह सौ, सन 1800 में कलकत्ता में हुई थी फोर्ट विलियम कॉलेज की।
और लॉर्ड रिचर्ड कोली के द्वारा, एक तरह से वैसे वेलेस्ली के द्वारा नहीं, लॉर्ड रिचर्ड कोली वेलेस्ली थे, ठीक है। कौन थे? लॉर्ड रिचर्ड कोली वेलेस्ली, इनके प्रयासों से इसकी स्थापना सन 1800 में की गई थी, तो ये याद रखिएगा इन्हें। इतिहास की जो भी संस्था है उनके बारे में थोड़ा बहुत जानकारी अच्छे से याद रख लीजिएगा, क्योंकि आप देख रहे हैं कि डायरेक्ट कई बार क्वेश्चन आ जा रहे हैं। अगला क्वेश्चन है 90, निम्नलिखित युग्मों पर विचार करना है। क्षेत्र जो कभी-कभी समाचारों में उल्लिखित होते हैं और ये देश हैं, यानी कि ये सही सम्मिलित हैं। उपयुक्त युग्मों में से सही सम्मिलित आपको देखना है। Catalonia, Spain, Crimea, Hungary, Mindanao, Philippines, Oromia, Nigeria. इनमें से आपको सही सम्मिलित क्या करना है, देखना है। तो इसमें आप देखें तो क्या देखें, कुछ देखोगे या नहीं देखोगे? तो इसमें आपका पहला बिल्कुल सही है, कैटालोनिया आपका स्पेन में है, और क्रीमिया हंगरी बिल्कुल गलत है, मैंडा मैंडानाओ फिलीपींस ये आपका बिल्कुल सही है, ओरोमिया नाइजीरिया ये भी आपका गलत है। तो इसमें 1 और 3 सही सम्मिलित हैं, 1 और 3 सही सम्मिलित हैं, बाकी 2 और 4 बिल्कुल गलत है। अब आप कहेंगे कि सही क्या होगा फिर, तो कीमिया गणराज्य की बात करें तो आधिकारिक तौर पर आप सभी जानते हैं कि यूक्रेन का हिस्सा, क्या कीमिया किसका हिस्सा है, यूक्रेन का। वहीं अगर हम लोग ओरोमिया की बात करें तो इथोपिया में देखने को मिलेगा ये, ठीक है, तो याद रखिएगा। इसमें क्या लगाओगे, सी ऑप्शन, 1 और 3 सही सम्मिलित था। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 91, क्या कह रहा है, निम्नलिखित घटनाओं पर आपको विचार करना है। भारत के किसी राज्य में सर्वप्रथम लोकतांत्रिक रूप में चुनी गई साम्यवादी दल की सरकार। दूसरा कह रहा है भारत का उस समय का सबसे बड़ा bank Imperial Bank of India, जिसका नाम बदलकर भारतीय स्टेट बैंक रखा गया। और तीन कह रहा है एयर इंडिया का राष्ट्रीयकरण किया गया और यह राष्ट्रीय वाहक बन, बन गया। और चार कह रहा है गोवा स्वतंत्र भारत का अंग बन गया। नीचे दिए गए निम्नलिखित में से कौन सा उपयुक्त घटनाओं का सही कालानुक्रम बताता है, यानी कि आपको क्रम से लगाना है एक तरह से, इन्हें इन सबको क्या करना है, क्रम से लगाना है। और मैंने कई बार पहले भी बोला है कि इस तरह के क्वेश्चंस आप लोग आते हैं तो इनकी डेट याद रखा करिएगा, तो मुझे लगता है बेहतर आप लोग इनका आंसर दे सकते हैं। तो सबसे पहले आपको इन घटनाओं के बारे में बता देता हूँ, फिर आपकी समझ में बेहतर आ जाएगा। तो आपको बता दूँ कि उन्नीस सौ सत्तावन में भारत के एक राज्य में पहली बार लोकतांत्रिक रूप से चुनी गई कम्युनिस्ट पार्टी की सरकार बनी थी। और आप सभी को मालूम होगा कि उन्नीस सौ सत्तावन में केरल विधानसभा चुनाव में भारतीय राज्य के केरल में एक तरह से विधानसभा चुनाव में भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी को 60 सीटों के साथ इसने चुनाव जीता था। ठीक है, एक अब की बात है।
सत्तावन की, उन्नीस सौ सत्तावन की, ठीक है। उसके बाद आप देखेंगे कि इंपीरियल बैंक का नाम बदलकर उन्नीस सौ पचपन में, उन्नीस सौ पचपन में क्या किया गया था? स्टेट बैंक किया गया था। क्या कर दिया गया था? स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, जिसे आप लोग एसबीआई भी कहते हैं। क्या कहते हैं? एसबीआई। और एसबीआई के आप सभी जानते हैं कि एक जुलाई उन्नीस सौ पचपन में इसकी स्थापना हुई थी और इसका हेडक्वार्टर आपको मुंबई में देखने को मिलेगा। और तीसरी घटना की बात करें अगर हम लोग, तो आप देखेंगे कि उन्नीस सौ तिरपन में एयर इंडिया का राष्ट्रीयकरण किया गया था और भारत ने एयर कॉरपोरेशन एक्ट पारित किया था और टाटा सन्स ने कैरियर में बहुमत हिस्सेदारी खरीदी थी इसमें। और चौथे की बात करें अगर हम लोग गोवा की, तो आप सभी जानते होंगे कि अठारह दिसंबर उन्नीस सौ इकसठ को गोवा एक स्वतंत्र भारत का राज्य बन गया था और भारत को एक तरह से भारत ने इसे अपने कब्जे में ले लिया था। कब? उन्नीस सौ इकसठ में। तो आप बताइए इसमें क्या करोगे, इसमें आपका क्या रहेगा? तो सबसे पहले तो आपकी तीसरी घटना, ठीक है, तीन तीन, फिर क्या आएगा? फिर आएगा दो, फिर क्या आएगा एक, और फिर क्या आएगा चार। तीन दो एक चार। तो इस तरह से आप लोग क्या लगाओगे? तीन दो एक चार, तीन दो एक चार, यानी कि बी ऑप्शन इसमें आपका बिल्कुल सही रहेगा। क्या रहेगा? बी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन क्या है आपके सामने? अगला क्वेश्चन है हमारे सामने बानवे, निजता का, निजता के अधिकार को जीवन एवं व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अधिकार के अभू अंतर्भूत भाग के रूप में संरक्षित किया जाता है। और भारत के संविधान में निम्नलिखित में से किसमें के किससे उपयुक्त कथन सही और समुचित ढंग से अर्थित होता है, यानी कि सबसे सही ढंग से इसका अर्थ बताता है। अनुच्छेद चौदह एवं संविधान में बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम अधीन उपबंध। बी कह रहा है अनुच्छेद सत्रह एवं भाग चार में दिए गए राज्य की नीति निर्देशक तत्व। और सी कह रहा है अनुच्छेद इक्कीस और भाग तीन में गारंटी की गई स्वतंत्रताएं। और अनुच्छेद डी कह रहा है अनुच्छेद चौबीस एवं संविधान के चवालीसवें संविधान संशोधन की अधीन उपबंध। तो मुझे लगता है कि आप सभी जानते हैं कि अनुच्छेद इक्कीस में होगा ये, ठीक है, अनुच्छेद इक्कीस में होगा भाग तीन में। आप सभी जानते हैं मौलिक अधिकार है भाग तीन में आप लोग मौलिक अधिकार देखते हैं। पहले आप सभी को मालूम होगा कि सात मौलिक अधिकार थे, अब आपके छह बचे हुए हैं। संपत्ति के मौलिक अधिकार को कानूनी अधिकार बना दिया गया है चवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा उन्नीस सौ अठहत्तर में, ठीक है। ये आप लोग जरूर याद रखिएगा, क्या रखिएगा, जरूर याद रखिएगा।
गोपनीयता एक संवैधानिक रूप से संरक्षित अधिकार हो चुका है। अनुच्छेद 21 में जीवन और व्यक्ति के स्वतंत्रता की गारंटी से जुड़ चुका है एक तरह से। और आपने देखा होगा कि 2017 में निजता के अधिकार पर सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया था, और इसीलिए आप देखेंगे 2018 के प्रीलिम्स में आया, प्रीलिम्स में आपसे पूछ भी लिया है। तो इसीलिए तो कहता हूँ कि इसलिए ये क्वेश्चंस बन जाते हैं जो चर्चा में टॉपिक रहता है। तो इसमें सी ऑप्शन रहेगा, ठीक है। एक क्वेश्चन आपसे मैं पूछता हूँ, नीचे बताइएगा। और आपने देखा है कि आपके प्रीलिम्स में, UPSC के प्रीलिम्स में एक बार क्वेश्चन पूछ लिया है। आप देखिए लव मैरिज यानी कि अपनी मनपसंद शादी करने का अधिकार आपको किस आर्टिकल के तहत मिला हुआ है, बताइए आप लोग। चलिए अगला क्वेश्चन है तिरानवे, निम्नलिखित पर आपको विचार करना है। सुपारी, जौ, कॉफी, रागी, मूंगफली, तिल और हल्दी, उपयुक्त में से किनके न्यूनतम समर्थन मूल्य की घोषणा आर्थिक मामलों की कैबिनेट समिति ने की है, बताइए इनमें से किसने की हुई है मिनिमम सपोर्ट प्राइस। और आप देख रहे हैं कि इसी को लेकर किसान आंदोलन भी कर रहे हैं। और देखिए इस पर तो मुझे भी लगता है कि देखिए कम से कम एक मिनिमम से एक किसान की फसल का एक मिनिमम प्राइस तो होना चाहिए। वो मिनिमम मांग रहे हैं, अधिकतम नहीं मांग रहे हैं, आप समझ रहे हैं। तो मुझे लगता है कि होना चाहिए। और वरना आप सोचिए कि एक क्या होते हैं जो बिचौली होते हैं, व्यापारी होते हैं, इनकी मन मर्जी फसल खरीदते रहते हैं। और याद रखिए इन पर, इस पर कानूनी अधिकार भी, कानून भी बनना चाहिए कि इससे कम पर अगर कोई फसल खरीदता है तो उस पर एक तरह से उसे कुछ दंड भी दिया जाएगा। तो आप सोचेंगे किसान की स्थिति भी हमारे देश में सुधरेगी। न्यूनतम समर्थन मूल्य, जिसे आप लोग एमएसपी भी कहते हैं, क्या कहते हैं, एमएसपी, एमएसपी भी कहते हैं, तो उसी की बात कर रहा हूँ। कृषि लागत एवं मूल्य आयोग, इसकी एक तरह से उत्पादन का निर्धारण नहीं किया जाता है इसमें, वही इसे की बात करता है एक तरह से। तो कौन-कौन इसमें फसल होगा बताइए, कुछ हो मालूम तो। इसमें आप देखेंगे तो एक तो आपकी जौ होगी, बिल्कुल बात सही है, रागी भी होगी, बिल्कुल सही है, मूंगफली होगी और तिल होगी, चार फसलें होंगी इसमें, ठीक है। इसमें चार फसलें होंगी, यानी कि बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा, दो चार पाँच छः, क्या लगाओगे, बी ऑप्शन। क्वेश्चन है हमारे सामने चौरानवे, निम्नलिखित राज्यों में से किस एक में बाकुई वन्यजीव अभ्यारण्य अवस्थित है? तो अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मेघालय, नागालैंड। तो आप सभी को मालूम होगा कि अरुणाचल प्रदेश में है। कहाँ है? अरुणाचल प्रदेश में है। अब बात करेंगे अरुणाचल प्रदेश की, आप लोग कहोगे कि अरुणाचल प्रदेश के बारे में कुछ पॉइंट बता दीजिए। तो आप सभी को मालूम है कि ये अरुणाचल प्रदेश आपका चाइना से लगा हुआ है, और आपने देखा है कि चाइना अपने, अपना हिस्सा बताता है अरुणाचल प्रदेश के कुछ भाग को।
और अरुणाचल प्रदेश की अगर बात की जाए तो इसे राज्य का दर्जा दिया गया था 20 फरवरी उन्नीस सौ सतासी को। इसकी राजधानी है ईटानगर। और विधानसभा सीटें 60 देखने को मिलेगी, राज्यसभा सीट एक, लोकसभा सीट दो देखने को मिलेगी यहाँ, ठीक है, ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। और अगर हम लोग पाकुई वन्यजीव अभ्यारण्य के बारे में बात करें तो आठ सौ बासठ वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ है ये, ठीक है। और 2001 में इसे वन्यजीव अभ्यारण्य और 2002 में प्रोजेक्ट टाइगर का एक हिस्सा भी बनाया गया था, ठीक है, तो ये आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने पंचानवे, क्या कह रहा है? भारत के उपग्रह प्रमोचित करने वाले वाहनों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। क्या करना है? विचार ही करना है, और करेंगे क्या? इसमें पहला कथन आपसे कह रहा है, क्या कह रहा है? पीएसएलवी से वे उपग्रह प्रमोचित किए जाते हैं जो पृथ्वी के संसाधनों के मॉनिटरिंग में उपयोगी हैं, जबकि GS, GS, जीएसएलवी को मुख्यतः संचार उपग्रहों को प्रमोचित करने के लिए अभिकल्पित किया गया है। और दूसरा कह रहा है पीएसएलवी द्वारा प्रमोचित उपग्रह आकाश में एक ही स्थिति में स्थायी रूप से स्थिर रहते प्रतीत होते हैं, जैसा कि पृथ्वी के एक विशिष्ट स्थान से देखा जाता है। और तीसरा इसमें कह रहा है कि जीएसएलवी एम के थर्ड एक चार स्टेज वाला प्रमोचन वाहन है, जिसमें प्रथम और तृतीय चरणों में ठोस रॉकेट मोटरों का तथा द्वितीय और चतुर्थ चरणों में द्रव रॉक, द्रव रॉकेट इंजनों का, इंजनों का प्रयोग होता है। उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है? यानी से कि इनमें आपको सही कथन भी चुनना है। बड़ी मुश्किल की बात है आपके लिए, सही कथन भी आपको चुनना होगा। तो इसमें आप लोग देखेंगे, जब आप लोग पढ़ेंगे तो क्या लगाओगे? पंचानवे में पहला ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा, दो और तीन बिल्कुल गलत रहेंगे। क्या रहेंगे? गलत रहेंगे। जीएसएलवी एम के थ्री इसरो द्वारा विकसित तीन चरणों वाला भारी लिफ्ट प्रक्षेपण यान है, इसकी बात कर रहा हूँ, ठीक है। और इस वाहन में आप देखेंगे दो सॉलिड स्टेप, एक, एक कोर लिक्विड बूस्टर और एक आपका क्रायोजेनिक अपर स्टेज इसमें शामिल होता है, ठीक है, जरूर याद रखिएगा।
साइंस टेक पढ़े हो कि नहीं पढ़ते हो? पीएसएलवी को मुख्य रूप से पृथ्वी अवलोकन या फिर रिमोट सेंसिंग उपग्रह को लगभग 1750 किलोग्राम तक की लिफ्ट ऑन के साथ आप देखेंगे 600 से 900 किलोमीटर की ऊंचाई के सूर्य तुल्यकालिक परिपथ ध्रुवीय कक्षाओं के विपरीत के लिए एक तरह से डिजाइन किया गया है। और जब आप लोग एक उसमें किसमें पढ़ोगे बताइए, जब साइंस टेक पढ़ोगे तो उसमें आप लोग बेहतर से पढ़ भी पाओगे। चलिए खैर आगे बढ़ते हैं हम लोग। इसमें एक केवल सही था, यानी कि आप लोग केवल पहला कथन सही लगाएंगे, यानी कि ए, ए ऑप्शन बिल्कुल सही था इसमें। क्वेश्चन है हमारे सामने छियानवे, भारत में सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों के संचालन के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन कह रहा है पिछले दशक में भारत सरकार द्वारा सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों में पूंजी के अंतर्वर्षण में लगातार वृद्धि हुई है। दूसरा कह रहा है सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों को सुव्यवस्थित करने के लिए मूल भारतीय स्टेट बैंक के साथ उसके सहयोगी बैंकों का विलय किया गया है। उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही पूछ रहा है? क्या कह रहा है? सही पूछ रहा है आपसे। तो आप देखेंगे इसमें आपका पहला कथन बिल्कुल गलत है। पहला कथन क्या है? बिल्कुल गलत है, लेकिन दूसरा आपका सही है, यानी कि इसमें बी ऑप्शन लगाओगे आप लोग। क्या लगाओगे? छियानवे में क्या लगाओगे? B option. अब आप कहोगे कि पहला कथन क्यों गलत है, तो आपको बता दूं कि पूंजी प्रवाह स्थिर नहीं रहा है पिछले सालों में, आप जो देख रहे हैं लगातार वृद्धि हुई है, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। और स्टेट बैंक के बारे में आपको बता ही चुका हूँ, और कहो आप लोग तब और बता देता हूँ किसके बारे में, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के बारे में। इसकी स्थापना की अगर हम लोग बात करें तो 1 जुलाई 1955 को हुई थी, और इसका मुख्यालय कहाँ है? मुंबई में। हेडक्वार्टर कहाँ है? मुंबई में। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने संतानवे, निम्नलिखित मदों पर आपको मंदों पर विचार करना है। छिलका उतरे छिलका उतरे हुए अनाज, मुर्गी के अंडे पकाए हुए, संसाधित और डिब्बाबंद मछली, चार कह रहा विज्ञापन सामग्री युक्त समाचार पत्र। उपयुक्त मदों में से कौन से जीएसटी वस्तु एवं सेवा कर के अंतर्गत छूट प्राप्त होते हैं? जीएसटी के बारे में कुछ पता है? तो उसी के जब से आई हुई है तब से आप देख रहे हैं कि इससे भी क्वेश्चंस काफ़ी संख्या में आ जाते हैं। क्या क्वेश्चंस की बात कर रहा हूँ तो गुड एंड सर्विस टैक्स आप सभी जानते हैं कि जुलाई 2017 में से लाया गया था, तो इसके बारे में भी याद रखिए थोड़ा बहुत। जीएसटी।
क्या करोगे इसमें? इसमें आप देखेंगे तो क्या, एक तो पहला ऑप्शन बिल्कुल सही है, इसमें छूट प्राप्त है मुर्गी के अंडे भी, और आप देखेंगे चार, तीसरा नहीं है, तीसरा नहीं है, यानी कि सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। पके हुए जो चिकन अंडे होते हैं इस पर भी जीएसटी जीरो परसेंट लगता है। लेकिन जो मछली आप देखते हैं संसाधित और डिब्बाबंद मछली होती है ना, इस पर उस समय आप देखेंगे पाँच परसेंट जीएसटी रखा गया था, तो छूट नहीं थी इसे, ठीक है। तो इसमें छूट पूछ रहा है तो एक और दो तीन पर आपको, एक दो चार पर आपको छूट देखने को मिलेगी, यानी कि इसमें आपका सी ऑप्शन लगाओगे, ठीक है, संतानवे में। क्वेश्चन है हमारे सामने अंठानवे, क्या पूछ रहा है? निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। संकटपूर्ण वन्यजीव पर्यावास, क्रिटिकल वाइल्ड लाइफ हैबिटेट की परिभाषा वन अधिकार अधिनियम 2006 में समाविष्ट है। दूसरा कह रहा है भारत में पहली बार बेगा जनजाति को पर्यावास हैबिटेट अधिकार दिए गए। तीसरा कह रहा है केंद्रीय पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय भारत के किसी भाग में विशेष रूप से कमजोर जनजातीय समूहों के लिए पर्यावास अधिकार पर आधिकारिक रूप से निर्णय लेता है और उनकी घोषणा करता है। उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है? क्या है सही कथन पूछ रहा है आपसे। तो इसमें आप लोग क्या लगाओगे? इसमें आप लोग इन तीनों कथनों को पढ़ेंगे तो क्या पता चलेगा आपको? आपको पता चलेगा कि एक तो पहला कथन बिल्कुल सही है, एक दूसरा कथन बिल्कुल सही है, लेकिन तीसरा आपका गलत है। क्या है? तीसरा कथन बिल्कुल सही है। केंद्रीय जनजाति मामलों का मंत्रालय आधिकारिक तौर पर भारत के किसी भी हिस्से में आदिम और कमजोर जनजातीय समूहों के लिए आवास अधिकार तय करता है और घोषित करता है, ठीक है, ना कि आपका केंद्रीय पर्यावरण वन जलवायु मंत्रालय। तो इसमें आपका तीसरा इसीलिए गलत भी है। तो इसमें आप लोग क्या लगाओगे? ए ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा क्योंकि एक और दो कथन बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने निन्यानवे, क्या कह रहा है? निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पक्षी, उड़ती धूल, वर्षा, बहती हवा, उपयुक्त में से कौन से पादप रोग फैलाते हैं? क्या पादप लोग रोग फैलाते हैं? तो इसमें आप देखेंगे तो चारों फैलाते हैं। क्या करते हैं? चारों फैलाते हैं। नेमाटोड, घोंघे, पक्षी और जंगली, और आप देखेंगे घरेलू जानवर ये क्या कहते हैं? अक्सर पौधों की बीमारियों के प्रसार में मदद भी करते हैं। तो इसमें आपको चारों होंगे, यानी कि डी ऑप्शन आप लोग लगाओगे। क्या लगाओगे? डी लगाओगे। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं और इस प्रश्न पत्र का अंतिम क्वेश्चन भी कह सकते हैं आप लोग।
भारत में जैविक कृषि के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। जैविक उत्पादन के लिए राष्ट्रीय कार्यक्रम केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय के मार्गदर्शन एवं निर्देशन निर्देशन के अधीन कार्य करता है। दूसरा कह रहा है एनपीओपी क्रियान्वयन के लिए कृषि और प्रसंस्कृत खाद्य खाद्य उत्पाद निर्यात विकास प्राधिकरण सचिवालय के रूप में काम करता है। और तीसरा कह रहा है सिक्किम भारत का पहली पहला पूरी तरह से जैविक राज्य बन गया है। इन तीनों में कथनों में से आपको सही कथन चुनना है। और एक बात और आपको बताता हूँ, आपको याद हो या ना हो, लेकिन मैं बता रहा हूँ कि ये आपका mppsc में एक बार क्वेश्चंस भी आ चुका है, डायरेक्ट ही पूछ लिया था कि सिक्किम या भारत का पहला पूरी तरह से जैविक राज्य कौन है, तो सिक्किम है। ठीक है, तो इसमें आप देखेंगे दूसरा कथन बिल्कुल सही है और तीसरा बिल्कुल सही है, यानी कि बी ऑप्शन आपका क्या रहेगा, सही रहेगा। और गलत इसलिए पहला कथन, वाणिज्य मंत्रालय ने 2001 में से राष्ट्रीय जैविक उत्पादन कार्यक्रम लागू किया था। ठीक है, किसने? वाणिज्य मंत्रालय ने, ना कि केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय ने, इसलिए गलत है। इसमें दो और तीन बिल्कुल सही था, यानी कि बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही था। चलिए, तो अब ये 2018 का आपका प्रीलिम्स का पहला पेपर है, जैसे आप लोग GS पेपर फर्स्ट भी कहते हैं। ठीक है, चलिए आगे हम लोग 2019 का प्रीलिम्स का पहला UPSC की बात कर रहा हूँ, सिविल सर्विस की बात कर रहा हूँ, तो इसका पहला पेपर हम लोग देखेंगे। और आपको फिर से बता देता हूँ कि इसका दूसरा पेपर आप सभी जानते हैं, जिसे आप लोग सी सेट कहते हैं, और इसमें आप लोगों को क्वालिफाई नंबर चाहिए होते हैं। मुझे लगता है कि आप लोग थोड़ा बहुत अच्छे से पढ़ते हैं तो उसमें आप लोग पास भी कर लेते हैं, लेकिन मुख्य परीक्षा में जो मुख्य तरह से एक तरह से मेरिट लिस्ट बनती है वो आपके पहले ही पेपर के आधार पर बनती है। तो इस पेपर में आप लोगों को थोड़ा बड़े अच्छे से पढ़ना होता है, थोड़ा और अच्छे से मेहनत करनी होती है। चलिए तो मिलेंगे हम लोग 2019 का भी देखेंगे और बड़े विस्तार से देखेंगे, लेकिन टाइम लगेगा, और टाइम इसलिए लग रहा है क्योंकि आप देखते हैं कि हम लोग बड़े विस्तार से उनके सभी बैकग्राउंड भी देखते जा रहे हैं।